Hello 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 hello, आवाज आ रही है? आवाज सही आ रही है? थोड़ी कम है ना? अभी सही है? चलो, क्या हो गया? मैंने कुछ नहीं किया। चलो, हाँ जी, चलो शुरू करें। सबसे पहले तो गुड इवनिंग, कैसे हो आप लोग सब? मस्त मजे में। लड़की ज्योति है ना, कहाँ थी इतने दिन से? ठीक है, कोई बात नहीं। और बाकी सब कैसे हो? बढ़िया। आप लोग थोड़ी लाइट वाइट चालू कर दो, सो जाओगे वरना। वाह वाह, महका पूर्वा, चलो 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 चलो, ऑल राइट। आप हमें पढ़ाते रहा करो। हाँ ठीक है, तुम एग्जाम देते टाइम में पढ़ते रहना फिर। सेजल, अक्षत, कावेरी, दीक्षांत, चलो ऑल राइट। सो आज है बहुत ही प्यारा और बढ़िया दिन, क्योंकि आज गर्मी जो है वो बढ़ती जा रही है। ठीक है, कितनी गर्मी है आज, भयंकर। इस, मुझे नहीं पता ये क्यों है यहाँ पे, क्यों लगे हुए ये, कुछ काम नहीं कर रहे हैं। और वो सोलह पे है, वो अलग ही, वो पता नहीं क्या काम कर रहा है। चलो एनीवे, शुरू करें, पढ़ाई करें। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी से जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। कुणाल नालायक कल का था, ऑनलाइन था। चलो, आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम बहुत सारी पढ़ाई करने वाले हैं और आज मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स पढ़ाने वाली हूँ, तो you have to stay strong and focused till the end, क्योंकि मैं सबसे आखिरी में आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कराने वाली हूँ, जो कि है artificial intelligence, blockchain technology, industry 4.0, ERP, ये सारी चीज़ें मैं आपको सबसे आखिरी में कराऊंगी। ठीक है, हम लोग इतनी बेहतरीन तरीके, तरीके से पढ़ने वाले हैं कि आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट्स एक बार में क्लियर हो जाएंगे, एक बार में बैठ जाएंगे, पर आपको थोड़ा फोकस रहना पड़ेगा, पहला। दूसरा, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा because it is going to be a long lecture today. ठीक है, yes, all set for S M with S M, yes. चलो ऑल राइट, शुरू करते हैं। और uh, ऑल राइट, ऑनलाइन लाइव वाली जनता शुरू करता है। सो यस्टरडे हम लोग we were discussing unit 14, ठीक है। आप लोग लाइट वाइट चालू कर लो। आपकी <laughs> क्यों? हाँ तुक्का मार रहा था। चलो आपकी बाकी बाकी जनता कहाँ है आगे, आपके ग्रुप वाली ऑन द वे। चलो ठीक है, शुरू करते हैं। एक बार बीसीजी के चार स्ट्रैटेजी देखो, एक बार हम लोग अगले 3 से 4 मिनट में जो कल पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की स्ट्रैटेजीज हमने पढ़ी थी, जो लास्ट क्लास में आप लोगों ने भगवान जाने कैसे पढ़ी है, वो हम लोग फटाफट से एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट की, ठीक है। चलो यूनिट 14 पे आ जाओ, झटझट पटपट फटफट। चलो यूनिट 14 में सबसे पहले हमने पढ़ा था सिचुएशनल एनालिसिस, याद आ रहा है? सिचुएशनल एनालिसिस के हम लोगों ने चार एरियाज पढ़े थे, problem, people, broad context and factors. फिर हम लोगों ने पांच अलग अलग सिचुएशंस पढ़ी थी, product situation, competitive situation, distribution situation, environmental factor and opportunity and issue analysis. याद आ रहा है? यस। स्वॉट एंड टोज पढ़ा था हमने। स्वॉट एनालिसिस कौन लेके आया था? के इलेवन। टोज कौन लाया था? माइकल वॉटकिंस, ठीक है। अब उन्होंने क्या बोला था? चार स्ट्रैटेजी होती है, सो वो S T W T, सो वो S T W T, सो वो S T W T. So strategy क्या है? स्ट्रेंथ एंड अपॉर्चुनिटी, मतलब मैक्सी मैक्सी मतलब अग्रेसिव स्ट्रैटेजी। वो क्या है? वीकनेस अपॉर्चुनिटी, मतलब मिनी मैक्सी मतलब कंपेटिटिव। उसके बाद एस टी क्या है? स्ट्रेंथ थ्रेट मतलब मैक्सी मिनी मतलब कंजर्वेटिव। एंड लास्ट में क्या है? डब्ल्यू टी मतलब mini mini weakness and threats and that is defensive. याद आ रहा है सबको? यस। उसके बाद हम लोगों ने पर्ट सीपीएम के बारे में पढ़ा था क्या? यस। पर्ट सीपीएम दो कौन सी टेक्निक्स है? Complementary statistical techniques for project management. इसको कैसे करते हैं? पीछे से लेके जाते हैं क्या? ये सही है? चलो हाँ, पर्ट सीपीएम क्या है? कॉम्प्लीमेंट्री कॉम्प्लीमेंट्री स्टैटिस्टिकल टेक्निक से प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की, याद आ रहा है? जिसमें हम क्या करते हैं, एक प्रोजेक्ट का ड्यूरेशन कम करने के लिए, उसकी कॉस्ट को कम करने के लिए कुछ एक्टिविटीज को पैरेलली रन करते हैं। उसमें हम E S T, L S T और ई टी निकालते हैं। याद आ रहा है सबको? पर्ट सीपीएम में क्या डिफरेंस है? सीपीएम जो है सारी प्रिडिक्टेबल रिपीटेटिव नेचर वाली एक्टिविटीज में यूज होता है, जिसमें प्रोजेक्ट सिंपल होते हैं और इसमें वन टाइम एस्टिमेट निकलता है और टाइम और कॉस्ट दोनों सेव कर सकते हैं। याद आ रहा है क्या?
PERT non repetitive non predictable activities, events के लिए यूज होता है। इसमें हम थ्री वे एस्टिमेट निकालते हैं, E S T, L S T and E T। याद आ रहा है? इसमें हम सिर्फ क्या सेव कर पाएंगे? टाइम। याद आ रहा है सबको? अच्छा, पर्ट जो है वो कहाँ से शुरू हुआ था? रिसर्च एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट से। सीपीएम कहाँ से शुरू हुआ था? कंस्ट्रक्शन में। याद आ गया सबको? यस। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट पे आता है, पोर्टफोलियो एनालिसिस। पोर्टफोलियो एनालिसिस का कॉन्सेप्ट कौन लेके आया था? पीटर ड्रकर। कब लाया था? 1973 में। उनके हिसाब से सेवन टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स होते हैं, कौन कौन से? Today's bread winner, yesterday's bread winner, tomorrow's bread winner, उसके अलावा उसके अलावा development, sleeper, failure and investment in managerial ego. ये जो तीनों ब्रेड विनर प्रोडक्ट्स है वो कौन से हैं? स्ट्रेंथ्स। और बचे हुए चार कौन से हो गए? वीकनेस। एक नंबर। अब उसमें सबसे पहला जो मैट्रिक्स है वो कौन सा है सर्वेश? BCG matrix. नारे नहीं लगाने। बीसीजी मैट्रिक्स। बीसीजी मैट्रिक्स में सबसे पहले क्या है? कैश काउ। कैश काउ के ऊपर स्टार, स्टार के बाजू में क्वेश्चन मार्क के नीचे डॉग। कैश काउ मतलब high market share low market growth, star मतलब high market share high market growth, question mark मतलब high market growth but low market share, and last में दोनों ही लो है तो डॉग। याद आया सबको? अगर हम डॉग से क्वेश्चन मार्क से स्टार से कैश काउ में चले गए, सीक्वेंस कौन सा है? सक्सेस सीक्वेंस। सक्सेस सीक्वेंस है ना, मैं खुद भी करूँ सक्सेस सीक्वेंस। और कैश काउ से स्टार से क्वेश्चन मार्क से डॉग में चले गए तो डिजास्टर सीक्वेंस। याद आया क्या सबको? यस। उसके बाद हमने पढ़ा था Ansoff. Ansoff में Ansoff is uh, Ansoff matrix is about four ways to enter into a business. उसमें वाई एक्सिस पे क्या आता है? मार्केट। लो, एक्स एक्सिस पे आता है प्रोडक्ट। जो मार्जिन के पास में उसमें क्या है? एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग, और मार्जिन से दूर है वो न्यू न्यू। याद आ रहा है सबको? Existing market existing product, existing market existing product, market penetration. तीन तरह के कस्टमर्स को हम प्रोडक्ट बेचते हैं, existing customers, competitors customers and potential customers. याद आ रहा है क्या? Yes. New product existing market, product development, exist, existing product new market, market development, और दोनों ही नहीं हो तो डाइवर्सिफिकेशन। डाइवर्सिफिकेशन कितने तरह का होता है? दो। पहला with with existing with existing strengths and capabilities और with new strengths and capabilities. याद आ रहा है क्या सबको? यस। अच्छा, one stop shop is what? कौन सा टाइप का strategy?
One stop shop, product development. बढ़े आगे, यस। और जब हम नेशनल, लोकल, इंटरनेशनल मार्केट में जाते हैं, दैट इज मार्केट डेवलपमेंट। याद आ रहा है क्या सबको? अरे बोलो हाँ या ना? चलो ऑल राइट। मैम मैं आ गया, आपने बुलाया नहीं, ए ना लाइक, यस। चलो चलो चलो, ए टाइम पास नहीं करना, चलो चलो। एडीएल, एडीएल में एक्स एक्सिस पे क्या, वाई एक्सिस पे क्या है? कंपेटिटिव पोजीशन। एक्स एक्सिस पे क्या है? Life cycle, product life cycle. Product life cycle Saurabh कितने टाइप की है? चार, चार स्टेजेस है। पहला क्या है? एम्ब्रियोनिक, उसके बाद ग्रोथ, ग्रोथ के बाद मैच्योरिटी, मैच्योरिटी के बाद एजिंग, उसके बाद कंपेटिटिव पोजीशन क्या क्या है? सबसे पहला डोमिनेंट, डोमिनेंट के नीचे स्ट्रॉन्ग। मार्केट लीडर कौन है? डोमिनेंट। डोमिनेंट के जस्ट बाद वाली पोजीशन कौन सी है? Strong. Now third is favorable. Favorable is that competitor, that position particularly जो एक नीश मार्केट में डोमिनेंट है, ठीक है। उसके बाद आता है टेनेबल। टेनेबल मतलब जो कुछ एरियाज में तो सक्सेसफुल और कुछ एरियाज में फेल है, तो टेनेबल कि काम चल रहा है बस, लॉसेज में नहीं है। और आखिरी में कौन है? वीक, ए पिंपरी, वीक। वीक मतलब लोएस्ट पोजीशन, मार्केट में नहीं चल रहा है। समझ में आया सबको? इसमें कोई डाउट, समस्या? बढ़े आगे। अब फटाफट से बताओ, अगर आप डोमिनेंट हो और चारों स्टेजेस पे चल रहे हो तो फिर आपको क्या करना है? Hold the position. अगर आप स्ट्रॉन्ग पे हो तो फर्स्ट थ्री स्टेजेस में push for higher share, push for higher share. अगर आप एजिंग पे आ गए तो जस्ट होल्ड द पोजीशन। अगर आप फेवरेबल कंपेटिटिव पोजीशन पर हो और एम्ब्रियोनिक स्टेज पर हो तो you selectively push. Selectively push मतलब कुछ प्रोडक्ट्स के लिए आप ऊपर जाने की कोशिश करो। फिर अगर आप एज ग्रोथ पे हो, मैच्योरिटी पे आ गए हो तो आप ऊपर जाने की कोशिश करो, बाद में it's better to just hold और हार्वेस्ट। याद आ रहा है सबको? टेनेबल में find your niche, find your niche, find your niche, चार है, find your niche, find your niche, find your niche, या फिर हार्वेस्ट या फेज आउट विड्रॉल। याद आ रहा है सबको? और वीक में तो क्या है? अप और आउट, फिर उसके बाद turn around, turn around, turn around या फिर अबैंडन। याद आ रहा है सबको? बढ़े आगे, अरे बोलो। आखिरी है मैकिन्सी। मैकिन्सी, जीई मैकिन्सी, मैकिन्सी का नाम सुना होगा ना आप लोगों ने? If you get a job in McKinsey, it's a very nice deal. Only if you get a job in McKinsey. MBA. चलो नाउ मैकिन्सी, जीई मैकिन्सी ने आपको टोटल नाइन स्ट्रैटेजीज बताई। अच्छा, आपको ये भी याद रखना पड़ेगा how many strategies have been given by a particular matrix. जैसे बीसीजी ने चार स्ट्रैटेजी दी है, अपने एनसॉफ ने चार स्ट्रैटेजी दी, penetration, market development, product development and diversification, correct है। अपना एडीएल की कोई पर्टिकुलर हम ये बोल नहीं सकते हैं, पर अगर आप बोलना चाहो तो आप बोल सकते हो टोटल देखा नहीं तो देखा जाए तो it basically depends upon market position and industry life cycle. तो यू कैन नॉट डिटरमाइन कि कितनी टोटल स्ट्रैटेजीज आपको दे रखी है इन एडीएल। हाउएवर मैकिन्सी में आपको बता रखा है टोटल नाइन स्ट्रैटेजीज हैं। आप सब लोग इसको कैसे ध्यान रखेंगे, ध्यान से सुनना। हम्म देखो ध्यान से सुनना, H H H L L H, ठीक है, high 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 low low high, ये क्या है? इन एक है बेसिकली फैक्टर इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस और एक क्या है बिजनेस यूनिट स्ट्रेंथ, जिसको हम एक्चुअली बोलते हैं कंपेटिटिव स्ट्रेंथ। समझ में आया सबको? सो बेसिकली मैकिन्सी के हिसाब से देर आर टू फैक्टर्स जिसके बेसिस पे हमें स्ट्रैटेजी डिसाइड करनी है, जिसमें वाई एक्सिस पे क्या आएगा इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस और एक्स एक्सिस पे आएगा business unit strength. Y axis पे क्या आएगा इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस, एक्स एक्सिस पे क्या आएगा बिजनेस यूनिट स्ट्रेंथ। ये क्लियर है सबको? बिजनेस यूनिट स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है? कंपेटिटिव स्ट्रेंथ। यहां तक क्लियर है? यस। अब देखो, अगर कोई कंपनी जिसकी इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस भी हाई है और बिजनेस यूनिट स्ट्रेंथ भी हाई है, तो उसको क्या करना चाहिए? इन्वेस्ट या फिर ग्रो। अगर एक हाई और एक लो है तो भी आपको क्या करना चाहिए? इन्वेस्ट और ग्रो। अगर एक लो है एक हाई है तो भी आपको क्या करना चाहिए? इन्वेस्ट और ग्रो। ये समझ में आया सबको? यस? अरे बोलो। ठीक है। उसके बाद एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक छोटा सा इसमें गड़बड़ है। हाई और मीडियम है, मीडियम है, हाई और मीडियम है। हम्म, यस, हाँ, एक बार मैं रिपीट कर रही हूँ टू अवॉइड कंफ्यूजन। अगर दोनों हाई है तो इन्वेस्ट एंड ग्रो, अगर एक हाई और एक मीडियम है तो फिर इन्वेस्ट एंड ग्रो, और अगर एक मीडियम और एक हाई है तो इन्वेस्ट एंड ग्रो। समझ में आया सबको? यस। अब उसके बाद नेक्स्ट, दोनों अगर मीडियम मीडियम है या फिर एक हाई एक लो है और एक लो एक हाई है, तो ऐसे केस में आप क्या करोगे? सिलेक्टिविटी और अर्निंग्स। सिलेक्टिविटी और अर्निंग्स का मतलब बेसिकली क्या होता है, you Only invest on selective products. अगर आप ऐसा प्रोडक्ट है जिसकी इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस मीडियम है, ठीक है, या फिर उसकी यूनिट स्ट्रेंथ भी मीडियम है, या फिर एक हाई लो एक लो एक हाई एक हाई है, तो ऐसे केस में आप क्या करोगे, आप सिलेक्टिवली पैसा डालोगे। समझ में आया? आपकी पहली प्रायोरिटी उन प्रोडक्ट्स पे रहेगी जिसमें दोनों हाई हो, एक हाई एक मीडियम, एक मीडियम एक हाई हो। उसके बाद आपके पास पैसा बचेगा तो आप इसमें अपनी अर्निंग्स डालोगे। समझ में आया सबको? तो एक प्रोडक्ट है, ध्यान से सुनना मैं जो बोलने जा रही हूँ, एक प्रोडक्ट है कंपनी में जिसकी इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस और यूनिट स्ट्रेंथ दोनों हाई है, तो आप पूरा पैसा उसमें डालोगे, पर अगर कुछ पैसा बच गया तो फिर उस प्रोडक्ट में डालोगे जिसकी इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस और यूनिट स्ट्रेंथ क्या है, मीडियम मीडियम। या फिर ये इसमें आपने प्रोडक्ट पैसा डाल दिया, फिर कुछ बचेगा तो इसमें डालोगे, इसमें आपने पैसा डाल दिया फिर कुछ बचेगा तो इसमें डालोगे। समझ में आया सबको? यस। तो देखा जाए तो ये फर्स्ट कैटेगरी वाले प्रोडक्ट्स होते हैं, ये सेकंड कैटेगरी वाले प्रोडक्ट्स होते हैं, और थर्ड कैटेगरी वाले प्रोडक्ट्स कौन से होते हैं? Low low, medium low and low medium, medium, ठीक है। ये वाले कौन से प्रोडक्ट्स हो गए जिसमें या तो आपके प्रोडक्ट की दोनों ही सिचुएशन लो है, या फिर एक मीडियम एक लो है, या एक लो और एक मीडियम है। ऐसे केस में अब आपके पास क्या ऑप्शन बचा है? डाइवेस्ट और हार्वेस्ट। डाइवेस्ट हार्वेस्ट का मतलब क्या? डाइवेस्ट हार्वेस्ट का मतलब, डाइवेस्ट मतलब या तो उसमें से पैसा निकाल लो, और हार्वेस्ट का मतलब बिल्कुल जो अनवांटेड चीज है उसको कट कर दो। हार्वेस्ट का मतलब क्या होता है? जो भी अनवांटेड होता है आप उसको कट कर देते हो। आ रही बात समझ में? यस। आप चाहो तो इसका फोटो ले सकते हो। अब देखो सिंपल है, एक सेकेंड, सिंपल है। सबसे पहले आप पैसा इसमें डालोगे, ठीक है, फर्स्ट कैटेगरी वाले प्रोडक्ट में जिसमें दोनों ही, जिसकी दोनों ही फैक्टर स्ट्रांग है। आप समझो अपन को यही दो फैक्टर्स के बेसिस पे प्रोडक्ट को जज करना है कि उसकी स्ट्रेटजी क्या यूज करनी है। ये क्लियर है? ऐसा किसने बोला? जीई मैकिन्से ने बोला। यहां तक क्लियर है? नाउ अब सबसे पहले तो हमने ये प्रोडक्ट निकाला जिसमें या तो एक फैक्टर हाई है और दूसरा फैक्टर भी हाई है, एक फैक्टर हाई दूसरा मीडियम है, एक फैक्टर मीडियम है और दूसरा हाई है। तो ऐसे केस में प्रोडक्ट अच्छा चल रहा है, अच्छी कैटेगरी वाला, तो हमने उसको फर्स्ट कैटेगरी नाम दे दिया और उसमें हम पूरा पैसा डालने की कोशिश करेंगे। अगर उसमें से कुछ पैसा बच गया और हमारे पास सेकंड कैटेगरी वाले प्रोडक्ट्स हैं जिसमें जिसका एक एक फैक्टर मीडियम और दूसरा फैक्टर भी मीडियम बिहेव कर रहा है, ठीक है, एक फैक्टर हाई है पर दूसरा लो है, एक फैक्टर लो है और दूसरा हाई फैक्टर है, तो फिर ऐसे केस में आप उस क्या, क्या करोगे, ऊपर से कुछ पैसा बचेगा तो नीचे वाली कैटेगरी में डालोगे। समझ में आया सबको? और अब जो तीसरी कैटेगरी वाले प्रोडक्ट्स हैं जिसमें दोनों ही फैक्टर एकदम लो है या एक लो और एक मीडियम है, एक मीडियम एक लो है, तो ऐसे केस में it's better to take out money from them which is divest, और cut the unnecessary products which is harvest. अब बोलो आप, हो गया, समझ में आया? यस, बढ़े आगे, मैकिन्से क्लियर है? चलो अब मुझे फटाफट से बताओ, जल्दी से बताना सब लोग, एकदम कमर सीधी, ठीक है? हाँ बहुत बढ़िया। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा पर, अ, सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा सिचुएशन एनालिसिस। सिचुएशन एनालिसिस हमने स्वॉट टोस पढ़ा। स्वॉट टोस के हिसाब से कितनी स्ट्रेटजी पढ़ी हमने? चार। कौन कौन सी? सो वो S T W T, main नाम बताओ क्या है? Aggressive, competitive, conservative and, uh, defensive. याद आया सबको? उसके बाद हमने पढ़ा पोर्टफोलियो, नहीं, हमने पढ़ा प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट की दो स्ट्रेटजी पढ़ी, कौन कौन सी? PERT and CPM. उसके बाद हमने पढ़ा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के हमने चार मैट्रिक्स पढ़े, कौन से? बीसीजी, एंजॉफ, एडीएल एंड मैकिन्से। यहां तक क्लियर है? ये कुछ भी अगर आपकी जिंदगी में काम नहीं कर रहा है, लाइफ बहुत खराब हो चुकी है, अब क्या करें? तो ग्लूक एंड जॉश ने बोला we have strategic alternatives. Glueck and Josh ने क्या बोला? वी हैव स्ट्रैटेजिक ऑल्टरनेटिव्स, कि अगर ये कुछ भी काम नहीं करे ना तो स्ट्रैटेजिक ऑल्टरनेटिव्स पे चले जाओ, जो कि है स्टेबिलिटी, रिट्रेंचमेंट एंड एक्सपेंशन। समझ में आया सबको? Yes. So if nothing works at all then what do you do? You follow alternative general strategies. ये क्या है? General strategies. अब आपको सवाल आया, who gave generic strategies? Glueck and Josh. समझ में आया सबको? यस, बढ़े आगे। चलो अब इनको हम क्या बोलते हैं, याद ध्यान से सुनना, मैं जो जो नाम बता रही हूँ एमसीक्यू पेपर है, इनको हम बोलते हैं ग्रैंड स्ट्रैटेजीज। क्या बोलते हैं हम इनको? Grand strategy. Grand strategy मतलब ये अपने आप में बहुत ही ह्यूज स्ट्रैटेजी, ये कोई स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी नहीं है, ये चार बड़ी बड़ी ग्रैंड बड़ी बड़ी जनरल स्ट्रैटेजीज है। आ रही बात समझ में? अब बताओ कुछ काम नहीं किया तो हम किसकी स्ट्रैटेजी पे जाएंगे? Glueck and Josh. Glueck and Josh ने कितनी स्ट्रैटेजी दी? चार। उन चार स्ट्रैटेजीज के नाम क्या है? Grand strategies. समझ में आया सबको? यस वेदांत, समझ में आया? पहला स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी का मतलब होता है जैसा चल रहा है वैसा चलने दे।
हाँ, जैसा चल रहा है वैसा चलने दे। कौन सी मूवी का ये? हाँ, थ्री इडियट्स। थ्री इडियट्स में बोलते हैं वो, जैसा चल रहा है वैसा चलने दे। हाँ वो, हाँ वो उसकी अस्थि अवस्थी वो, हाँ राइट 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 राइट, ठीक है। सो जैसा चल रहा है वैसा चलने दें, तो basically stability is do nothing new. अब आपको इस पे सवाल कैसा आएगा हर्ष, मैं बताती हूँ। आपको सवाल आएगा which type of strategy says do nothing new, it does not says do nothing. ठीक है, तो आप क्या बोलोगे? स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी आपको ये नहीं बोलती कि कुछ भी मत करो, ताला लगा के घर बैठ जाओ, नेटफ्लिक्स एंड चिल करो। स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी बोलती है डू नथिंग न्यू, जो चल रहा है उसी में आप अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई करने की कोशिश करो। समझ में आया सबको? आप इधर आ जाओ, इधर वेंकटेश के पीछे। सौरभ अपने आसपास के सब लोगों को डिस्टर्ब करने की क्षमता रखता है। अब इधर आओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, और थोड़ा सा आ जाओ, और थोड़ा सा आ जाओ। हाँ सौरभ थोड़ा सा और बीच में आओ, आप उसको भी डिस्टर्ब करोगे अब, वो अपने आप डिस्टर्ब हो रहे हैं। ठीक, कोई बात नहीं, होता है ऐसा। बढ़े आगे, ठीक है। So which strategies do nothing new? Stability. Now next is expansion. अब एक्सपेंशन दो तरह का होता है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। जब हमारे, जब हम हमारे सिमिलर एरिया में, सिमिलर मार्केट में एक्सपेंशन करते हैं तो उसको बोलते हैं हम इंटरनल एक्सपेंशन। इंटरनल का मतलब ये नहीं होता कि कंपनी के अंदर बैठे बैठे डिपार्टमेंट एक्सपैंड कर दिया, वो तो होता ही है, पर अगर आपने अपने सेम मार्केट में एक्सपैंड किया that is also covered in internal expansion. जैसे वोडाफोन आइडिया। पर जब कोई कंपनी एक्सपेंशन के लिए कोई दूसरे मार्केट में एंटर करती, जैसे रिलायंस ने किया Central Mall, so that is what external expansion. Clear है सबको बहुत अच्छे से? जब हम अनरिलेटेड मार्केट में जो हमारे कंपेटिटर्स नहीं, कोई दूसरे नए सेक्टर में एंटर करते हैं, that is external expansion. Clear है? बढ़े आगे। यस। उसके बाद आता है रिट्रेंचमेंट। रिट्रेंचमेंट का बेसिकली मतलब क्या होता है, जब भी हम हमारे प्रोडक्शन इंप्रूव करने के लिए, ऑब्जेक्टिव्स अचीव करने के लिए, कॉस्ट को कट करने के लिए, पैसा बचाने के लिए, प्रॉफिट्स इंक्रीज करने के लिए हम एम्प्लॉइज को निकालते हैं, कॉस्ट कट करते हैं, प्लांट बंद कर देते हैं, डिपार्टमेंट्स बंद कर देते हैं, then that is known as retrenchment. मैंने क्लास में भी बोला था कि रिट्रेंचमेंट जो है जरूरी नहीं कि आप लॉसेज में हो इसलिए रिट्रेंचमेंट कर रहे हो, रिट्रेंचमेंट आप सिर्फ इसलिए भी कर सकते हो क्योंकि आपको अपने प्रॉफिट्स बढ़ाने हैं। So a lot of companies who are doing layoffs these days, Google हो गया, अमेजॉन हो गया, ये जितने भी ले ऑफ्स कर रहे हैं जरूरी नहीं वो नुकसान में चल रहे हैं, उनकी ये एक स्ट्रैटेजी है प्रॉफिट बढ़ाने की। आ रही है बात समझ में? जो एक्सेसिव हायरिंग हुई है कोविड के समय पर, उस हायरिंग को अब आपको कट तो करना पड़ेगा ना, क्योंकि उनके इवेंचुअली कॉस्ट लग रही है। समझ में आया? पहले तो हर कोई घर पे बैठ के कर रहा था काम, तो ऐसे केस में आपको कुछ भी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का खर्चा नहीं लग रहा था, अब वो लगने लग गया है, तो ऐसे केस में आप क्या करोगे? कॉस्ट को कट करोगे, और कॉस्ट कट करने के लिए रिट्रेंचमेंट। समझ में आया क्या? यस, ठीक है। इंटरनल रिट्रेंचमेंट का मतलब क्या? छोटे मोटे आपने मतलब एम्प्लॉइज को निकाल दिया, थोड़ी बहुत एसेट सेल ऑफ कर दी, थोड़ी बहुत कॉस्ट कट कर दी, इंटरनल रिट्रेंचमेंट। एक्सटर्नल रिट्रेंचमेंट का मतलब क्या? एक तरह से स्ट्रैटेजिक टर्न अराउंड, जिसमें आप क्या कर सकते हो, एक तरह से लिक्विडेशन कर देना, सब्सिडरीज ही पूरी की पूरी बेच देना, आ रही बात समझ में? कोई प्रोडक्ट जो चल रहा था वो बंद कर देना, जिसमें हम मेजर इंपैक्ट क्रिएट करेंगे, that is external. Internal में आप छोटा मोटा इंपैक्ट क्रिएट कर पाते हैं। तो डाइवर्सिफाई सॉरी एक्सपेंशन भी दो तरह का होता है, इंटरनल एक्सटर्नल, और रिट्रेंचमेंट भी दो तरह का होता है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। ग्लूक की आपको स्ट्रैटेजी समझ में आया क्या? यस, बढ़े आगे। आखिरी माइकल पोर्टर याद है? पांच शक्तियां, फाइव फोर्सेस, कौन कौन से? Threat of new entrant, bargaining power of supplier, bargaining power of buyer, threat of substitutes, competitive rivalry, जिसको हम क्या बताते हैं, अगर कंपेटिटिव राइवलरी ज्यादा होती है तो क्या बोलते हैं? इंटेंस। हाई नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? इंटेंस। याद आ रहा है सबको? तो वही माइकल पोर्टर ने और एक और स्ट्रेटजी दी है। आ रही है बात समझ में? वो माइकल पोर्टर और भी बहुत कुछ बोला अभी आगे अपन और फिफ्टीन सिक्सटीन चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। नाउ माइकल पोर्टर ने एक बुक लिखी थी। मैम बुक याद करना जरूरी है क्या? यस यस, 1985 में बुक लिखी थी, competitive advantage creating and sustaining superior performance. How can you create superior performance? How can you create superior performance? How can you create superior performance? ठीक है, वो 1985 में कंपेटिटिव एडवांटेज पे बुक लिखी। अब ध्यान से सुनना, दो स्ट्रेटजी इस पर सब फोकस करेंगे, स्क्रीन पे सब देखेंगे, ठीक है, ऑनलाइन लाइव सब स्क्रीन पे देखेंगे, ध्यान से सुनना। देखो दो मेन, तीन मेन स्ट्रैटेजी दी, differentiation, cost leadership and focus. Differentiation, cost leadership and focus, ठीक है। सबसे पहले डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन स्ट्रैटेजी क्या बोलती है? Let's sell different products even if it involves high cost, even if it involves high cost, but then let's sell different product, ठीक है, पहला। या फिर आपके पास ऑप्शन है ओवरऑल कॉस्ट लीडरशिप, कि हम हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम करेंगे जिससे हमारा इवेंचुअली प्रॉफिट अच्छा होगा। इसमें हम क्या बोलेंगे? Low cost. तो कॉस्ट लीडरशिप स्ट्रैटेजी में हमारी कॉस्ट कैसी रहती है? लो, ठीक है। डिफरेंशिएशन में कॉस्ट कैसी रहती है? हाई। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। पर ये दोनों स्ट्रैटेजी कब चलेगी? जब हमारा ओवरऑल मार्केट कंपेटिटिव स्कोप कैसा है? ब्रॉड, मतलब हम जनरल मार्केट में इसको सेल करेंगे। General open for basically the products that we are making for everybody, we have a huge market. समझ में आया सबको? तो ब्रॉड स्कोप में दो स्ट्रैटेजी है, cost leadership and differentiation. Cost leadership में लो कॉस्ट, डिफरेंशिएशन में हाई कॉस्ट, ठीक है। अब स्कोप की बात आती तो एक और हमारे पास स्कोप होता है जिसको हम बोलते हैं narrow scope, basically niche market. Niche market समझते हो? जिस ऐसा सोशली अनएक्सप्लॉइटेड मार्केट, कुछ इनोवेशन नहीं कर रहे हो आप, आप उस मार्केट में या ऐसा प्रोडक्ट निकाल रहे हो जो पहले था पर किसी ने उस पर उससे रिलेटेड कोई प्रोडक्ट बनाया नहीं। आ रही बात समझ में? नीश मार्केट का मतलब ये नहीं होता कि आप कुछ इनोवेशन करो, कोई टेक्नोलॉजी लाओ, नहीं। Niche market can be a very simple thing. Everybody knew कि एलोवेरा के कितने बेनिफिट्स होते हैं, एलोवेरा जेल आने लग गया, इट्स अ नीश मार्केट। समझ में आ रहा है सबको बहुत अच्छे से? यस। बहुत लोग हैं जो इस फैन से भी हवा नहीं ले पाते हैं, एसी महंगा पड़ता है, तो आजकल ऐसे स्टैंडिंग फैंस आने लग गए बहुत सारे जो एसी और फैन दोनों का काम करते हैं। आ रही है क्या बात समझ में, है ना? राइट। बहुत सारे लैपटॉप्स आने लग गए जो आईपैड मतलब टैब और लैपटॉप दोनों का काम करते हैं क्योंकि वो 360 डिग्री फोल्ड हो जाता है। समझ में आ रहा है सबको? यस। सो ये सब कुछ कुछ चीजों से नीश, नीश मार्केट क्रिएट हो गया जिसका स्कोप क्या है? नैरो, लोग कम है, मार्केट उसका कम है। समझ में आया सबको? यस। अब उस केस में आप जो स्ट्रैटेजी यूज करोगे वो होगी फोकस। फोकस मतलब स्कोप कैसा है? नैरो। फोकस मतलब कौन सा market? Niche market, narrow market. उसमें भी आप कॉस्ट यूज कर सकते हो या डिफरेंशिएशन स्ट्रैटेजी यूज कर सकते हो। अगर आप कॉस्ट फोकस यूज करोगे मतलब लो कॉस्ट, और नीश मार्केट में अगर आप डिफरेंशिएशन यूज करोगे मतलब हाई कॉस्ट। समझ में आया क्या? ये किसने बोला? माइकल पोर्टर ने। कब बोला? 1985 में। बुक बनाई कौन सी? Competitive advantage, sustaining superior performance. इसी के साथ हम हमारा फोर्टीन्थ अध्याय करते हैं समाप्त। क्या आप लोगों को फोर्टीन्थ यूनिट में थोड़ा भी कॉन्फिडेंस आ रहा है? क्या आप लोगों को फोर्टीन्थ यूनिट में थोड़ा ठीक ठाक कॉन्फिडेंस आ रहा है? क्या आपको फोर्टीन्थ यूनिट में अच्छा कॉन्फिडेंस आ रहा है? बहुत ही बढ़िया, एक नंबर। तो क्या आप लोग सवाल और जवाब करने के लिए तैयार हैं? यस। वेंकटेश, तुम्हें हाँ ना तो बोलना ही पड़ेगा, इतना चुप नहीं रह सकते हो तुम। बोला मेरा हो गया टफ डे। ऑनलाइन लाइव चलो all right, let's begin with unit 14 MCQ. Unit 14। चलो मैच द फॉलोइंग करो फटाफट से। यूनिट चैप्टर 4 का मैच द फॉलोइंग करो। पिंपरी गुंडी, हाँ जी बताओ। डी, डी सही है? यस। वो वीडियो कॉल दोस्त कर रहा है या कर रही है? चलो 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 बताओ फटाफट से। डी है। सबसे पहले प्रॉब्लम क्या है? Severity and its causes. People में क्या आएगा? Potential stakeholders. Broad context में क्या आएगा? In which the problem prevails. और फैक्टर्स में फैसिलिटेटिंग बिहेवियर चेंज। समझ में आया सबको? यस। मैच द फॉलोइंग आ सकते हैं, ध्यान से पढ़ो। Situation analysis also known as environmental analysis. ठीक है, situation analysis should be conducted at dash of any program और project, beginning of the project. Clear है? Yes. The dash of situation analysis will affect the success of the whole plan. Quality of the analysis will, will, uh, decide the success of the whole plan. जितना क्वालिटेटिव एनालिसिस करोगे उस हिसाब से आपका सक्सेस डिसाइड होगा। अच्छा, सिचुएशन एनालिसिस में कौन-कौन सिचुएशन आती है? Product, competitive distribution, all of the above. अच्छा, इसके अलावा दो और पॉइंट्स कौन से थे? क्या finance, opportunity and issue analysis, SWOT, याद आ रहा है कि पांच सिचुएशंस? हाँ। What relates to the products being offered by the business at present? Product situation. दो तरह के प्रोडक्ट्स होते हैं, याद आ रहा है? Core product and non core product. तो हम अभी क्या प्रोडक्ट बेच रहे हैं, that is which situation? Product situation. ठीक है, उसके बाद carrying out SWOT analysis is included in opportunity and issue analysis, competitive position, situation, both A and B, none of the above.
Opportunity and issue analysis. Dash is a tool for strategic analysis which takes into account both a company's internal as well as external. SWOT. Ma'am toast क्यों नहीं हुआ? क्योंकि पहले क्या लिखा है? इंटरनल, इसलिए हम क्या बोलेंगे? स्वॉट। याद आ रहा है कि सबको? SWOT means strength, weakness, opportunity and threats. अच्छा, स्वॉट का बेसिकली कॉन्सेप्ट कहाँ से आया था? फोर्स फील्ड एनालिसिस। याद आ रहा है क्या? Dash scans opportunity, opportunity and threats existing in internal environment and then generates, uh, uh, based on internal, internal strength and weakness. TOWS. तो पहले external फिर internal, तो क्या हो गया? TOWS. In SO matrix strengths are utilized to exploit opportunities. Correct. In WO matrix, organization finds out, uh, options that overcome dash and then take advantage of opportunity. क्या overcome करते हैं हम? Weakness. Very nice. SG matrix exploiting threats to overcome any potential strengths. बहुत बढ़िया. In WT matrix, weakness threats, uh, strengths, one is attempting to minimize any weakness to avoid possible threats. याद आ रहा है सबको? Dash strategy consists in maximum exploitation of synergy effect between strong sides of organization and opportunities generated by environment. So aggressive. ठीक है, सिनर्जी मतलब, अच्छा सिनर्जी वर्ड आए तो आपको क्या लिखना है? स्ट्रेंथ। सिनर्जी मतलब स्ट्रेंथ। सिनर्जी का बेसिकली मतलब होता है कंबाइंड स्ट्रेंथ। तो यहाँ पर क्या बोला है, हम हमारा सिनर्जी इफेक्ट क्रिएट करते हैं हमारी स्ट्रॉन्ग साइड्स को यूज करके, अपॉर्चुनिटीज को यूटिलाइज करके हम एक कुछ स्ट्रेटजी बनाते हैं। समझ में आ रहा है सबको? अथर्व समझ में आ रहा है? Aggressive strategy is maxi maxi, conservative is maxi mini, मतलब एस टी। याद आ रहा है क्या? Dash embraces such as selection of product, market segmentation etcetera. Aggressive, हम मार्केट सेगमेंटेशन तब कर पाते हैं, हम सब सारे मार्केट्स के लिए प्रोडक्ट तब बना पाते हैं जब हमारे पास स्ट्रेंथ भी है और बाहर अपॉर्चुनिटी भी है। समझ में आ रहा है क्या सबको? यस। तुम पिट जाओगे दोनों अब। और सर्वेश, कितनी देर से बातें कर रहे हो दोनों? हाँ इधर आके बैठो, बात नहीं कर रहे हो ना, इधर आओ आराम से, आराम से। Now, dash consists elimination of weak sites in operation and construction of competitive strength through maximum exploit, exploitation of existing opportunities. Weak and opportunity, बताओ वो, वो क्या है? Competitive, याद आ रहा है? Competitive is वो, वो मतलब मिनी मैक्सी। क्लियर है सबको? पर्ट का शॉर्ट फुल फॉर्म क्या है?
Program evaluation review technique, C. चलो now dash enables survival in a situation when organization is working in an unfavorable environment. Defensive, ठीक है। PERT CPM कौन से उसमें मैनेजमेंट में यूज होती है? प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में। बहुत ही बढ़िया, very nice. Dash computes, computes longest path, uh, from end to end by which each activity can start and finish without making the project longer. CPM में लॉन्गेस्ट पाथ क्रिएट होता है। सीपीएम में कौन सा पाथ क्रिएट होता है? Longest path. How will you remember this? Longest path. Clear है सबको? ओ PERT is based upon three-way estimate and hence is the most objective time in the light of uncertainties. ये क्या है PERT का? Advantage, limitation, objective. Advantage, very nice. P, uh, product portfolio analysis कब आया था? 1973। कौन लेके आया था? पीटर ड्रकर। याद आ रहा है क्या सबको? चलो, बीसीजी एनालिसिस कहाँ यूज होता है? Multi product, multi category, both A and B, दोनों कंपनीज में, ठीक है। अच्छा, कोई सिंगल प्रोडक्ट कंपनी में बीसीजी यूज हो सकता है क्या? नहीं। ऐसा प्रोडक्ट जिसका हाई मार्केट शेयर और लो ग्रोइंग मार्केट है, कैश काउ। बहुत अच्छे से बढ़े आगे। Products in stars are the best products in the product portfolio. Incorrect. Best product कौन सा होता है? Cash cow. A star can become a dash in long run. Star क्या बन सकता है लॉन्ग रन में? Cash cow. बेस्ट बनाना है ना हमें, कैश काउ। याद आ रहा है क्या? अच्छा, सबसे ज्यादा हाई मार्केट शेयर से फायदा किसको होता है? Cash cow. Stars cash cow कब बनते हैं? शॉर्ट रन में, लॉन्ग रन में, both, none of the above. Long run, long run. Which strategy is used for dog products? Conservative, divestment, competitive, defensive. Defensive. याद आ रहा है क्या? Which section of SWOT matrix involve internal strength and external opportunity? So sell. याद आ रहा है? Build, hold, harvest, divest कौन लेके आया था? बॉस्टन कंसल्टेशन ग्रुप। याद आ रहा है क्या? एडीएल मैट्रिक्स का फुल फॉर्म क्या है? Arthur D Little.
The dash sequence of BCG happens when a question mark becomes a star and then a cash cow. Success. BCG does not show what the compet-, competition is doing. This is a criticism of BCG. So basically this is true कि, अ, BCG ने ये नहीं बताया कि आपका कंपेटिटर क्या कर रहा है। BCG के कुछ क्रिटिसिज्म्स हैं। पहला क्रिटिसिज्म, BCG ये नहीं बताता है कि आपका कंपेटिटर क्या कर रहा है। BCG ये नहीं देखता है कि प्रोडक्ट्स आपस में इंटरडिपेंडेंट हो सकते हैं। जैसे Reliance Jio was initially inter, Reliance Jio was dependent on other products for money. आ रही बात समझ में? तो ये चीज BCG नहीं बताता है। इसने बहुत ओवर सिंप्लीफाई कर दिया है कि प्रोडक्ट्स कैश का स्टार क्वेश्चन मार्क डॉग, बस इसी में जाता है। तो ये तीन क्या हो गए इसके क्रिटिसिज्म्स। समझ में आया सबको? मार्केट पेनिट्रेशन क्या है? Current product in dash market, current market, very nice. Dash strategy is preferred, नहीं नहीं ये गड़बड़ है क्वेश्चन ही। Dash strategy, new product in current market, new product current market, जल्दी से बताओ। प्रोडक्ट डेवलपमेंट है ना? हाँ। Market development, current dash and new market, current, current product. Diversification, new product new market, correct. In dash business, continue to focus on the needs of existing customer base and also wider customer market. Market penetration या market development? Diversification तो नहीं है क्योंकि कस्टमर तो एग्जिस्टिंग है ना, डाइवर्सिफाई में तो हम नए कस्टमर्स पे चले जाते हैं। Product development. So basically guys सुनो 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 गाइस गाइस मैं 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 बता दूँ, मैं आई हूँ इसके लिए, मैं बताती हूँ, है ना। So basically wider customer market का मतलब ये है कि जब हमने बोला हम existing customers, competitor customers and potential customers, so that is wider market. So this is market penetration. यहां पर ये तो उन्होंने लिखा new customer market, existing customer और न्यू कस्टमर को देते तो वो मार्केट डेवलपमेंट होता। समझ में आया सबको? यस। वाइडर कस्टमर बेस मतलब कंपेटिटर के कस्टमर और पोटेंशियल कस्टमर्स। एग्जिस्टिंग तो लिखा ही है ना।
भगवान जाने क्या कंज्यूम करके आया लड़का। Levels of diversification are diversification into related market, unrelated market, and उसके बाद रिलेटेड में भी विद एग्जिस्टिंग कैपेबिलिटीज और विद न्यू कैपेबिलिटीज, तो ऑल ऑफ द अबव। याद आ रहा है क्या सबको? Now ADL portfolio involves dimension of environmental assessment and business dash assessment, strength assessment. How many divisions are there in industry category? Four. कौन कौन से? फाइव. पांच हुए ना, डोमिनेंट, स्ट्रॉन्ग, फेवरेबल, टेनेबल और वीक। याद आ रहा है क्या सबको? Last stage of industry maturity, ageing. In dash category, company keeps a strong position in small niche, specific geographic location और very focused product difference. Small niche किसमें क्रिएट करना है? टेनेबल में। याद आ रहा है क्या? चलो हाँ, in which year grand strategy was developed? 1984। ठीक है, किसने बनाई थी ग्रैंड स्ट्रेटजी? ग्लूक एंड जॉश ने बनाई थी। याद आ रहा है क्या सबको? Dash strategy involves maintenance of current business definition by safeguarding existing strength and, uh, interests. Stability, हम करंट बिजनेस को ही कंटिन्यू करते हैं। याद आ रहा है क्या? Which strategy involves winning market share by appealing to cost conscious or price sensitive customers? Cost leadership. Clear है? इजी है? कर लोगे? हाँ जी। कहाँ? How many divisions are there in industry category? Divisions तो फाइव है ना? फोर मार्क किया है? नहीं, फाइव है, फाइव। फोर स्टेजेस है industry, four stages of product life cycle है, five types of competition positions है। ठीक है, आप लोग कंफ्यूज मत हो, आप यहीं पर क्वेश्चन के पास लिख लो four stages of product life cycle, ऐसा लिख लो आप वहां पर, एंड फाइव कंपेटिटिव पोजीशंस। समझ में आया क्या? बढ़ेंगे क्या आगे? Ready, all set? 88।
The BCG matrix does, does not show what the competition is doing. This is criticism of BCG. सही है ना? ट्रू है ना? हाँ, क्रिटिसिज्म है। Yes, done. अरे बोलो, ऑनलाइन लाइव वाली जनता, करिश्मा, सरिता, जानवी, साइनी, सैनी, जा, Kishore, Purnima and the rest. हाँ, वन वन ये बोल रहे हो। In the, the company keeps strong position, small niche, specific geographic location और very focused at product difference. नहीं, तो इसमें, अ, बेसिकली देखो, ये हम लोग बोल सकते हैं कि एक कंपनी है, ठीक है, कंपनी क्या करने की कोशिश कर रही है, स्मॉल नीश, एक स्मॉल नीश मार्केट में स्ट्रॉन्ग पोजीशन रखने की कोशिश करती है। नाउ फेवरेबल का मतलब ये होता है कि हमने एक एरिया ढूंढ लिया, पकड़, जैसे हम बोल सकते हैं, अब मैंने आप लोगों को फेवरेबल का एग्जाम्पल दिया था, ये चित, ये अपना येवले चाय in Pune area, right, so that is favourable, ठीक है, बट इसका मतलब ये नहीं कि येवले कहीं और नहीं चल रही है। टेनेबल का मतलब क्या, कहीं प्रॉफिट्स कहीं लॉसेस, ऐसा तो वो होगा। समझ में आया सबको? बढ़े आगे, चलो ऑल राइट। हाँ जी, अपन बचे हुए क्वेश्चन थोड़ा बाद में डिस्कस करें, चलेगा? यस, एक बार अपन आगे बढ़ते हैं अभी, फिर उसके बाद, अ, ये तुम लोग बात करो यार, ठीक है, और इसको तो मैं इधर इधर बिठाया अभी, और लड़की बहुत बात कर रही है, ये, ये नाम भूल जाती हूँ जो यहाँ बैठती है, रिद्धि, यस रिद्धि। चलो यूनिट 15 के साथ शुरू करेंगे। चलो अब हम आते हैं स्ट्रैटेजिक। आवाज कम है क्या? नहीं नहीं, यूट्यूब लिंक पे चेक करना एक मिनट, सही है क्या? ज्यादा ही आ रही मेरे को तो लग रहा है। चलो स्ट्रैटेजिक इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल, गाइस अब सब लोग एकदम ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। बहुत ही कम लोग, 5-6 लोग मिलकर स्ट्रैटेजी को फॉर्मुलेट करते हैं। क्या करते हैं? फॉर्मुलेट। क्या हो गया?
और ये, अ, बहुत गर्मी नहीं हो रही है? ये प्लीज बंद कर दो ना प्लीज। रिमोट किसके पास है? ए हाँ, वो मोड चेंज करो ना उसका। अच्छा गाइस, अब ध्यान से सुनो, आप लोगों को 9 बजे तक बैठना है क्या? 10 बजे तक? हाँ हाँ, तुम लोग फ्री हो, मेरे को घर जाना है। हाँ चलेगा, चलो मेरी बात सुनो। नाउ स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेशन इंप्लीमेंटेशन पे आते हैं, सब ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले बहुत ही कम लोग जो है वो स्ट्रैटेजी को फॉर्मुलेट करते हैं और बहुत सारे लोग स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करते हैं। जिसने स्ट्रैटेजी को फॉर्मुलेट किया उसने इंप्लीमेंट नहीं किया, जो इंप्लीमेंट कर रहा है वो फॉर्मुलेशन में पार्टिसिपेट नहीं करता। इसी के कारण हमें दोनों में अलाइनमेंट बिठाने की जरूरत है। Strategy formulation, Riddhi, strategy formulation is basically making plan on paper, implementation is basically, uh, bringing that plan into action. Clear है? Bringing that plan into action is strategic implementation. समझ में आया सबको? यस, ठीक है। नाउ स्ट्रैटेजिक, अब ध्यान से सुनना, दो तरह के लिंकेजेस होते हैं, ठीक है, दो तरह के लिंकेजेस होते हैं, सब लोग ध्यान से सुनेंगे। एक होता है फॉरवर्ड लिंकेज और एक होता है बैकवर्ड लिंकेज। लिंकेजेस किसके बीच में? फॉर्मुलेशन और इंप्लीमेंटेशन के बीच में ये दो लिंकेजेस हैं। F for forward, F for formulation. ध्यान से सुनना, जब भी formulation the dominating part, formulation के बेसिस पर इंप्लीमेंटेशन करते हैं तो उसको बोलेंगे forward linkage. F for formulation, F for forward linkage. कैसे याद रखेंगे? F for formulation, F for forward linkage. जब भी उसको हम डोमिनेटिंग मानते हैं और उसके बेसिस पर हम इंप्लीमेंटेशन करते हैं, फॉर्मुलेट स्ट्रेटजी के बेसिस पे इंप्लीमेंटेशन करेंगे, that is forward linkage. And backward क्या होगा? जो हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जो इंप्लीमेंटेशन जिसका पॉसिबल है, उसके बेसिस पर अगर हम कुछ भी फॉर्मुलेट करेंगे तो वो क्या होगा? Backward linkage. ये क्लियर है सबको? यस, अच्छे से इस पे सवाल आ सकता है, मेरे को ऐसा बहुत एकदम धक धक हो रहा है, तो गट फीलिंग है। हम्म, बढ़े आगे। Yes, all right. Now implementation करने के लिए आपको दो तरह के फिट्स क्रिएट करने पड़ते हैं। फिट्स मतलब अलाइनमेंट, ठीक है। वो अलाइनमेंट कौन से हैं? एक तो स्ट्रैटेजी जो हम बना रहे हैं उसमें और आपके ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में। Make sure the structure that you have created in the organisation should be according to the strategy. पहला फिट। दूसरा फिट है, फिट मतलब अलाइनमेंट। दूसरा फिट क्या है? जो स्ट्रैटेजी आप बना रहे हो वो आपकी फंक्शनल पॉलिसी से मैच करनी चाहिए। ये इन नोट्स में नहीं लिखा है पर ये इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रही हूँ।
दो तरह के फिट्स आपके रेगुलर नोट्स में रहेगा ये, इन नोट्स में नहीं लिखा है, मैं बता रही हूँ। दो तरह के फिट्स होते हैं। फिट्स मतलब अलाइनमेंट, फिट मतलब अलाइनमेंट क्रिएट करना, ठीक है। अलाइनमेंट समझते हो ना कि दोनों मैच करने चाहिए, एक जैसे चलने चाहिए। जो स्ट्रैटेजी बना रहे हो उसके हिसाब से ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर होना चाहिए और जो स्ट्रैटेजी बना रहे हो उसके हिसाब से आपकी फंक्शनल पॉलिसी होनी चाहिए। समझ में आया सबको? What are functional policies? Policies created by every function. पता चला फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर, अकाउंट्स ये अपनी पॉलिसी बना के चल रहे हैं और स्ट्रेटजी कुछ और चल रही है, चलेगा क्या काम ऐसे? नहीं। तो स्ट्रैटेजी और ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में पहला फिट होना चाहिए और दूसरा स्ट्रैटेजी और फंक्शनल पॉलिसी में दूसरा फिट होना चाहिए। ये दो फिट्स हैं और दो लिंकेजेस होते हैं, forward linkage and backward linkage. पहला पेज क्लियर है। दूसरा पेज स्टार्ट, uh, कुछ इंप्लीमेंटेशन करने के लिए आपको कुछ पा, आपको पांच फैक्टर्स पे ध्यान देना है। पहला फैक्टर है आपको एक्शन प्लान बनाना पड़ेगा। एक्शन प्लान का मतलब होता है स्टेप्स, स्टेप बाय स्टेप आपको प्लान बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स बनाना पड़ेगा। पहले क्या करेंगे, फिर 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 क्या करेंगे। एक्शन प्लान क्लियर है। दूसरा एनुअल बिजनेस प्लान, आपको चेक करना पड़ेगा आपका एनुअल बिजनेस प्लान क्या है, आपने कुछ कमिटमेंट्स कर रखी हैं क्या? भाई पिछले साल बोला कि हम हमारे शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देंगे, इस साल स्ट्रेटजी बना दी, कहाँ से दोगे डिविडेंड? तो एनुअल बिजनेस प्लान आपको चेक करना पड़ेगा। तीसरा organisation structure, simple simple strategy के लिए सिंपल स्ट्रक्चर, कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजी के लिए complex structure. Anurag, simple strategy के लिए सिंपल स्ट्रक्चर, कॉम्प्लेक्स स्ट्रेटजी के लिए कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर। एचआर फैक्टर्स का ध्यान देना पड़ेगा। Make sure they have adapted the strategic implementation, क्योंकि करना तो उन्हीं को है, इंप्लीमेंटेशन करेगा कौन? एम्प्लॉइज। आखिरी में आपको ध्यान रखना है मॉनिटरिंग एंड कंट्रोल का। कांस्टेंट मॉनिटरिंग, कांस्टेंट कंट्रोल आपको करना पड़ेगा। अगर आपने मॉनिटरिंग नहीं करी, इंप्लीमेंटेशन के दौरान आपने मॉनिटरिंग नहीं करी, then your implementation might fail. समझ में आया सबको? तो पांच फैक्टर्स कौन से हैं? Action plan, annual business plan, organizational structure, HR factors, monitoring and control. Action plan, annual business plan, organizational structure, human resource and monitoring and control. समझ में आया सबको? अब इंप्लीमेंटेशन में कुछ अलग-अलग तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। पहली प्रॉब्लम आती है प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन में। देखो, एक बड़ी सी स्ट्रैटेजी में छोटे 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 प्रोजेक्ट्स होते हैं। क्या बताया मैंने? बड़ी सी स्ट्रैटेजी में छोटे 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 प्रोजेक्ट्स होते हैं और हर प्रोजेक्ट को करने के लिए छोटी छोटी स्टेप्स होती है। अब प्रॉब्लम क्या क्या आती है? उस बड़ी स्ट्रैटेजी में जो छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स हैं उन प्रोजेक्ट को रन करने के लिए अलग अलग प्रोजेक्ट मैनेजर्स हायर किए जाते हैं और ये जो प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं ये आपस में लड़ लेते हैं, ईगो क्लैश हो जाता है। पहला प्रॉब्लम, ठीक है, यस। सो प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन में आपको डिटेल प्लानिंग करनी पड़ती है। अलग-अलग जो, अ, अपने, अ, प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं वो अलग-अलग आइडियाज जनरेट करेंगे तो डिफरेंसेस आएंगे। फिर आपको सारे प्रोजेक्ट्स के लिए बहुत सारी, अ, स्टेप्स क्रिएट करनी पड़ेगी, प्लानिंग करनी पड़ेगी, जो कि प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन में प्रॉब्लम बन के आती है। तो पहला, पूरी स्ट्रैटेजी का पहला प्रॉब्लम क्या है? जो बड़ी सी स्ट्रैटेजी में छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स हैं उनको इंप्लीमेंट करना। समझ में आया सबको? फर्स्ट। सेकेंड प्रॉब्लम आता है प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन। देखो कोई भी बड़ी स्ट्रैटेजी में हो सकता है आपको बहुत सारी परमिशंस, अप्रूवल्स, लाइसेंस, अम, एक इंटीमेशंस करने हैं, या आपको कोई नई, कोई नया बिजनेस ही डालना पड़ेगा, तो ऐसे करके बहुत सारी प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट्स होती हैं। दैट इज अपने आप में एक इशू इन स्ट्रैटेजिक इंप्लीमेंटेशन। समझ में आया सबको? सो सेकेंड क्या हो गया? Procedural implementation. तीसरा प्रॉब्लम आता है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर। फटाफट से बताओ, सिंपल स्ट्रैटेजी मतलब सिंपल स्ट्रक्चर, कॉम्प्लेक्स स्ट्रैटेजी मतलब कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर। याद आ रहा है क्या? यस। अब ऐसे केस में अगर आपका स्ट्रक्चर फ्लेक्सिबल नहीं है, बहुत रिजिड स्ट्रक्चर है, आप चेंजेस नहीं कर सकते स्ट्रैटेजी के हिसाब से, तो क्या वो प्रॉब्लम बन के आएगा? यस। तो ऐसे केस में जो तीसरा प्रॉब्लम है वो क्या है? Organisation structure. पहला प्रॉब्लम क्या था? Project implementation. दूसरा प्रॉब्लम क्या है? Procedural implementation. तीसरा प्रॉब्लम क्या है? Organisational structure. ये तीन अभी हमने पढ़े इश्यूज इन स्ट्रैटेजिक इंप्लीमेंटेशन। समझ में आया सबको? पिंपरी समझ में आ रहा है? यस। ये कौन है? सोहम, क्या कर रहे हो? बढ़े आगे। नेक्स्ट इज रिसोर्स एलोकेशन। देखो भाई, बहुत बार रिसोर्स एलोकेशन में भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है, स्पेशली अगर हमने किसी से कस्में वादे कर रखे हैं कि तुम्हें अगली बार तुम्हारे डिपार्टमेंट को पांच करोड़ का बजट एलोकेट करेंगे, ये कस्में वादे कर रखे हैं, इस बार स्ट्रैटेजी आ गई, बैकआउट करना पड़ेगा, तो रिसोर्स एलोकेशन अपने आप में बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। Next is functional policies. You ensure that functional policies are aligned with the strategy. Functional policies कुछ और चल रही है, स्ट्रैटेजी कुछ और चल रही है, काम चलेगा क्या? नहीं। तो नेक्स्ट इश्यू क्या है? Functional policy. उसके बाद नेक्स्ट इश्यू क्या है? कम्युनिकेशन। आपको क्लियरली बताना पड़ेगा किसकी क्या रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कम्युनिकेट नहीं किया तो हो जाएगा फेल। उसके बाद सेवेंथ इश्यू है leadership. You need a strategic leader, a separate strategic leader. आप कंपनी के एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज के साथ uh, कोई भी स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। You need a separate strategic leader. समझ में आया क्या? बहुत अच्छे से? यस। अच्छा, Next is challenges to change. Of course strategy से मेजर चेंजेस आने वाले हैं, तो वो चेंज को एडमिट करने में भी समय लगेगा, चैलेंजेस आएंगे, एम्प्लॉयज रेजिस्ट करेंगे, पैसों का प्रॉब्लम आएगा, पावर प्ले का प्रॉब्लम आएगा। पावर प्ले मतलब जो कंपनी में पावरफुल लोग हैं वो रिसोर्सेज को लेके चले जाएंगे, तो ये सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो ये भी क्या हो गया, इश्यू इन स्ट्रैटेजिक इंप्लीमेंटेशन। आखिरी is pre implementation evaluation strategy. तो आपको क्या करना होता है, इंप्लीमेंटेशन के जस्ट पहले, बस समझ लो कल से इंप्लीमेंटेशन करना है, तो आज हम एक बार फाइनल चेकिंग कर लेंगे सब कुछ सही है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, pre implementation evaluation. This is also a issue. समझ में आया सबको? तो ये जो नाइन पॉइंट्स है ये किसके पॉइंट्स है, इश्यूज इन स्ट्रेटेजिक इंप्लीमेंटेशन। कौन से है? Project implementation, procedural, organisation structure, resource allocation, functional policy, communication strategy, leadership strategy, challenges to change and एक नंबर। ओहो, बढ़े आगे। Action plan, organisation structure, HR, annual business plan, very nice. Backward linkage एक और बार, बैकवर्ड लिंकेज मैं वापस बता रही हूँ, देखो आपको कैसे याद रखना है। फॉरवर्ड, ठीक है, फॉरवर्ड लिंकेज मतलब F for forward linkage, F for formulation, strategy formulation, correct है, राइट। अब अगर आप फॉर्मुलेशन के हिसाब से इंप्लीमेंटेशन कर रहे हो, मतलब फॉरवर्ड लिंकेज, जिसमें बेसिकली डोमिनेटिंग क्या हुआ, ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, जो फॉर्मुलेट किया हमने या जो इंप्लीमेंट किया, फॉर्मुलेशन जो किया, because forward linkage. और बैकवर्ड लिंकेज में हम ज्यादा इंपॉर्टेंस किसको दे रहे हैं, इंप्लीमेंटेशन को। तो बैकवर्ड लिंकेज में हम इंप्लीमेंट जो इंप्लीमेंट कर सकते हैं वही हम फॉर्मुलेट करेंगे, एंड फॉरवर्ड लिंकेज में अब जो फॉर्मुलेट करते हैं वही इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। समझ में आया है सबको? यस, ठीक है। मैंने तुम्हारे लिए एक स्टडी प्लान बना के दे दिया, तुमको वही फॉलो करना पड़ेगा। स्टडी प्लान फॉर्मुलेशन वही तुमको इंप्लीमेंट करना है, फॉरवर्ड लिंकेज। मैंने पहले तुमसे पूछा तुमको क्या कंफर्टेबल है वो मैं प्लान बनाऊं, बैकवर्ड लिंकेज। समझ में आया सबको? यस, बढ़े आगे। हाँ अ, निखिल, हाँ ठीक है मैम, आपकी वजह से, अरे very nice, thank you, good job. चलो मैकिन्सी सेवन एस फ्रेमवर्क आ सकता है, अंदर से ऐसी स्ट्रॉन्ग फीलिंग आ रही है, पेट दुख रहा है। सेवन एस फ्रेमवर्क, ठीक है। मैकिन्सी याद है, GE McKinsey, H H, H M, M H, वो तीन स्ट्रेटजीज कौन सी थी? Invest and grow.
M M, H L, L H, selectivity and earnings, याद आ रहा है क्या? L L, L M, M L, divest and harvest, ये किसने बोला था? GE McKinsey. Nine nine strategies थी, क्या है? याद है सबको? वही मैकिन्सी वापस आए हैं सेवन एस फ्रेमवर्क लेकर। उन्होंने बोला सेवन ऐसे फैक्टर्स हैं जो एस से शुरू होते हैं, इसलिए सेवन एस फ्रेमवर्क, जो एस से शुरू होते हैं, जिनके जो कंपनी को बहुत ज्यादा अलग-अलग जगह से अफेक्ट करते हैं, इंपैक्ट करते हैं, ठीक है। वो कौन-कौन से फैक्टर्स हैं? Strategy, structure, system, shared values, skills, staff, style. अब ये जो तीन फैक्टर्स हैं इसको हम बोलते हैं हार्ड एस। हार्ड एस क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये तीन ऐसे फैक्टर्स हैं जो आप इजीली चेंज नहीं कर सकते, जो डिफिकल्ट होते हैं, जो आप इजीली चेंज नहीं कर सकते, इजीली कंट्रोल नहीं कर सकते। चेंजेस कर रहे हैं तो आपको समय लगेगा। क्या आपकी स्ट्रैटेजी, जो भी आपका प्लान है वो, आपका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर और जो कंपनी के अंदर सिस्टम फॉलो होता है। समझ में आया सबको? आप हंस क्यों रहे हो उसको देख के? ए, कुछ भी। अच्छा, सर्वेश हमेशा अपने हिसाब से नहीं सोचना। नेक्स्ट, ए चुप रहो। मैम इतना सारा है, सब मिक्स हो जाता है। ऑफ कोर्स मिक्स होगा क्योंकि अब बीस दिन बचे हैं। <laughs> अब तो होना ही है, एक दिन में थोड़ी ना ऐसे हो जाता है। नहीं नहीं, मैं आपको बताऊंगी, आ, मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगी क्या करना है, ठीक है। अभी आप लोग बस पढ़ो, ठीक है, और ये फालतू की बात नहीं करना। ए ये लो, उसको डिस्टर्ब मत करो, तुम ये लो। चलो यस, बढ़े आगे। हाँ, now four, four soft S है। सॉफ्ट एस क्यों बोलते हैं इसको? Because they are easily controllable and manageable. अगर स्ट्रैटेजी के हिसाब से आपको इन चारों चीजों में चेंज करनी तो आप कर सकते हो। इसलिए आपको सवाल आएगा according to McKinsey there are dash number of hard S, तो क्या बोलोगे? Three. There are dash number of soft S, क्या बोलोगे? फोर। समझ में आया सबको? यस। अच्छा, ये पूरा मैकिन्सी फ्रेमवर्क ग्रेट इसलिए है because it has parallel combination of hard and soft S. Hard S basically हम बोल सकते हैं something which is uncontrollable and these are controllable. समझ में आया सबको? यस। और ये दोनों को मिलकर हम एक कॉम्बिनेशन बनाते हैं सेवन एस फ्रेमवर्क, इसलिए ये बहुत ही बढ़िया फ्रेमवर्क मैकिन्सी ने बनाया है। समझ में आया कि सबको? स्ट्रैटेजी मतलब मार्क करेंगे मेरे साथ, पर्पस, मिशन, ऑब्जेक्टिव, गोल।
ठीक है, स्ट्रेटजी मतलब पर्पस, मिशन, ऑब्जेक्टिव, गोल। बढ़े आगे। नेक्स्ट, स्ट्रक्चर मतलब ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, जिससे आपके प्र-, जो पूरी, जो भी पूरी कंपनी है वो डिवाइडेड है इनटू डिपार्टमेंट्स, उसको हम क्या बोलेंगे? स्ट्रक्चर। उसके बाद सिस्टम। सिस्टम मतलब क्या? जो आपके यहाँ रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो किए जाते हैं, फॉर्मल या इनफॉर्मल, उसको हम क्या बोलेंगे? सिस्टम। उसके बाद आता है स्टाइल। स्टाइल का मतलब टॉप मैनेजमेंट का स्टाइल। स्टाइल का मतलब इसमें ये नहीं कि आप उनका स्टाइल है, नहीं, टॉप मैनेजमेंट का जो स्टाइल है काम करने का, उसको स्टाइल बोलते हैं। The way top management works is style. आपको इस पे डेफिनेशन में आ सकता है, dash is defined as the way top management works according to McKinsey framework. क्या बोलोगे? Style. Next is staff. Staff मतलब देखो, अकॉर्डिंग टू मैकिन्सी स्टाफ मतलब जब हम यंग रिक्रूट्स, स्टाफ मतलब जब हम यंग रिक्रूट्स को, नए लोगों को लेकर आते हैं कंपनी में हायर करते हैं, वो अपनी स्किल्स दिखाते हैं, दैट इज स्टाफ। तो मैकिन्सी के हिसाब से स्टाफ मतलब यंग पीपल, ठीक है। उसके बाद स्किल मतलब individual capability. What is skill? Individual capability, जिसके तहत हम उसको यूज करके कुछ ना कुछ टास्क परफॉर्म करते हैं। एंड लास्ट में शेयर्ड वैल्यू। शेयर्ड वैल्यू का एक और नाम क्या है? Superordinate goals. Shared value का एक और नाम क्या है? Superordinate goals. Shared value का एक और नाम क्या है? Basically shared value superordinate goals मतलब क्या? हमारी ऐसी फिलॉसफी, हमारा ऐसा माइंडसेट जिसके बेसिस पर हम काम करते हैं। कुछ लोगों का माइंडसेट होता है customer is the king, customer के लिए हमें प्रोडक्ट बेचना है। कुछ लोगों का माइंडसेट होता है हम अपने हिसाब से प्रोडक्ट बेचेंगे, अगर हम अच्छा प्रोडक्ट बेचेंगे कस्टमर अपने आप चल के आएगा। कुछ लोगों का माइंडसेट होता है क्वालिटी पर फोकस करना, कुछ का माइंडसेट होता है क्वांटिटी पर फोकस करना, कुछ का माइंडसेट होता है सस्ता प्रोडक्ट बेचना। So everybody has their own mindset. जो माइंडसेट के बेसिस पर आप काम करते हो उसको हम बोलते हैं शेयर्ड वैल्यू। जिस फिलॉसफी से हम काम करते हैं, कुछ कंपनीज होती हैं जो थोड़ा लूप, लॉ में लूपहोल्स निकाल के गड़बड़ गड़बड़ कर दिए रह-, करते रहती हैं और कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनकी वो फिलॉसफी है। कुछ होती है जो एकदम एक्स्ट्रा कंप्लायंट कॉर्पोरेट गवर्नेंस वाली कंपनीज होती हैं, उनकी वो फिलॉसफी, इसको हम क्या बोलते हैं? Shared values. क्लियर है सबको? बढ़े आगे, चलो अब हम आते हैं नेक्स्ट पर, विच इज एक्टिवेशन। याद आ रहा है आपको? सो एक्टिवा अपन ने ऐसे बैठे, अपन एक्टिवा पे, अपन पहले इग्निशन चालू करेंगे, उसके बाद ही गाड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। यस, और गाड़ी खराब है तो किक मारना पड़ेगा, वो बात अलग है। आ रही बात समझ में? नाउ द पॉइंट इज, अब जो हम इग्निशन ऑन करते हैं, हम बेसिकली गाड़ी को एक्टिवेट कर रहे हैं। आ रही बात समझ में? उसके बिना तो गाड़ी शुरू नहीं होगी। सेम सिमिलरली जब हम इंप्लीमेंटेशन करते हैं तब भी हमें उस स्ट्रैटेजी को पहले एक्टिवेट करना पड़ेगा कंपनी में, बेसिकली माहौल बनाना पड़ेगा कंपनी में। समझ में आ रही है बात? समझ में समझ समझ में आ रही है बात सबको? ठीक है। जैसे आजकल कोई भी मूवी आती है, ऐसा नहीं फ्राइडे लगा हमको मूवी जाना है, पहले वो सारे स्टार्स जो है उसको इतना प्रमोशन कर देते हैं कि माहौल बन जाता है। आ रही बात समझ में? ठीक है। आ, कोई भी अगर अपने को जैसे कोई झगड़ा करवाना हो ना किसी के बीच में, क्या ऐसे दिखाना है कि झगड़े भीड़ इकट्ठी करनी है, ओ, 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 चिल्लाने लग जाओ, ठीक है, ओ, ओ, ए, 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 मारा रे मारा, ए मारा रे, ऐसे करके, तो इवेंचुअली मारा मारा सुन के लोग इकट्ठे हो जाते हैं, फिर मार दो किसी को, मार दिया। आ रही है क्या बात समझ में? That is activation. करना नहीं है सब, ठीक है। तुम लोग पिट जाओगे अब। तुम लोगों ने अगर आवाज किया है, इतनी दूर बैठाऊंगी मैं कि आवाज तो नहीं लगा पाओगे तुम लोग। अरे चुप रहो। चलो एक्टिवेशन, एक्टिविटी स्ट्रैटेजी नहीं, एक्टिवेशन अलग चल रहा है भाई ऑनलाइन। एक्टिवेशन, अब देखो एक्टिवेशन क्या बोलता है, you have to basically create a hype, create a माहौल before implementation, so that at least everybody is just ready for it कि कल से बस ऑफिस जाके तैयार होके इंप्लीमेंटेशन शुरू करेंगे। समझ में आया सबको? उसके लिए सबसे पहले आपको करना है इंस्टीट्यूशनलाइज। इंस्टीट्यूशनलाइज में दो चीजें आप करते हो, पहले एम्प्लॉयज को स्ट्रैटेजी कम्युनिकेट करना और फिर उनको एक्सेप्ट करवाना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अभी मैं तुम सबको एकदम एक क्लास में बुलाऊं और मैं तुमको बोलूँ कि मेरे को ये इन्फॉर्म करना है कि अब हम अगले महीने से स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करने वाले हैं, मैंने कम्युनिकेट किया, फिर मैं तुमसे उस चीज को एक्सेप्ट करवाऊंगी, you will start accepting. ये दोनों चीजें कर ली, पहले क्या करेंगे कम्युनिकेट, फिर क्या करेंगे एक्सेप्ट, पहले क्या करेंगे फिर क्या करवाएंगे एक्सेप्ट। ये दोनों चीज हमने कर ली तो क्या हो जाएगा institutionalisation, which is the first step of activation. समझ में आया बहुत अच्छे से? यस। दूसरा हम बनाएंगे एक्शन प्लान्स, छोटे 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 स्टेप्स का सीक्वेंस की अब जब इंप्लीमेंटेशन करेंगे तो पहले क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, फिर क्या करेंगे, that is action plan. Next is translation from general objective into specific objective, general objective into specific objective. तो आपको डिसाइड करना है कि भाई हमारी कंपनी ने तो बड़े बड़े ऑब्जेक्टिव बना रखे हैं, हमको ग्रो करना है, हमें ऊपर तक पहुंचना है, हमें इतने कस्टमर चाहिए। ये जो बड़े बड़े ऑब्जेक्टिव है आप उनको स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव बनाओ कि बड़ा प्लान को अचीव करने के लिए आज प्रोडक्शन को कितनी यूनिट्स बनानी है, बड़े प्लान को अचीव करने के लिए आज मार्केटिंग को कितने प्रोडक्ट बेचना है। समझ में आ रही है बात? सो, आप जनरल ऑब्जेक्टिव को स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव में कन्वर्ट करोगे, so that is also activation.
क्लियर है? Next, resource mobilisation. Resource mobilisation में आपको क्या करना है? अरेंज करना है रिसोर्स को और मूव करना है, मोबिलाइज, मूव करना है, जहां जरूरत है वहां पे, जहां पे, वहां पे रिसोर्सेज डाल दोगे। अब रिसोर्स मोबिलाइजेशन में तीन प्रॉब्लम्स आती है। पहला पावर प्ले याद आ रहा है आपको? ठीक है, जिसके पास सबसे ज्यादा पावर वो सारे रिसोर्सेज लेके चला जाएगा। जैसे कंपनी का जो सीईओ है वो सारे रिसोर्सेज लेके चला जाएगा, ठीक है, और अपने डिपार्टमेंट को बेस्ट दिखाएगा, राइट। दूसरा कमिटमेंट ऑफ पास्ट, आपने पहले से कुछ कमिटमेंट्स कर रखी है, आप रिसोर्स कैसे एलोकेट करोगे, ठीक है, आपने पैसा ऑलरेडी कहीं पर डालने का डिसाइड कर रखा है। एंड आखिरी में एम्प्लॉइज जो है वो चेंज को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, that is resistance to change. तीन प्रॉब्लम्स आती है रिसोर्स एलोकेशन में। कौन कौन सी तीन प्रॉब्लम्स है? पहला पावर प्ले, दूसरा कमिटमेंट ऑफ पास्ट और रिद्धि तीसरा रेजिस्टेंस टू चेंज। आ रही है क्या बात समझ में? यस, बढ़े आगे। हाँ, फटाफट से बताओ, एक्टिवेशन करने के लिए आपको चार चीजें करनी है। पहला ज्योति इंस्टीट्यूशनलाइजेशन, उसके लिए हम दो चीजें करेंगे। पहला स्ट्रैटेजी कम्युनिकेशन, फिर स्ट्रैटेजी एक्सेप्टेंस, दूसरा फॉर्मुलेशन ऑफ एक्शन प्लान, तीसरा general objective into special objective and resource mobilisation allocation. Mobilisation allocation में तीन प्रॉब्लम्स है अथर्व, पहला पावर प्ले, दूसरा कमिटमेंट्स ऑफ पास्ट और तीसरा रेजिस्टेंस टू चेंज। ठीक है, अब आ जाओ वापस पहले पेज पे, फटाफट से बताओ, हम लोगों ने पढ़ा इंप्लीमेंटेशन, दो फिट्स हैं, स्ट्रैटेजी और पॉलिसी में, फंक्शनल पॉलिसी में, दूसरा फिट है स्ट्रैटेजी और ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में। दो लिंकेजेस है, फॉरवर्ड लिंकेज और backward linkage. Factors affecting strategic implementation, सबसे पहला action plan, annual business plan, organisational structure, human resource factors and monitoring and evaluation. ये पांच फैक्टर्स अफेक्टिंग इंप्लीमेंटेशन है, ये क्लियर है? ठीक है, उसके बाद हम लोगों ने इश्यूज पढ़े। पहला इश्यू पढ़ा हमने, बड़ी सी स्ट्रैटेजी में छोटे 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 प्रोजेक्ट्स हैं। पहला प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन प्रॉब्लम है, दूसरा प्रॉब्लम है प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन, तीसरा वो दो फिट्स वाले points, organisation structure and functional policies. ठीक है, उसके बाद resource allocation, communication, leadership, challenges to change and pre implementation evaluation strategy. ये नाइन पॉइंट्स कौन से हो गए इश्यूज के। पांच फैक्टर्स टू अफेक्ट इंप्लीमेंटेशन है, नौ इश्यूज इन इंप्लीमेंटेशन है। समझ में आया सबको? मैकिन्से का सेवन एस फ्रेमवर्क तो क्लियर है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। उसके बाद एक्टिवेट करने के लिए आपको चार चीजें करनी है, इंस्टीट्यूशनलाइजेशन, Formulation of action plan, translation of general into specific, resource mobilization. Resource mobilization में तीन प्रॉब्लम्स हैं, यहां तक क्लियर है अभी? यस, बढ़े आगे। चलो अब हम आते हैं इस अध्याय के दूसरे भाग पर, जिसका नाम है four ways of implementation, four ways to implement strategy. Ready, all set? Yes yes, सभी लोग, आपका नाम भूल गई मैं, वही तरीका है पूछने का। कोमल, वेरी नाइस कोमल, आपकी शर्मा रहे हो। चलो कोमल, आप कहाँ से हो? चिंचवड़, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। और मैं एक और एक आध और वापस नाम पूछ लेती हूँ, सब जानती हूँ। आकाश, अखिलेश नहीं, विवेक, आज आप पहले हो क्या? पहला दिन है आज आपका? पहले नहीं हो, पहला दिन है आपका। फिर नाम भूल गई मैं। आप तो सुप्रिया हो ना? सुरभि, हम्म, साहिल, राइट, अखिलेश, मैं बताऊंगी रुको, थोड़ा सा हिंट दे दो, आधा। ओ हाँ, दूरन उससे। और वेंकटेश जो कुछ बोलता नहीं है, नेहा फ्रॉम बैंगलोर, कितनी, हाँ, कितरी, कीर्ति, कीर्ति, सौरभ, अथर्व, सिद्धि, सिद्धि रिद्धि, यश, यश, जानवी, महक, महक अपूर्वा और संकेत, राइट, कोमल, प्रणाली, श्रद्धा, राइट, श्रद्धा, श्रद्धा, श्रद्धा। और कोई रह गया है क्या? साक्षी नहीं, गायत्री आपने बताया था कल, गायत्री, यस, गायत्री, गायत्री, गायत्री। आपका नाम भूल गई मैं। अच्छा आप सुप्रिया, आप कल आए क्यों नहीं है? आप, आप आते थे तो मेरे को नाम याद रहता था, ऐसे थोड़ा ना होता है। नालायक, चलो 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 चलो। वर्षा, वर्षा नालायक, लॉन्ग टाइम, मनाली, लीनू, चलो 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 चलो। All right, fifteenth is toughest of all. सुनो ना, सुन लो ना, सुन लो ना, हाँ बोलो ना।
एक यार तुम बकर कर रहे हो। चलो भाई बढ़े आगे। यस चलो now there are four ways of implementation. Yash, अपने दो यश है, दो अथर्व है, दो सौरभ है, है ना? अब इट्स टू लेट, दो मॉड्यूल्स निकल गई, अब चेंज करवाना है तुमको नाम। हाँ अब नहीं हो पाएगा। सौरभ, चलो हो गया भाई, जान दो। नाउ गाइस बहुत सिंपल है। अब जो फोर टाइप्स ऑफ इंप्लीमेंटेशन है वो बहुत सिंपल है। Structural, procedural, behavioural and functional. Structural implementation मतलब आप अपने ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में स्ट्रैटेजी के हिसाब से चेंजेस करते हो। स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट तो करना ही है, और हम दो बार पढ़ चुके हैं कि you have to create a fit and alignment between the strategy and the structure, right? तो ऐसे केस में आप क्या करोगे, आप स्ट्रक्चर में चेंजेस करोगे। आप स्ट्रक्चर में स्ट्रैटेजी के हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं और चार तरह के स्ट्रक्चर बना सकते हैं, फंक्शनल, डिविजनल, मैट्रिक्स या फ्री फॉर्म। उल्टा चलते हैं फ्री फॉर्म। फ्री फॉर्म का मतलब there is no structure at all, anybody can talk to anybody, there is no superior, no subordinate, there is no formal lines of communication like a startup culture. समझ में आया सबको? उसको हम क्या बोलते हैं? फ्री फॉर्म। ये तो हटा दो, सिंपल है। अब हम आते हैं फंक्शनल पे। पहला फंक्शनल स्ट्रक्चर क्या होता है? जब भी हम ऑर्गेनाइजेशन को फंक्शंस के हिसाब से डिवाइड करते हैं, जैसे कि प्लानिंग, जैसे सॉरी जैसे कि फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर, अकाउंट्स, तो ये फंक्शंस है, ये कंपनी के फंक्शंस है। आप फंक्शंस के हिसाब से जब एक ऑर्गेनाइजेशन को डिवाइड करते हो, आपने डिपार्टमेंट्स, फाइनेंस का एक डिपार्टमेंट खोल लिया, मार्केटिंग का एक डिपार्टमेंट, एचआर का एक डिपार्टमेंट, अकाउंट्स का एक डिपार्टमेंट, तो आपने ऑर्गेनाइजेशन को फंक्शंस में डिवाइड करते हो। तो ये कौन सा इंप्लीमेंटेशन हो गया? Functional structural implementation. अब मैम अगर हमारी कंपनी में मल्टीपल प्रोडक्ट्स हुए तो फिर कैसे करेंगे? तो आप क्या करो, आप फाइनेंस एक बड़ा फंक्शन लो और उसमें तीनों प्रोडक्ट्स उसी डिपार्टमेंट में डाल दो। सो, तीनों प्रोडक्ट का फाइनेंस डिपार्टमेंट एक रहेगा, फिर तीनों प्रोडक्ट का मार्केटिंग डिपार्टमेंट एक रहेगा, तीनों प्रोडक्ट का अकाउंट्स डिपार्टमेंट एक रहेगा। आ रही है क्या बात समझ में? बहुत अच्छे से। इसको हम क्या बोलते हैं? फंक्शनल स्ट्रक्चर। समझ में आया क्या सबको? यस। देखो फाइनेंस, प्रोडक्शन, पर्सनल, पर्सनल मतलब एचआर, मार्केटिंग। फाइनेंस के अंदर सारे प्रोडक्ट्स, प्रोडक्शन के अंदर सारे प्रोडक्ट्स, पर्सनल के अंदर सारे प्रोडक्ट्स। तो मेन ऊपर क्या है, बोर्ड के बाद जस्ट जस्ट बात क्या है, सारे फंक्शंस है, फिर उसके अंदर हमने सारे प्रोडक्ट्स डाल दिए। अब इसका फायदा और नुकसान क्या है? फायदा तो ये है कि फंक्शंस आप इजीली डिवाइड कर सकते हो, सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं, ईजी रहता है। बट इसके नुकसान ये है कि अगर कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट अच्छा नहीं कर रहा है ना, तो आप किसको ब्लेम करोगे?
If a product is not doing well, if a, if a product is incurring losses, तो आप किसको ब्लेम करोगे? क्योंकि प्रोडक्ट का आधा पार्ट फंक्शन में, मतलब कुछ परसेंट, अ, अ, डिपा-, कुछ परसेंट पोर्शन फाइनेंस डिपार्टमेंट देख रहा है, उसका मार्केटिंग फंक्शन मार्केटिंग देख रहा है, एचआर फंक्शन एचआर देख रहा है, अकाउंट फंक्शन अकाउंट्स देख रहा है। अब वही फाइनेंस डिपार्टमेंट दूसरे प्रोडक्ट्स भी तो देख रहा है, तो फाइनेंस क्या बोलेगा, मैं तो सारे प्रोडक्ट्स अच्छे से मैनेज कर रहा हूँ, अगर मैं काम अच्छा नहीं करता तो दूसरे प्रोडक्ट अच्छे कैसे चलते हैं। मार्केटिंग भी यही बोलेगा, अकाउंट्स भी यही बोलेगा, तो हम किसको रिस्पॉन्सिबल ठहराएँगे? समझ में आया सबको? तो इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं रहती है, जो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है प्रोडक्ट्स के हिसाब से, अ, स्ट्रक्चर को डिवाइड करने में। रिस्पॉन्सिवनेस नहीं है, nobody is taking responsibility here, nobody is responding to the problems of a product, क्योंकि हर डिपार्टमेंट के पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, हर फंक्शन के पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं। फाइनेंस डिपार्टमेंट को सारे प्रोडक्ट्स का फाइनेंस देखना है, मार्केटिंग को सारे प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग देखनी है, अकाउंट्स को सारे प्रोडक्ट्स का अकाउंट्स देखना है। तो वो रिस्पॉन्सिवनेस नहीं रखेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठाएगा, आंसरेबिलिटी नहीं देगा, नहीं, अ, आंसरेबल नहीं होगा। ये प्रॉब्लम्स आएगी किसमें? फंक्शनल स्ट्रक्चर में। समझ में आया क्या? अरे बोलो, यस, बढ़िया आ गया। Last is line and staff conflict. Line and staff conflict का मतलब क्या है? ये जो, अ, प्रोडक्ट्स है ना, ये प्रोडक्ट अच्छे नहीं चलेंगे तो कोई भी एसबीयू का हेड आके बोलेगा कि देखो ये प्रोडक्ट्स अच्छे से नहीं चल रहे हैं, फाइनेंस डिपार्टमेंट ने बोलेगा मेरी गलती नहीं, मार्केटिंग से पूछो, मार्केटिंग बोलेगा मेरी गलती नहीं, एचआर से पूछो, एचआर बोलेगा अकाउंट मेरी गलती नहीं, अकाउंट से पूछो। तो बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है ना, तो ऐसे करके लाइन एंड स्टाफ कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं। समझ में आया सबको? Yes. Next is divisional. Radha, thank you, thank you, चलो thank you so much. Divisional, divisional का मतलब होता है जब हम एक ऑर्गेनाइजेशन को सर्वेश डिवाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू द प्रोडक्ट्स। ये सबसे ऑप्टिमम स्ट्रक्चर होता है, सबसे बढ़िया। हर कंपनी यही फॉलो कर रही है। क्या कि रिलायंस के चार प्रोडक्ट्स हैं, Reliance Jio, Reliance Fresh, Reliance Trends, Reliance Power, example और भी हैं पर अभी हम यही चार देखेंगे, ठीक है। अब रिलायंस जियो एक सेपरेट एसबीयू हो गई, उसमें सारे फंक्शंस हो गए, तो रिलायंस जियो का एक सेपरेट यूनिट हो गया जिसमें उसका फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर, अकाउंट सब वही देख रहा है। फिर रिलायंस फ्रेश का एक सेपरेट यूनिट हो गया, फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर, अकाउंट सब वही देख रहा है। ऐसा जब आप सारे एसबीयूज के लिए एक सेपरेट यूनिट खोलते हो उसको हम क्या बोलते हैं? Divisional structure. अब आप डिवाइड कैसे कर सकते हो? या तो प्रोडक्ट के बेसिस पे, ठीक है, या फिर सर्विस के बेसिस पे, मतलब लोकेशन के बेसिस पर, ठीक है। अगर कोई कंपनी जिसके मल्टीपल प्रोडक्ट्स नहीं है पर वो मल्टीपल लोकेशंस पर है, जनरली वो कौन सी कंपनी होती है? सर्विस इंडस्ट्री। जैसे बजाज फिनसर्व है, तो ये, ये प्रोडक्ट तो नहीं बेच रही है, ये सर्विसेज देती है, तो इनको मल्टीपल लोकेशंस पर बिजनेस खोलना पड़ता है। अब बजाज फिनसर्व का, या बजाज फिनसर्व छोड़ो, अपन बात करते हैं बिग फोर का, ठीक है। तो बिग फोर कंपनीज पता है ना सबको, डेलॉइट, डेलॉइट का पुणे ऑफिस है, पुणे ऑफिस में उसका फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर सब कुछ है। तो पुणे ऑफिस है सेपरेट डिवीजन, उसमें उसके सारे फंक्शंस आ गए, उसके अंदर डिवीजन के अंडर फंक्शन, समझ में आया सबको, राइट। फिर सिमिलरली बैंगलोर ऑफिस है, तो बैंगलोर ऑफिस में डिवीजन बैंगलोर ऑफिस, उसके अंदर सारे फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर सारे फंक्शंस आ गए। तो जब डिवीजन मेन है, प्रोडक्ट मेन है, या टेरिटरी मेन है, लोकेशन मेन है, उसके अंडर सारे फंक्शंस आएंगे तो वो डिविजनल स्ट्रक्चर। और जब फंक्शन मेन है, प्रोडक्शन फंक्शन मेन है, उसके अंदर अगर सारे प्रोडक्ट्स आ गए तो वो फंक्शनल स्ट्रक्चर। एक बार मैं, मैं, मैं बताती हूँ, ध्यान से सुनना, सब लोग ध्यान से सुनेंगे। रिद्धि ध्यान से सुनना, प्रोडक्शन, एचआर, फाइनेंस, मार्केटिंग, ठीक है। इसके अंदर product one, product two, product one, product two, product one, product two, product, बस ये क्या हो गया? फंक्शनल के अंडर प्रोडक्ट्स। फंक्शन, ये फंक्शंस है चार, फाइनेंस, मार्केटिंग, एचआर, प्रोडक्शन, ये चार फंक्शंस है। इसके अंदर क्या आ गए? प्रोडक्ट्स। तो ये क्या हो गया? फंक्शनल स्ट्रैटेजी। हमने हर फंक्शन के अंदर सारे प्रोडक्ट्स डाल दिए। ये जो फाइनेंस डिपार्टमेंट है ना, ये सारे प्रोडक्ट्स का फाइनेंस हैंडल कर रहा है। ये जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है ना, ये सारे मार्केटिंग का, सारे प्रोडक्ट का मार्केटिंग हैंडल कर रहा है। ये जो एचआर डिपार्टमेंट है, ये सारे प्रोडक्ट्स को सैलरी दे रहा है। समझ में आया सबको? ये फंक्शनल स्ट्रक्चर हो गया। इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता प्रोडक्ट की, कोई रिस्पॉन्सिवनेस नहीं है, कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत होते हैं। समझ में आया सबको? ठीक है। इसका उल्टा, दो प्रोडक्ट्स हैं, उसमें चारों ब्रांचेस है, production, finance, marketing, HR. Production, finance, marketing, HR. Product के अंदर सारे डिपार्टमेंट, सारे फंक्शंस आ गए, प्रोडक्ट के अंदर सारे फंक्शंस आ गए। ये कौन सा हो गया? डिविजनल।
अब ये जो डिविजनल स्ट्रक्चर है वो तीन तरह के हो सकते हैं। या तो मल्टी प्रोडक्ट कंपनी है जैसे पतंजलि, अपना रिलायंस, HUL, ITC, Tata, Adani, ये सब मल्टी प्रोडक्ट कंपनीज हैं, तो प्रोडक्ट डिविजनलाइजेशन कर सकती हैं। फिर एक होता है टेरिटोरियल, ऐसी कंपनीज जो सर्विसेज देती हैं तो प्रोडक्ट्स के हिसाब से डिविजनल स्ट्रक्चर नहीं बांटती है, बांट तो डिविजनल ही रही है पर उसका डिविजनल स्ट्रक्चर एरिया वाइज बटेगा। Bangalore office, Pune office, Indore office, फलाना ऑफिस, ढिमका ऑफिस। समझ में आया? एक होता है एसबीयू, ऐसी कंपनी जिसके प्रोडक्ट भी मल्टीपल है और मल्टीपल एरियाज में भी है, तो उनको एसबीयूज डालना पड़ेगा। फिर आ रही बात समझ में? उनको स्ट्रैटेजिक बिजनेस यूनिट डालना पड़ेगा कि एक एसबीयू हमने रिलायंस जियो की डाल दी है, उसका पुणे ऑफिस भी रहेगा और उसका पुणे ऑफिस के अलावा एक प्रोडक्ट के अंडर सारे फंक्शंस भी रहेंगे। समझ में आया सबको? उसको हम क्या बोलते हैं? एसबीयू। तो एसबीयू डिविजनलाइजेशन, प्रोडक्ट डिविजनलाइजेशन और territorial divisionalisation, in all these cases it's divisional structure wherein product के अंडर या लोकेशन के अंडर या एसबीयू के अंडर सारे फंक्शंस आ रहे हैं। अगर फंक्शन के अंदर सारे प्रोडक्ट्स डालते हैं तो क्या होता है? फंक्शनल स्ट्रक्चर। समझ में आया सबको? यस। अब इसके कुछ फायदे, फाइनेंशियल कंट्रोल बहुत आसान रहता है, मैनेजमेंट कुछ एक्सेप्शनल चीजों पे काम कर सकता है, लोगों का मोटिवेशन बूस्ट कर सकता है, स्ट्रैटेजिकली आप काम कर सकते हो, एफिशिएंसी अच्छी है। डिसएडवांटेजेस क्या है? ऑफकोर्स महंगा है, डिपार्टमेंट्स में आपस में कॉम्पिटिशन चालू हो गई है, है ना। जियो के अंदर मार्केटिंग, फाइनेंस, एचआर है, वो लोग जियो के अंदर आपस में डिविजन्स में लड़ रहे हैं, ठीक है। अरे भाई है तो सब जियो के अंडर ना, तो क्यों लड़ रहे हो? पर लड़ते हैं लोग, आ रही के बात समझ में, ठीक है। To perform better than the other departments in the same company, ठीक है। उसके बाद कोऑर्डिनेशन की ऑफकोर्स प्रॉब्लम होती है और उनमें प्रायोरिटी बदल जाती है। उनकी प्रायोरिटी हो जाती है कि हमको हमारे डिपार्टमेंट को ऊपर लाना है, उनका प्रायोरिटी ये नहीं रहता है कि हमको पूरी कंपनी को ऊपर करना है। समझ में आया सबको? Company is not, is no more their priority, their priority is just their own department. Clear है? यस। अब बताओ इसमें डिपार्टमेंट क्या रहेंगे डिविजनल में? समझ में आया सबको? क्योंकि ऊपर क्या है? प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के अंदर छोटे छोटे फंक्शंस है, तो प्रोडक्ट के एम्प्लॉइज क्या सोचेंगे, सॉरी प्रोडक्शन के जो डिपार्टमेंट की जो एम्प्लॉइज है वो क्या सोचेंगे, हमको बाकी से मतलब नहीं है, हमको हमारे डिपार्टमेंट को ऊपर दिखाना है। समझ में आया? तो पहली बात तो इनमें आपस में सब स्क्रीन पे देखेंगे कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम होगी, ये लोग आपस में लड़ने लग जाएंगे, ठीक है। सब लोग ये तो भूल ही गए ना कि वो जियो के अंडर काम कर रहे हैं। समझ में आया सबको? ये प्रॉब्लम है डिविजनल स्ट्रक्चर का।
लास्ट होता है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स तो एकदम खिचड़ी है, वो भी दाल चावल की, सब मिक्स हो गया है। आ रही क्या बात समझ में? सब कुछ मिक्स हो गया है। क्या मिक्स हो गया है? ध्यान से सुनना। हाँ, इसमें आप क्या कर रहे हो, सब ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। देखो सबसे पहले अपन फंक्शनल स्ट्रक्चर बनाते हैं। फंक्शनल स्ट्रक्चर कैसा था? प्रोडक्शन, मार्केटिंग, फाइनेंस, ये अभी तीन ही डिपार्टमेंट ले रहे हैं। और कंपनी में दो प्रोडक्ट्स है, तो product one, product two, product one, product two, product one, product two. ये कौन सा स्ट्रक्चर हो गया? ये तो फंक्शनल हो गया, ये तो हम लोगों ने पढ़ा है क्योंकि ऊपर क्या है, फंक्शंस। ये सबको क्लियर है? इतना क्लियर है? सब स्क्रीन पे देखेंगे, ठीक है। अब हमने क्या किया, हमने डिविजनल स्ट्रक्चर भी बना दिया, साथ ही साथ उसी कंपनी में हमने एक डिविजनल स्ट्रक्चर भी बना दिया जिसमें दो प्रोडक्ट्स, यही दो products separately as projects, separate projects चल रहे हैं जिनके अपने प्रोजेक्ट, प्रोडक्ट मैनेजर्स हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं। ये क्या है, इनके सेपरेट पीएम्स है। पीएम्स क्या है, प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं। समझ में आया सबको, राइट? अब इनको अपने प्रोडक्ट को सक्सेसफुल करना है, इसके लिए इन लोगों को क्या करना है, प्रोडक्शन से भी कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा डिपार्टमेंट से, मार्केटिंग डिपार्टमेंट से भी कोऑर्डिनेट करना है, फाइनेंस डिपार्टमेंट से भी कोऑर्डिनेट करना है। क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट वन का प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोडक्शन देख रहा है, मार्केटिंग मार्केटिंग डिपार्टमेंट देख रहा है, फाइनेंस फाइनेंस डिपार्टमेंट देख रहा है। समझ में आया सबको? यस। तो बेसिकली एक ही प्रोडक्ट के डिसीजंस दो अलग-अलग ले रहे लोग ले रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल एक सिंपल सा डिसीजन लेना है कि आज के दिन कितना प्रोडक्शन होगा, ठीक है। तो ये डिसीजन कौन लेगा? ये भी बंदा डिसीजन लेगा जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का हेड है, जो कि first product number one, product number one का प्रोडक्शन मैनेज कर रहा है, और ये सेपरेट जो प्रोजेक्ट मैनेजर है वो भी उसका डिसीजन लेगा। तो एक ही चीज का डिसीजन दो बंदे ले रहे हैं ना। समझ में आ रही है क्या बात सबको? बहुत अच्छे से। अरे तुम सोचो ना, तुम, तुम्हारी पढ़ाई तुम्हारी टीचर भी देख रही, तुम्हारे पेरेंट्स भी देख रहे हैं। तुम क्या पढ़ोगे वो मैं भी तुम्हें बता रही हूँ और तुम्हारे पेरेंट्स भी बता रहे हैं। अब तुम्हारा क्या होगा कालिया? आ रही है क्या बात समझ में? यस। तो ऐसे केस में it has become a khichdi matrix structure. You are the product, I am the product manager. So I am also taking a decision of yours and you are working under your parents department as well. मतलब your parents department are also taking care of you. तो वो भी पेरेंट्स भी तुम्हारा ध्यान रख रहे हैं, मैं भी तुम्हारा ध्यान रख रही हूँ। तो तुम्हारा ध्यान तो बहुत लोग कर रहे हैं, बहुत केयर मिल रही है, पर हम में आपस में झगड़े हो रहे हैं।
Project manager and the departmental heads. समझ में आया सबको? So this is a combination of what? Matrix. This is a combination of functional and divisional, जिसको हम क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स। ऑफ कोर्स कॉम्प्लेक्स है, ऑफ कोर्स कॉस्टली है, ऑफ कोर्स खिचड़ी है, ऑफ कोर्स कॉन्फ्लिक्ट्स मतलब कोऑर्डिनेशन प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। लेकिन इसमें जो डिसीजंस आएंगे वो क्वालिटेटिव आएंगे, क्योंकि दो लोग एक ही चीज पे दिमाग लगा रहे हैं। डिसीजंस क्या आएंगे? क्वालिटेटिव, ठीक है। डायरेक्ट रिलेशंस एक प्रोडक्ट से रिलेटेड बन जाएंगे, एक प्रोडक्ट से रिलेटेड बहुत सारे लोग जुड़ जाएंगे, तो एक प्रोडक्ट को कोई भी इग्नोर नहीं कर रहा है। So everybody, everybody is directly connected with the product, decisions qualitative आएंगे एंड एवरीबडी विल पार्टिसिपेट। तो मैनेजमेंट कैसा हो जाएगा? पार्टिसिपेट। बट ऑफकोर्स बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे, बहुत ज्यादा आपको यू नो बहुत ज्यादा इंटीग्रेट करने की कोशिश की जा रही है और decision making of course delay हो जाएगी। समझ में आ रहा है कि सबको? यस मैम, आप कितना अर्न कर लेते हो आफ्टर बिकमिंग CS? दाल रोटी एक नालायक एक करोड़, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। So I can I can tell you the I can truth नहीं, I can tell you my first package. तो मेरा जो सबसे पहली जॉब लगी थी उसमें मेरा पैकेज था, मतलब इन हैंड बोल सकते हैं, ठीक है, that was sixty five thousand per month, which was in Indore, which a big deal, घर का खुद का घर है ऐसा। It was a very nice, मतलब उस समय बैक इन 2016। चलो अरे आयुष नालायक, I am coming to Pune, आजा आजा लड़की आजा, जल्दी से आजा। आयुषी नहीं आयुष और सर्वेश नालायक पूरे टाइम दूसरी लड़कियों की बातें करता रहता है। नेटवर्थ गूगल में दस करोड़ आया, मैं वो मेरा नहीं है भाई, कैसी बातें कर रहे हो तुम लोग। चलो भाई, स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन क्लियर है? यस, स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन में चार स्ट्रक्चर बनते हैं, कौन कौन से? Functional, divisional, matrix and free form. Yes, अब हम आते हैं प्रोसीजरल, अब इजी है, अब कुछ बचा नहीं है, ठीक है, इंप्लीमेंटेशन में, ठीक है। प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन, आवाज नहीं करना।
प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन में आपको प्रोसीजर्स पूरी करना है, ठीक है, जो प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट होती है, फॉर्मेलिटीज होती है, वो पूरी करनी होती है। जैसे लाइसेंस लेना है तो आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, जैसे इंडस्ट्रियल लाइसेंस लेना पड़ता है। उसके बाद फेमा रिक्वायरमेंट, अगर इन केस फेमा तो अच्छे से आता होगा, हाँ तो हाँ तो अगर फेमा की रिक्वायरमेंट है वो कब आएगी, जब आपकी बिजनेस में इंपोर्ट एक्सपोर्ट इन्वॉल्व हो रहा है, फॉरेन एक्सचेंज इन्वॉल्व हो रहा है, तो of course you have to comply with FEMA provisions, ठीक है। फॉरेन कोलैबोरेशन, इन केस आप ऐसा कोई बिजनेस करते हो जिसमें आप एक फॉरेन कंपनी से कोलैबोरेट कर रहे हो, in any form, it can be a joint venture, it can be exchange of IPRs, तो वो क्या होगा, फॉरेन कोलैबोरेशन, तो वो रिक्वायरमेंट्स आपको पूरी करनी पड़ेगी। Next is capital issue requirement, आपको ऑफकोर्स पूरा करना पड़ेगा, आईसीडीआर फॉलो करना पड़ेगा, है ना। कैपिटल इशू, आईपीओ से ला रहे हो पैसा, एफपीओ से ला रहे हो, आप डेट से ला रहे हो, या प्रेफरेंस या डिपॉजिट या लोन ले रहे हो, what ever it is, या इंटरकॉर्पोरेट लोन्स एंड बोरोइंग्स कर रहे हो, तो जिस भी तरह से आप पैसा उठा रहे हो आपको उसकी इशू रिक्वायरमेंट्स को पूरा पूरा करना पड़ेगा। एक्सपोर्ट इंपोर्ट लाइसेंस, देखो दो तरह के लाइसेंस होते हैं, एक होता है open licence. Open licence basically वो होता है जिसमें आपको आरबीआई को बस इन्फॉर्म करना होता है कि हम लोग ये सारी चीजें कर रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं ऑटोमेटिक रूट, है ना। हम जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं उसमें हम आरबीआई को सिर्फ इन्फॉर्म करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं open general licence, that is basically doing business through automatic route. और एक होता है अप्रूवल रूट, जिसको हम बोलते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट लाइसेंस, जो कि हम आरबीआई से परमिशन लेकर ही बिजनेस करेंगे। समझ में आया सबको? ये कौन सा इंप्लीमेंटेशन हो गया guys? Procedural implementation, procedural licensing, FEMA, foreign collaboration, capital issue, import export. Clear है सबको? बढ़े आगे, यस। चलो बिहेवियरल। अब बिहेवियरल में आपको देखो तीन चीजों की जरूरत है, leadership, organisation culture, value ethics. देखो हम क्या करें, स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट करना है, हमने स्ट्रक्चर में चेंजेस कर दिए, हमने सारे प्रोसीजरल प्रोसीजर्स फॉर्मेलिटीज पूरी कर ली, अब हमें लोगों के बिहेवियर में भी तो चेंजेस लाने पड़ेंगे। यस, अब ये चेंजेस कैसे ला सकते हैं? First we need a leader. Who is a leader? Strategic leader, a person is able to influence the people's behaviour to act according to his wishes, that is known as strategic leader. मैं जो बोलूंगी तुम करोगे, that is strategic leader. समझ में आया सबको? If I am able to influence your behaviour, कि मैं जो बोलूं वो तुम फॉलो करो अपनी मर्जी से, तो वो स्ट्रेटेजिक लीडर होगा। समझ में आया? गन पॉइंट पे तो कोई भी करा सकता है, बात है किसकी? इन्फ्लुएंस करने की कि तुम वो खुद से करो। समझ में आया? यस। अब लीडरशिप के लिए आपको क्या करना है? आपको सबसे पहले विजन और मिशन बनाना होता है। स्ट्रेटेजिक लीडर क्या बनाता है? विजन एंड मिशन, ठीक है। वो ट्रांसफॉर्मेशन में मदद करता है। भाई कंपनी में अब ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है ना, स्ट्रैटेजी पहले नहीं थी, अब स्ट्रैटेजी है, तो ये जो पूरा ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है वो ट्रांसफॉर्मेशन करता है कौन? Strategic leader. लोगों को इंस्पायर मोटिवेट करेगा, क्या करेगा? इंस्पायर एंड मोटिवेट। याद रखना, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। स्ट्रैटेजिक लीडर का एक्सटर्नल एनवायरनमेंट पर ज्यादा फोकस रहता है रादर देन इंटरनल एनवायरनमेंट। वो बाहर की अपॉर्चुनिटी, थ्रेट्स पर ज्यादा फोकस करता है रादर इंटरनल। बच्चे जनरली उल्टा करके आते हैं कि मैम वो तो लीडर तो अंदर बैठा है ना, तो वो तो इंटरनल पे फोकस करेगा। नहीं, स्ट्रैटेजिक लीडर याद आ रहा है, एंटरप्रेन्योरशिप, वो बाहर मार्केट पे ज्यादा फोकस करता है और उसके बेसिस पे इंटरनली चेंजेस कर देगा, बिकॉज ही ऑल्सो नोज कि बाहर की चीजें अनकंट्रोलेबल है, अंदर की चीजें कंट्रोलेबल है। समझ में आया क्या? बढ़े आगे। तो पहला बिहेवियरल इंप्लीमेंटेशन के लिए पहली चीज हमें क्या चाहिए? लीडरशिप। उसके बाद organisation culture. Organisation culture basically क्या होता है? Set of assumptions, beliefs, values जो कि लोग आपस में मानते हैं, एक साथ फॉलो करते हैं और उसके बेसिस पे आपस में इंटरैक्ट करते हैं, उसको हम बोलते हैं वहां का कल्चर कैसा है। जो भी साथ में लोगों की बिलीव्स हैं, वैल्यूज हैं, वो लोग आपस में मानते हैं और उसी के बेसिस पे आपस में इंटरैक्ट करते हैं, उसी के डिस्कशंस करते हैं, उसको हम क्या बोलेंगे? Organisation culture. दो तरह के एलिमेंट्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन कल्चर में, एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट और मटेरियल एलिमेंट। मटेरियल एलिमेंट वो जो एलिमेंट नजर आते हैं, which which are seen, visible. जैसे आपका ड्रेस ड्रेस कोड क्या है, हाँ, आपकी ऑर्गेनाइजेशन में ड्रेस कोड क्या है, now that is a material visible element. Abstract element क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट जो विजिबल नहीं होता है। जैसे for example for example if it all एक कंपनी है जिसमें everybody has to talk to each other by way of calling them sir और मैम, वो एक कल्चर हो गया। और एक कल्चर है जिसमें आप अपने नाम, जिसमें आप नाम से बुलाते हो, कोई सर मैम कुछ नहीं होता। यूएस में जनरली दूसरा वाला कल्चर चलता है जहां पर आप सर मैम कुछ नहीं बोलते। समझ में आया सबको? So that is a abstract element. Abstract element जो नजर नहीं आता, आप उसको फील कर सकते हो कि ये यहाँ का कल्चर है, इस टाइप का कल्चर है, दैट इज एब्स्ट्रैक्ट. मटेरियल मतलब जो दिखता है, नजर आता है कि अच्छा ये यहाँ का ऐसा कल्चर है, नजर आ रहा है। समझ में आया सबको, राइट? अच्छा, दो टाइप्स ऑफ कल्चर होते हैं, ओपन एंड पार्टिसिपेटिंग एक कल्चर और एक होता है क्लोज्ड कल्चर। ओपन कल्चर कौन सा होता है? जिसमें decentralisation, open culture is decentralisation. Middle lower जो है वो भी टॉप में पार्टिसिपेट करेंगे डिसीजन मेकिंग में, ओपन कल्चर। क्लोज्ड कल्चर कौन सा? जिसमें सेंट्रलाइजेशन, जिसमें सिर्फ टॉप लेवल डिसीजन लेता है। कॉर्पोरेट कल्चर क्लियर है? Next is values and ethics. Values and ethics basically क्या होती है? uh, किसी भी पर्सन की फिलॉसफी जिससे वो डिसाइड करता है कि ये चीज़ मेरे हिसाब से सही है, ये चीज़ मेरे हिसाब से गलत है, उसको हम वैल्यूज एंड एथिक्स बोलते हैं। वैल्यूज एंड एथिक्स कहाँ से बनते हैं? Values forming institution. Basically institution में अपने आप जो वैल्यूज जनरेट होती हैं जो सारे लोग कंपनी में फॉलो कर रहे हैं। उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन की क्या वैल्यूज है, ऑर्गेनाइजेशन कितनी चोरी चकारी करने में बिलीव करता है, ठीक है। एंड आखिरी में कंपनी में क्या प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट है और कॉलीग्स किस तरह के हैं आपके। ये चार ऐसी चीजें हैं। वैल्यूज इंस्टीट्यूशन में कैसे बन रहे हैं, ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के वैल्यूज क्या है, आपके कॉलीग्स कैसे हैं और प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट क्या फॉलो करते हो। ये चार चीजें किसमें कवर होंगी? वैल्यूज में। समझ में आया सबको? अपना structural implementation, procedural implementation, behavioural implementation, ये तीनों क्लियर है। चौथा इंप्लीमेंटेशन है फंक्शनल, जिसमें हम एक्चुअली कंपनी को फंक्शंस में डिवाइड करते हैं, विच वाज फंक्शनल स्ट्रक्चर। तो एक्चुअली फंक्शनल इंप्लीमेंटेशन कुछ है ही नहीं। Functional implementation is nothing but dividing the company in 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 different functions. समझ में आया सबको? यस, चारों इंप्लीमेंटेशन एकदम अच्छी तरीके से क्लियर है। चलो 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 बढ़े आगे, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल पर आएंगे। अब स्ट्रैटेजिक कंट्रोल बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सब लोग एकदम शिद्दत से सुनेंगे और कोई बात नहीं और कोई मस्ती नहीं, ठीक है? सिद्धि है ना, thank you. Organisation, culture and corporate culture are same. Yes, ये टॉपिक करेंगे उसके बाद, ये चैप्टर खत्म करेंगे उसके बाद। चलो बढ़े आगे। यस, ऑल राइट। देखो अभी तक हमने इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ लिया है। हमने पढ़ा पहले स्ट्रैटेजिक इंप्लीमेंटेशन, मतलब वही फिट्स, लिंकेजेस, फैक्टर्स अफेक्टिंग, ठीक है, issues in project, strategic implementation, seven S framework, activation of strategy और चार तरह के इंप्लीमेंटेशन। स्ट्रक्चरल में हमने पढ़े चार तरह के स्ट्रक्चर्स, फंक्शनल, डिविजनल, मैट्रिक्स और फ्री फॉर्म। ये हमने पढ़े चार स्ट्रक्चर्स, स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन। दूसरा हमने पढ़ा प्रोसीजरल, जिसमें आपको FEMA, licensing, import export, issue, capital issue environment, capital issue requirement, ये सब कंप्लीट करनी है, ठीक है। ये हो गया प्रोसीजरल। तीसरा हमने पढ़ा बिहेवियरल। बिहेवियरल में आपको बस तीन चीजें चाहिए, which is leadership. You need a leader, leader vision mission रखेगा, इंस्पायर मोटिवेट करेगा, ट्रांसफॉर्मेशन पे ध्यान देगा, और चौथी चीज एक्सटर्नल पे फोकस करेगा रादर इंटरनल पे। ये लीडर करेगा पहला। दूसरा ऑर्गेनाइजेशन कल्चर। ऑर्गेनाइजेशन कल्चर में दो एलिमेंट्स होते हैं, one is material element, one is abstract element. Abstract element वो जो कि विजिबल नहीं होता है, विच वी कैन फील कि कंपनी का कल्चर इस तरह से है, you can feel it. And material element मतलब विच यू कैन सी कि अच्छा ऐसा दिख रहा है कंपनी का कल्चर। समझ में आया सबको? उसके बाद ऑर्गेनाइजेशन कल्चर दो तरह के हो सकते हैं, ओपन एंड पार्टिसिपेटिंग ये एक कल्चर है, क्लोज्ड कल्चर। क्लोज कल्चर कौन सा होता है? जो सेंट्रलाइजेशन, टॉप मैनेजमेंट सारे डिसीजन लेगा, और एक ओपन पार्टिसिपेटिंग जिसमें सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तीसरा होता है values and ethics. Values and ethics का बेसिकली मतलब होता है the philosophy of the people which decides कि आपको क्या सही और क्या गलत लगता है, और वो आपको चार जगह से बनेगी। एक तो values forming institution, organisational values, colleagues and professional code of conduct. सबको क्लियर है अभी? JIGL में कैन वी राइट? मैं आप लोगों को देखो, मैं आपको JIGL, SM, how to solve MCQ papers, how to write answers in CS executive papers, मैं आपको सबकी टिप्स दूंगी आखिरी में। वो होगा हमारे मैराथन सेशन का क्लोजर, कैप्सूल का जो भी नाम देना है उसका क्लोजर। समझ में आया सबको? यस। पर अभी अपन सिर्फ सब्जेक्ट रिलेटेड बात करेंगे। Yes, okay, all set. चलो मैं आपको 10 मिनट में पूरा स्ट्रैटेजिक कंट्रोल समझाऊंगी और ये आपको एकदम दिमाग में बैठ जाएगा, but I need your full attention and focus. कोई बकबक नहीं, कोई चिक चिक नहीं। अगर आप बात करते हो तो आप तीन लोगों के आपस में जो तीन लोग हैं उनको भी आप परेशान करते हो, ठीक है? यस रिद्धि, मैं तो ऐसी, रिद्धि समझ में आया? चलो कंट्रोल, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल पे आते हैं। चलो स्ट्रैटेजिक कंट्रोल का बेसिकली मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनना। स्ट्रैटेजिक कंट्रोल का मतलब होता है जब इंप्लीमेंटेशन चल रहा है आप उसी समय इवैल्यूएट कर लो कि इंप्लीमेंटेशन फॉर्मुलेशन के हिसाब से चल रहा है ना। अगर आपको कुछ भी गड़बड़ लगती है तो आप कंट्रोल करने की कोशिश करो उस गड़बड़ को, और अगर गड़बड़ कंट्रोल नहीं हो रही है तो या तो स्ट्रैटेजी में छोटे मोटे टैक्टिकल एडजस्टमेंट्स कर दो, छोटे मोटे एडजस्टमेंट्स कर दो, या फिर पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी बदल दो, which is known as strategy reorientation. वापस एक बार, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल मतलब जब इंप्लीमेंटेशन चल रहा है ना उसी दौरान, while implementation is going on, you evaluate the entire strategy, you evaluate the entire strategy and you see कि हम सब गोल्स अचीव कर पा रहे हैं, फॉर्मुलेशन जो हमने किया है वैसा अचीव कर पा रहे हैं, और अगर नहीं कर पा रहे हैं तो हम उसको कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, नहीं हो रहा है तो हम या तो छोटे मोटे एडजस्टमेंट्स करेंगे, चेंजेस करेंगे, जिसको हम बोलते हैं टैक्टिकल एडजस्टमेंट्स, ठीक है, या फिर हम क्या करेंगे, strategic reorientation, which basically means changing the entire strategy. समझ में आया क्या सबको? इसमें कोई डाउट है? This is strategic control. अब स्ट्रैटेजिक कंट्रोल का ऑर्गेनाइजेशन में तीन रोल्स हैं, मतलब तीन जगह ये हमें फायदा दिलाता है। First is measurement of organisational progress. Measurement of organisational progress का मतलब क्या, हम ऑर्गेनाइजेशन की प्रोग्रेस को मेजर कर पाते हैं कि हमने क्या स्टैंडर्ड सेट किया था, हम कितना अचीव कर पाए, हमने क्या सेट किया था हम कितना अचीव कर पाए, हमने क्या सेट किया था हम कितना अचीव कर पाए। Now that is measurement of organisational progress. समझ में आया सबको? कंट्रोल का पहला फायदा। कंट्रोल का दूसरा फायदा, of course this is the feedback of future action. हमें एक फीडबैक मिल रहा है कि हमें आगे एक्शंस क्या लेने हैं। और तीसरा, जो भी परफॉर्मेंस आपको मिलेगी आप उसके बेसिस पे रिवॉर्ड्स दे सकते हो। जो भी परफॉर्मेंस आपको मिलेगी आप उसमें, उसके बेसिस पे क्या दे सकते हो, रिवॉर्ड्स दे सकते हो। तो तीन फायदे हैं हमें जो ऑर्गेनाइजेशन में मिलते हैं। पहला फायदा, ऑर्गेनाइजेशन में हम मेजरमेंट कर सकते हैं कि क्या प्रोग्रेस है, ओवरऑल क्या प्रोग्रेस है, फर्स्ट। दूसरा, फीडबैक मिलता है फ्यूचर के प्लान्स के लिए। और तीसरा, हम परफॉर्मेंस और रिवॉर्ड्स को लिंक कर सकते हैं कि भाई ऐसी परफॉर्मेंस थी तो आपको ये रिवॉर्ड मिलेगा, ऐसी परफॉर्मेंस थी प्रमोशन मिलेगा, ऐसी परफॉर्मेंस थी डिमोशन मिलेगा, ट्रांसफर मिलेगा। तो तीन फायदे हमें कंट्रोल से मिलते हैं। ये टॉपिक क्लियर है? कंट्रोल की डेफिनेशन क्लियर है? बढ़े आगे। अब role of organisational system and strategic control, सब ध्यान से देखेंगे स्क्रीन पर, ऑनलाइन लाइव वाली जनता सब स्क्रीन पे देखेगी। फर्स्ट, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल को भी तो मदद चाहिए। स्ट्रैटेजिक कंट्रोल को अगर आपको अच्छे से करना है तो आपको उसमें भी तो मदद चाहिए। अब देखो क्या मदद आपको मिल सकती है, ध्यान से सुनना। Role of organisation system in strategic control, organisation control में कैसे मदद कर रहा है? हमने ऊपर तीन टॉपिक्स कौन से पढ़े? कंट्रोल हमारी कंपनी को कैसे मदद कर रहा है। अब हम क्या पढ़ रहे हैं? कंपनी कैसे और कंट्रोल को सपोर्ट करती है कि ठीक है कंट्रोल अच्छे से स्मूथली चले। पहला, इंफॉर्मेशन सिस्टम। देखो भाई, आप एमआईएस समझते हो? एमआईएस मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम एक ऐसा सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस जिससे मैनेजमेंट को कांस्टेंट इंफॉर्मेशन सप्लाई होती है। तो स्ट्रैटेजिक कंट्रोल जो भी मैनेज करेगा, एक स्ट्रैटेजिक लीडर होगा। हमने स्ट्रैटेजी को पहले एक लीडर तो दे ही दिया है, ठीक है। तो जो भी स्ट्रैटेजिक लीडर होगा वो एमआईएस के थ्रू, इंफॉर्मेशन कंपनी का जो इंफॉर्मेशन सिस्टम है उसके थ्रू इंफॉर्मेशन लेते जाएगा। कौन सा एम्प्लॉय कैसा काम कर रहा है, कौन से एम्प्लॉय को, let's say एक एम्प्लॉय उसको 100 यूनिट बनाने के लिए दी, उसने 80 यूनिट ही बनाई, ये सब एमआईएस पर अपलोडेड है। तो स्ट्रैटेजिक लीडर ने एमआईएस से, मतलब इंफॉर्मेशन सिस्टम से डेटा निकाल लिया ना, तो कंट्रोलिंग आसान हो गई। तो इंफॉर्मेशन सिस्टम जो होता है कंपनी का, उससे मैन, अ, अ, स्ट्रैटेजिक लीडर को कंट्रोलिंग में फायदा मिलता है। समझ में आया सबको? वापस एक बार, जो भी कंपनी का इंफॉर्मेशन सिस्टम है जहां पर आपको पूरा डेटा मिलेगा, वो स्ट्रैटेजिक कंट्रोल करने में मदद करता है।
एक बार, अरे थोड़ा सा लिटिल बिट सुनो, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल को भी तो मदद चाहिए, है ना, राइट। अब स्ट्रैटेजिक कंट्रोल को मदद पहली सिस्टम कौन देगा? इंफॉर्मेशन सिस्टम, क्योंकि कंट्रोल को इंफॉर्मेशन चाहिए, कहां से लेगा? इंफॉर्मेशन सिस्टम से। पहला क्लियर है? यस। कौन लेगा ये इंफॉर्मेशन? स्ट्रैटेजिक लीडर लेगा ना, क्योंकि वही तो क्या कर रहा है, कंट्रोल। तो पहली मदद जो स्ट्रैटेजिक कंट्रोल लेता है वो लेता है इंफॉर्मेशन सिस्टम से टू कलेक्ट द डेटा। ये क्लियर है? दूसरा प्लानिंग सिस्टम, ठीक है। सो ध्यान से सुनना, जब तक कोई प्लान नहीं है क्या कोई कंट्रोल हो सकता है? नहीं। तो स्ट्रैटेजिक कंट्रोल को मदद किससे मिलती है? प्लानिंग सिस्टम से। अगर कोई प्लान नहीं है तो आप इवैल्यूएट किसको करोगे, और इवैल्यूएट नहीं कर पा रहे हो तो कंट्रोल किस चीज को करोगे? मैं बोल, मैंने एकदम से आके बोला, मैंने बोला श्रद्धा ने 80 यूनिट्स मैन्युफैक्चर करी, श्रद्धा ने 80 यूनिट्स मैन्युफैक्चर करी, तो एकदम ज्योति ने बोला हाँ 80 यूनिट्स, मैंने हाँ कम करी। तो ज्योति ने पूछा एक्चुअली स्टैंडर्ड क्या था, प्लान क्या था, मतलब प्लान नहीं पता। तो बोले फिर आप 80 यूनिट्स को कंपेयर किससे कर रहे हो? समझ में आया सबको? सो कंट्रोलिंग को दूसरी चीज चाहिए विच इज अ प्लान। तो कंट्रोलिंग को, स्ट्रेटेजिक कंट्रोल को दूसरा सपोर्ट किससे चाहिए? प्लानिंग सिस्टम से। समझ में आया सबको? यस। तीसरा डेवलपमेंट सिस्टम। देखो development system is concerned with developing employee to perform better in their existing position and likely future position they are expected to occupy. ठीक है। सो डेवलपमेंट सिस्टम क्या होता है? एक एम्प्लॉय कैसे डेवलप होता है एक कंपनी में कि वो अभी का काम भी अच्छा करे और फ्यूचर के काम भी अच्छा करे। Development, right, development. Now the point is कि अगर कंपनी में एक डेवलपमेंट सिस्टम है जो कि एम्प्लॉय की पर्सनालिटी को डेवलप करने में काम कर रहा है, जो कि एक्चुअली कौन करता है? HR department, training and development करता है ना। तो एचआर डिपार्टमेंट अगर कंपनी में है, वो ट्रेनिंग डेवलपमेंट एम्प्लॉय का कर रहा है, तो वो भी किसको मदद करेगा? स्ट्रैटेजिक कंट्रोलिंग में मदद करेगा। कैसे? एम्प्लॉय डेवलप होते जा रहा है, हम हाई स्टैंडर्ड सेट करेंगे। एम्प्लॉय डेवलप होते जा रहा है, हम कंट्रोलिंग थोड़ी स्ट्रिक्टली करेंगे। देखो स्ट्रैटेजिक कंट्रोल में भी हम कर वो ही रहे हैं, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस एक्चुअल परफॉर्मेंस दोनों में कंपेयर किया, निकाले डेविएशंस, हम कर वो ही रहे हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हमें इंफॉर्मेशन सिस्टम की जरूरत है so that we can collect information. दूसरा हमें एक प्लानिंग सिस्टम की जरूरत है जो कि एक्चुअली एक स्टैंडर्ड प्लान, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस बना कर दे। फिर हमें डेवलपमेंट सिस्टम की जरूरत है so that they keep developing employees and we we raise higher standards for people. समझ में आया सबको? यस। उसके बाद हमें ज़रूरत है अप्रेजल सिस्टम की। अगर एक ऑर्गेनाइजेशन में अप्रेजल सिस्टम ही नहीं हुआ, हम कोई इवैल्यूएशन ही नहीं हो रहा है, इवैल्यूएशन के बेसिस बेसिस पे कोई प्रमोशन ही नहीं हो रहा है, तो आप कैसे एक एम्प्लॉय को इवैल्यूएट करोगे?
आ रही बात समझ में? आप कैसे कंट्रोलिंग करोगे if there is no appraisal system जिसमें एम्प्लॉय को इवैल्यूएट ही नहीं किया जाता है। अरे कुछ स्कूल्स नहीं होते हैं जिसमें मार्क्स का सिस्टम नहीं होता, एग्जाम नहीं होती, होते हैं ना, ठीक है। तो आपको नहीं लगता यार फिर ये लोग हायर क्लास में कैसे जाते हैं? स्ट्रैटेजिक कंट्रोल भी ये बोल रहा है, जब तुम्हारे यहाँ पर एग्जाम नहीं हो रही है, अप्रेजल नहीं हो रहा है, तो हम कंट्रोलिंग कैसे करें, हम कैसे डिसीजन ले कि किसको रिवॉर्ड दें और किसको ना दें। समझ में आया सबको बहुत अच्छे से? यस। और मोटिवेशन सिस्टम, ठीक है, अगर कंपनी में एक अच्छा स्ट्रॉन्ग मोटिवेशन सिस्टम है, सुपीरियर कॉन्स्टेंटली एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करता है, तो लोग, तो कोई भी लीडर अच्छे से स्ट्रैटेजिकली कंट्रोल कर पाएगा, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस को एक्चुअल परफॉर्मेंस से कंपेयर करके करेक्टिव मेजर्स ले पाएगा। एम्प्लॉय अगर डिमोटिवेटेड है ना, तो करेक्टिव मेजर्स वापस से फेल हो जाएंगे, है ना। तुम समझो, तुमने कभी सोचा है कि एक्चुअल परफॉर्मेंस जब मेजर हो जाती है, डेविएशन हो जाती है, उसके बाद क्या करेक्टिव मेजर्स लेता है ना, control, strategic leader corrective measures लेता है। अब अगर एम्प्लॉय डिमोटिवेटेड ही है, एम्प्लॉय को कोई मोटिवेट नहीं कर रहा है, तो करेक्टिव मेजर्स लेने का कोई सेंस है क्या? नहीं। समझ में आया क्या सबको? सो देयर आर फाइव सिस्टम्स जो कि कंट्रोलिंग को सपोर्ट करते हैं। पांच सिस्टम कौन से? इंफॉर्मेशन सिस्टम, जो, जो इंफॉर्मेशन देते हैं स्ट्रेटेजिक कंट्रोल को, ठीक है। स्ट्रेटेजिक कंट्रोल कौन कर रहा है? स्ट्रेटेजिक लीडर। तो इंफॉर्मेशन किसको दी जा रही है? लीडर को, पहला। दूसरा प्लानिंग सिस्टम, एक प्लान बना के दिया स्ट्रेटेजिक लीडर को, उससे उसने कंपेयर कर लिया एक्चुअल परफॉर्मेंस से। डेवलपमेंट सिस्टम, एम्प्लॉय डेवलप होता जा रहा है धीरे धीरे, उसकी ट्रेनिंग डेवलपमेंट पे काम हो रहा है, इसलिए हम स्टैंडर्ड, बेटर स्टैंडर्ड सेट कर पा रहे हैं, स्ट्रेटेजिक कंट्रोल को सपोर्ट मिल रहा है। उसके बाद अप्रेजल सिस्टम, एम्प्लॉय को हम इवैल्यूएट कर रहे हैं तो वो बेटर परफॉर्म कर रहा है और इवेंचुअली हम उसको रिवॉर्ड्स दे पा रहे हैं, तो स्ट्रेटेजिक कंट्रोल को सपोर्ट मिल रहा है। और आखिरी, एम्प्लॉय को मोटिवेट किया जा रहा है if he is not performing well, so that अगर हम करेक्टिव मेजर्स ले भी तो बाद में वो बेटर परफॉर्म करेगा, क्योंकि now he has been motivated. पांच सिस्टम क्लियर है? इंफॉर्मेशन, प्लानिंग, डेवलपमेंट, अप्रेजल और मोटिवेशन। अकेले समझ में आया आपको? यस, पांचों सिस्टम्स क्लियर है अच्छी तरीके से। ऑनलाइन लाइव, ऐसा कौन सा सिस्टम है, ऐसा कौन सा स्कूल है जिसमें एग्जाम नहीं? अरे बहुत, आजकल तो बहुत हो गए। चलो भाई कंट्रोल टेक्निक्स पे आएंगे, फटाफट से आ जाओ। पानी पीना है? ये क्या गलत, एकदम गलत हरकतें कर रही है लड़की, ये ऐसे ऐसे कर रही है, ऐसे ऐसे, तो क्या करूं मैं? चलो, अरे और भी तो चाय की दुकान है, दवे का बंद हो, अभी बंद हो गया होगा, सात बज गया, सात बजे तो बंद हो जाता है।
साढ़े सात तक रहता है। शर्म नहीं आ रही है, भगवान से डरो। चलो ठीक है, सेवन फिफ्टीन शार्प, दौड़ के जाओ, भाग के आओ। सेवन फिफ्टीन तक ब्रेक है guys, seven fifteen sharp I will start the.
Hello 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 hello, मेरे को मैम नहीं दिख रही या मैम आई नहीं? मैम आ गई अब, ठीक है। सो बेसिकली, ठीक है, सो बेसिकली ऑफ कोर्स जो भी आपका ओल्ड uh, सिलेबस का attempt है वो आपका दिसंबर तक तो ऑफिशियली अनाउंस्ड है that December is the last attempt, ठीक है। हाँ यही दिसंबर, जून एंड दिसंबर ना, नहीं नहीं एक नहीं नहीं June, June twenty four, June 24 and professional is December 24, right? June 24 is the last attempt officially which has been announced, ठीक है, ओल्ड सिलेबस का। अब पुरानी अगर हम हिस्ट्री उठा के देखें तो हमने देखा ही है कि icwai एक आध attempt तो एक्सटेंड कर देता है, ठीक है, तो हो सकता है एक्सटेंशन मिल जाए, बट, uh, हम उम्मीद नहीं रखते हैं, पहला। दूसरा, um, I will suggest, एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहती हूँ गाइस, ध्यान से सुनना, जून, जून 24 तक ही है, बट एक चीज़ जो मैं बोलना चाह रही हूँ सब लोग ध्यान से सुनना। In case you have already tried your hand and have already given your attempt, uh, in previous attempts, like December में ऑलरेडी दिसंबर 22 में दे चुके हो या जून 22 में दे चुके हो, जून 23 आपका ऑलरेडी दूसरा तीसरा attempt है, ठीक है, और अभी आप एक में अपेयर कर रहे हो या दो में अपेयर कर रहे हो, what ever it is, and आपको अगर लग रहा है कि बहुत ही बड़े मार्जिन से आपका नहीं निकल रहा है, एक क्या हुआ कि भाई 200 में से 180, 190 ऐसा कुछ आया है, एक ये हुआ कि मैम 40 में से भी नहीं, मतलब 40 भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। You understand, मैं किसी से कोई मार्क्स नहीं पूछ रही हूँ, आपको अपनी सिचुएशन पता है और आप लोग इतने मैच्योर हो चुके हो कि आप समझते हो कि आपकी क्या सिचुएशन है, ठीक है। पहला तो it would be better कि अगर जून में एक बार attempt exam आती है, आप लोग फर्स्ट ग्रुप का जैसा भी प्लान करने वाले हो, फर्स्ट ग्रुप अभी दोगे नहीं दोगे I don't know, but अगर जून में अगस्त में रिजल्ट आता है and in case you don't clear, it would be better to switch to new syllabus. क्या समझ में आया? अगर बहुत ही लंबे मार्जिन से आपकी चीजें नहीं निकल रही हैं, it has already been 2-3 attempts in old syllabus, लंबे मार्जिन से अटक रहे हो, तो it's better to switch to new syllabus. आप अभी इस समय, मैं ओल्ड सिलेबस वाली जनता से बात कर रही हूँ, ऑफकोर्स यहाँ पे सब ओल्ड सिलेबस वाले बैठे हैं, ठीक है, मैं, आप, आप अभी इस समय इतन, बहुत ज़्यादा इस स्ट्रेस में हो कि ओल्ड सिलेबस के attempt कम है, rather than exam, portion, revision, MCQs, this that, उसका स्ट्रेस कम है, इसका स्ट्रेस ज़्यादा है कि attempt कम बचे।
ठीक है। तो आप अगर एक प्लान बी लेके चलो दिमाग में कि अगस्त 25 को रिजल्ट आएगा, और अगर उस दिन आपको लगा कि यार नहीं हुआ, नहीं हुआ ना, कोई बात नहीं, न्यू में स्विच कर लेना, फिर तो बहुत attempt है ना, फिर आराम से करेंगे। और जब जिंदगी में ईज रहता है ना, कन्वीनियंस रहता है ना, तब ऐसी चीजें निकल जाती हैं, ठीक है। अभी जून 23 आप मानकर चलो, this is the last attempt of yours. जैसा मैंने आपको कल बोला था, ये आपका आखिरी attempt है आपके लिए, ठीक है। ये इस attempt पे आपका हक है, ये attempt आपसे कोई नहीं छीन सकता, ये मानकर चलो। समझ में आया सबको? फिर उसके बाद 25 अगस्त को अगर कुछ भी आता है, होता है, which is unacceptable to you, which has somehow been, you know, unfair to you, तो it's better switch कर लेना, ठीक है। पर अभी ये सब चीज़ें बात की बात है, फिलहाल इतना फाइट करो, इतना फाइट करो कि वो करने की नौबत ही ना आए, ठीक है। और ये चीज़ मैं हमेशा बोलती हूँ, आप रिजल्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से मत सोचो कि मेरा रिजल्ट क्या आएगा, मैं फेल हो गया तो। रिजल्ट तो 25 अगस्त को आएगा, पहले 10 दिन की लड़ाई लड़नी है। तो आप एग्जाम की तैयारी करो कि एग्जाम में मैं कैसे आंसर लिखूंगा, एग्जाम में मैं कैसे क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, मैं एग्जाम में कैसे काम रहूंगा, मैं एग्जाम में कैसे बेस्ट परफॉर्म करूंगा। रिजल्ट तो आपने पेपर सबमिट कर दिया, आपके हाथ से चीजें गई, फिर एग्जामिनर, फिर अपन 25 अगस्त को बात करेंगे, तब तक चिल करेंगे। आ रही बात समझ में? Make exam your goal, do not make result as your goal. पहला। दूसरा, इस attempt पर अपना एक मोहर लगा दो, ये मेरा attempt है and nobody can take this attempt away from me, ठीक है। यस, ठीक है। और पूरी जान लगाकर पढ़ो, अभी भी 10-20 दिन बाकी है, you can still redeem yourself, you can still study strategically, ठीक है। आराम करना बंद कर दो। मैं if you remember, आपको मैंने थोड़े दिन, आप लोगों को मैंने बताया था कि अपने को अभी इतना नहीं, रात रात भर नहीं जागना, अभी आराम करो। If you remember मैंने आप लोगों को बोला था, अब समय है आराम खत्म करने का, अब समय है एक्चुअली मेहनत करने का। एग्जाम के पहले I use to study for good 16 hours a day. सुबह 6 बजे से लेकर रात में बारह, साढ़े बारह बजे तक मैं कॉन्स्टेंटली पढ़ती थी, सिर्फ दो आधे आधे घंटे का ब्रेक लेती थी लंच का। समझ में आ रहा है सबको? इतना अगर आप करोगे आपका हो जाएगा। इसका देखो, ज्यादा घंटे पढ़ने का मतलब ये नहीं कि पढ़ाई हुई है, उतने घंटों में अगर आपने अच्छे से पढ़ा तो पढ़ाई हुई है। आ रही बात समझ में? यस, डन, बढ़े आगे। हम्म?
मैम, मतलब जून ट्वेंटी सेकंड ग्रुप अगर एक ग्रुप कोई भी क्लियर होता है।
जून 23 में कोई भी एक ग्रुप क्लियर होता है तो डिपेंड्स, मतलब इट्स इट ऑल डिपेंड्स कि आपको मार्क्स कैसे हैं, आपकी तैयारी कैसी थी। अगर आपको लगता है कि एक ग्रुप में जो भी क्लियर नहीं हुआ उसमें बहुत ही मिजरेबली फेल हो गई, ठीक है, इन केस, तो फिर you can think think over it. और अगर आपको लगता है बाउंड्री था, अगली बार करूँगी तो हो जाएगा, स्टिल हैव एन अटेम्प्ट, वैसा, ठीक है। जिसका एक ग्रुप क्लियर है आपके पास तो चॉइस ही नहीं है, देखो आपको यही करना है, आपको कोई कोई स्कोप नहीं है, अभी अभी कर लो, अभी हो जाएगा, ठीक है। Which chapters are most important in EBCL? Can you please tell me regarding EBC? अच्छा नहीं नहीं, वो लोग आपस में बात कर रहे हैं। Aaradhya Anil Jadhav ma'am in module two have already got exemption. अच्छा, जिसको एग्जाम्पशन आया उससे इंपॉर्टेंट पूछ रहे, उसको क्या पता रे, वो थोड़ा ना पेपर बना रही है। हर कोई अपने ऐसा नहीं होता है सर्वेश।
मैराथन खत्म हुआ फिर सेल्फ स्टडी स्टार्ट किया, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई उसको तो बोल रही थी नहीं बैठना है बैठना है बैठना है बैठना है।
देखो गाइस सुनो मेरी बात, दो तीन चीजें हैं जो आप लोगों को करनी ही चाहिए बिफोर पेपर्स। वन, जो मैं हमेशा बोलती हूँ, make questions a part of your syllabus, ठीक है। Make scanner a part of your syllabus. Scanner और पास्ट ईयर क्वेश्चन, स्कैनर नहीं खरीदना है, डजेंट मैटर, पुराने पेपर्स वेबसाइट पे अवेलेबल है, ठीक है। Make questions a part of your syllabus. One, पुराने पेपर्स में से करीब करीब नहीं तो पंद्रह से बीस परसेंट पेपर तो आता ही है, ठीक है। क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, नाम नंबर चेंज हो जाएगा बट क्वेश्चन रिपीट होगा, होता है, दिस इज द पैटर्न, अभी कुछ कर नहीं सकते, अच्छी बात है, ठीक है। तो make questions a part of your syllabus, one. Second, आपकी कॉपी के स्टार्टिंग के आठ दस पेजेस इतने स्ट्रांग होने चाहिए that it creates the impression, ठीक है। तीसरा, आप ध्यान रखो that you are aware of how to write an answer, ठीक है। आपने सब कुछ पढ़ लिया पर अगर आपको लिखना नहीं आ रहा है तो हालत खराब हो जाएगी। कुछ नहीं करना है, अभी भी अभी भी बहुत टाइम है, आप कुछ मत करो। जितने चैप्टर्स है ना, एमसी देखो, एमसीक्यू की तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, पर जो थ्योरी चैप्टर्स हैं, थ्योरी सब्जेक्ट्स हैं, उसमें हर चैप्टर का बस एक एक क्वेश्चन आंसर लिखो यार। एक एक क्वेश्चन लिखने में दस मिनट जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं जाएगा। उससे दो फायदे होंगे, दो फायदे होंगे। पहला फायदा, राइटिंग स्पीड बनेगी, ठीक है। दूसरा, आपको पता होगा कि आप आंसर को जज कैसे करते हो, आ रही बात समझ में, ठीक है। और तीसरा, इस सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन करना आना चाहिए चाहिए एग्जाम के पहले से।
ठीक है। तो इंटरप्रिटेशन स्किल्स इंप्रूव करने के लिए, राइटिंग स्पीड इंप्रूव करने के लिए, राइटिंग स्किल्स इंप्रूव करने के लिए आप अभी भी समय है, क्वेश्चन एक सब्जेक्ट, एक कोई भी चैप्टर फेमा कंप्लीट किया, फेमा का एक क्वेश्चन लिख लो, कंपटीशन एक्ट कंप्लीट किया, एक क्वेश्चन लिख लिया, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक क्वेश्चन लिख लिया। आ रही बात समझ में? यस, एक एक क्वेश्चन लिखना है बस, आठ से दस मिनट जाएगा, उससे कम। और आप, आप एक्चुअली रियलाइज करोगे कि धीरे धीरे और आपका राइटिंग का समय कम होते जा रहा है। समझ में आ रहा है सबको? यस, ठीक है। उसके बाद पढ़ते समय सारे डिस्ट्रैक्शंस को हटा दो। अभी भी डिस्ट्रैक्शंस हो रहे होते हैं और जो आपका बहुत ज़्यादा समय लेके जाते हैं। मैं खुद बोल रही हूँ यार, मेरे साथ होता है ऐसा, कितने बार होता है मैं फ़ोन में लगती हूँ, I just forget कि मेरा इस चीज़ का टाइम हो गया है। और अगर मेरे साथ हो रहा है तो तुम्हारे साथ और ज़्यादा हो रहा है। आ रही बात समझ में? It's better to just switch off the distraction. समझ में आ रही बात? अभी भी you still have time to save yourself. अभी हो गए, आज सब आखिरी है, कल लास्ट केस स्टडीज होगी, सब खत्म है, अब आपको कुछ नहीं करना है, फोन बंद करके रख दो, ठीक है? Okay, yes. And last, stop panicking. अभी इस समय डर लगना जायज है। एंड एक बात बोलूं, एग्जाम का जो डर होता है ना, वो सबको एक जैसा लगता है। जो डर तुमको लग रहा है ना, मुझे भी वही लग रहा था, और वही सेम डर बारहवीं के बच्चों को लगता है बोर्ड्स के पहले। जो एग्जाम का डर होता है वो एग्जैक्ट सेम होता है, बस लेवल्स बदलते जाते हैं, ठीक है। तो डर इस केस में सबको ही लगता है, रिजल्ट का भी टेंशन सबको ही आता है, ये बहुत नॉर्मल है, बहुत रेगुलर है, बहुत ऑर्डिनरी है। पर क्या आपके कंट्रोल में है? नहीं ना। तो डर के टाइम वेस्ट करना है या डर के पढ़ाई करनी है? डर के पढ़ाई करनी है। डर तो सबको ही लग रहा है, ठीक है, बस स्ट्रेस में समय बर्बाद मत करो। Yes, and keep drinking water, पानी पीते रहो, शांति मिलती है, दिमाग काम होता है, ठीक है। Yes, all right, all right, all right. Group two अटक रहा है, ग्रुप वन क्लियर है। अरे तुम लोगों का अगर ग्रुप वन निकल गया तो क्या है ग्रुप टू रे? Group one is a little difficult, group two निकल जाता है। आप लोग देखो, अब मुझे लगता है जिन बच्चों को ग्रुप वन में प्रॉब्लम आ रही है उसके दो रीजंस हो सकते हैं। वन, एमसीक्यू में आप बहुत तुक्के लगा रहे हो, ग्रुप टू की बात कर रही हूँ मैं, ग्रुप वन बोला क्या मैंने? ग्रुप टू, अगर ग्रुप टू में आप फेल हो रहे हो, ग्रुप वन निकल गया है, तो आपकी पढ़ाई तो क्वालिटेटिवली होती है, आपको पढ़ने की स्ट्रैटेजी में कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर ग्रुप वन क्लियर हो चुका है तो, because that trust me that is comparatively more difficult, it is, कोई कोई डाउट ही नहीं है उसमें। ग्रुप टू कंपेरेटिवली आसान है, ठीक है, and I am not saying saying कि भाई प्रैक्टिकल है आसान है, नहीं, एमसीक्यू है दो पेपर जिसमें से काफी कुछ थ्योरी आता है, ठीक है, यस, तो जिसका प्रैक्टिकल स्ट्रांग है उसके लिए भी बढ़िया है, जिसका थ्योरी स्ट्रांग है उसके लिए भी बढ़िया है वो, ठीक है। तो अगर आपका ग्रुप वन क्लियर हो चुका है तो समझो आपकी स्ट्रैटेजी तो सही है, स्ट्रैटेजी तो सही है, बस आप एमसीक्यू में बहुत तुक्के लगा रहे हो अगर आपका ग्रुप टू में फेल हो रहे हो तो, ठीक है। तुक्के लगाना बंद कर दो, थोड़ा सा धीरे धीरे। जनरली क्या होता है ना, कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख के हमारे अंदर एक एड्रेनालिन रश आता है, और क्या क्वेश्चन है, क्या फट फट मार्क करो और निकल गए। इतना एक्साइटमेंट नहीं दिखाना है, एकदम कामली क्वेश्चन को सॉल्व करो, ऐसे सॉल्व करो जैसे आपको वो आता ही नहीं था और आपको एक प्रॉब्लम को बैठ के सॉल्व करना है, ऐसे हर क्वेश्चन को सॉल्व करो। और अपने मार्क किए करने से पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ो, री रीड करके ही ऑप्शन मार्क करो, पहला। और दूसरा जो प्रॉब्लम आता है वो आता है ईबीसीएल में। ईबीसीएल में बीस बाईस एक्ट है कुछ, है ना, इतने सारे एक्ट, चौबीस एक्ट्स है, इतने सारे एक्ट्स करने में प्रॉब्लम आती है, मैं समझ सकती हूँ, but it is still easy, क्योंकि कंपनी लॉ या जेआईजीएल जैसे सब्जेक्ट में आपको बहुत सारी चीज़ें एक साथ ही पढ़नी है। एटलीस्ट आप इसमें एक्ट के हिसाब से डिवाइड कर सकते हो। कुछ चौबीस एक्ट में से कुछ बारह तेरह एक्ट ऐसे चूज करो जो एकदम बेस्ट कर लो, अपने स्ट्रेंथ बना लो उनको अपनी, कि इसमें से कुछ भी आ गया ना तो मैं वो कर लूंगी। अगर उन बारह एक्ट में देखो चौबीस है, बारह एक्ट होता है फिफ्टी परसेंट, अगर फिफ्टी नहीं उसमें से फोर्टी परसेंट पेपर आया, थर्टी फाइव परसेंट पेपर आया, तो आपको थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स के आसपास तो करीब करीब मिल जाएंगे। थर्टी फाइव परसेंट में से आपको पच्चीस परसेंट तो मिल ही जाएंगे, ठीक है, आपके पच्चीस मार्क्स शॉर्ट हो गए, ठीक है। अब अपने को स्ट्रगल करना है बाकी चालीस मार्क पे, राइट। तो चालीस मार्क्स जो आपके बचे हुए हैं उसमें आप, उसके लिए आप जो बचा हुआ पेपर है, ठीक है, जिसमें जो आया है करीब करीब सिक्सटी फाइव परसेंट का, उसमें से आपको चालीस लाना है। सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स या सिक्सटी फाइव मार्क्स के पेपर में से आपको चालीस लाने हैं जो आपने थोड़ा ठीक ठाक किया है, और जो आपने बहुत अच्छे से किया है जिसका पैंतीस मार्क का पेपर आया है उसमें से पच्चीस लाने हैं। आ रही है बात समझ में? ठीक है, स्ट्रैटेजिकली पढ़ो, जो आता है उसको और अच्छे से करके जाओ, इसमें से कुछ भी आ गया ना मैं करके आऊंगी। आई रिमेम्बर मेरा सिक्योरिटीज लॉ का पेपर छूट गया था, ठीक है। कितने मार्क्स का मैंने कितने मार्क का अटेम्प्ट किया था? 78 मार्क्स का। पर मैं श्योर थी कि 78 में जितने मार्क का अटेम्प्ट किया ना, वो मैंने इतना अच्छे से लिखा है और इतना अच्छे से करके आई हूँ कि उसमें से बहुत ज्यादा मार्क्स नहीं कट, कट, कट हो सकते हैं। And I got exemption. 78 marks का अटेम्प्ट करके आई थी मैं, तुम समझ रहे हो? तो जो करो उसको इतनी शिद्दत से करो, जो एक्ट उठा रहे हो, competition, consumer protection, money, money laundering, जो भी है, ऐसे उठाओ कि उसमें से कुछ भी आ जाए और उसमें से कोई भी क्वेश्चन आ जाए, आई कैन सॉल्व इट। समझ में आया सबको? सब करने के चक्कर में हम काम खराब कर देते हैं, ठीक है। यस, ये स्ट्रैटेजी मॉड्यूल 2 में आपको अपनानी है, ठीक है। First, do not solve, do not try to solve all the MCQs with that excitement. अपने एड्रेनलिन को थोड़ा सा काम डाउन करो, ठीक है। यस, सबको एक्साइटमेंट होती है क्वेश्चन देख के, मुझे भी होती है, बट मैं तो नहीं दे रही हूँ पेपर, आप दे रहे हो, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, कामली एमसीक्यू सॉल्व करने, तुक्के नहीं लगाने। लगभग लगभग अप्रोक्सीमेशन पे आपको तुक्के नहीं लगाने, उसके कारण एमसीक्यू में फेल होते हैं, और कोई रीजन ही नहीं है, और कोई रीजन नहीं है, ठीक है। पहला। और दूसरा, ईबीसीएल सिक्योरिटीज में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं समझती हूँ। ईबीसीएल का प्रॉब्लम है, ईबीसीएल में आपको कुछ एक्ट्स को बहुत स्ट्रॉन्ग करना है, मेक देम योर स्ट्रेंथ, कि इसमें से कुछ भी पूछ ले मुझे आता है, बस खत्म, ठीक है। चलो बढ़े आगे। ऑल राइट, चलो इनके आपस में बात चल रही है। ओ तो सिंगल ग्रुप दे रहा है तो दो ग्रुप दे रहा है, आपस में बातें हो रही है। चलो भाई, ए ना लाइक अनुराग, शुरू करें स्ट्रैटेजिक कंट्रोल टेक्निक्स। यस, चलो भाई, सबसे पहली टेक्निक, सबसे पहले प्रीमाइस कंट्रोल। अब ध्यान से सुनना, next 10 minutes and you will be done with strategic controls, ठीक है। ध्यान से सुनना, प्रीमाइस कंट्रोल, प्रीमाइस मतलब अजम्पशंस, प्रीमाइस मतलब अजम्पशंस। अजम्पशंस हम बहुत बार प्लानिंग के दौरान बनाते हैं, स्ट्रेटजी फॉर्मुलेशन। देखो दो स्टेजेस होते हैं, फॉर्मुलेशन, इंप्लीमेंटेशन, है ना, दो स्टेजेस होते हैं। बहुत बार फॉर्मुलेशन के दौरान हम कुछ प्रीमाइसेस बनाते हैं, कुछ अजम्पशंस रखते हैं कि यार टेक्नोलॉजी तो सेम ही चलेगी, लॉ नहीं बदलेगा, गवर्नमेंट नहीं बदलेगा, समथिंग लाइक दैट। एंड बाद में इंप्लीमेंटेशन के दौरान वो प्रीमाइसेस पलट जाते हैं, फेल हो जाते हैं, राइट। तो ऐसे केस में आप कौन सा कंट्रोल अडॉप्ट करोगे? Premise control. What is premise control? There are certain assumptions that you have made during formulation and then, uh, those assumptions have failed during implementation. Then what type, what type of control will you ado-, adopt? Premise control. Now इसमें आपको तीन चीजें करनी है। पहले तो ढूंढो की प्रीमाइसेस क्या है। की प्रीमाइसेस मतलब इंपॉर्टेंट असम्पशंस कौन से हैं, मेन अजम्पशंस कौन से हैं, ठीक है। उसके बाद उससे जुड़े हुए लोगों को ढूंढो कि उससे जुड़े हुए आपको इंफॉर्मेशन कौन देगा, और पीपल को अगर हमने ढूंढ लिया, अब ढूंढो ऐसे कौन से ट्रिगर पॉइंट्स थे जिसके कारण वो प्रीमाइस फेल हो गए। तीन चीजें, की प्रीमाइसेस क्या थे फर्स्ट, दूसरा ऐसे कौन से लोग हैं जो आपको उन प्रीमाइसेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, और तीसरा ऐसे कौन से ट्रिगरिंग पॉइंट्स थे, टर्निंग पॉइंट्स थे जिसके कारण वो प्रीमाइस फेल हो गए। समझ में आया सबको? अंदाजा जो लगाया आपने, कुछ तो ऐसा ट्रिगरिंग पॉइंट होगा ना जिसके कारण आपका अंदाजा फेल हो गया। क्या बोलते हैं, फेल हो गया बोलते हैं ना, है ना, वो अंदाजा फेल ही हो गया, फेल हो गया। तो ऐसे केस में हम क्या बोलेंगे, premise control. We made some premises, premises during formulation, now those premises during implementation have failed. उसको फेल होने के रीजंस क्या है, क्योंकि जो फॉर्मुलेट करते हैं वो अलग बंदे होते हैं, जो इंप्लीमेंट करते हैं वो अलग लोग होते हैं। मैंने इंट्रोडक्शन में ही बताया था। आ रही बात समझ में? यस। अब ऐसे केस में प्रीमाइस वो फेल हो गए, तीन चीजें करोगे, की प्रीमाइस ढूंढोगे, उससे जुड़े हुए लोग ढूंढोगे जो आपको इन्फॉर्मेशन देंगे, और उसके ट्रिगरिंग पॉइंट्स ढूंढोगे। क्लियर है प्रीमाइस कंट्रोल? बढ़े आगे Saurabh. Strategic momentum control. Strategic momentum control basically क्या होता है, मोमेंटम, पेस, नॉर्मल। ऐसे केस में अगर कोई कंपनी है जो बहुत ही एक स्टेबल एनवायरनमेंट में काम कर रही है, कैसे एनवायरनमेंट में? स्टेबल एनवायरनमेंट में। कैसे एनवायरनमेंट में? स्टेबल, रिलेटिवली स्टेबल। तो अगर कोई स्टेबल एनवायरनमेंट में काम कर रही है, उसके जो अजम्पशंस है वो भी लंबे टाइम तक वैलिड है, पर फिर भी छोटे मोटे चेंजेस अगर हो गए हैं एनवायरनमेंट में, तो आप ज्यादा पैनिक नहीं करोगे, मोमेंटम कंट्रोल करोगे। Momentum control is a very cheap, simple, economical control, क्योंकि एनवायरनमेंट स्टेबल है, आपके प्रीमाइसेस भी वैलिड है एक लंबे समय तक, आपके प्रीमाइसेस भी सही चल रहे हैं, अंदाजा जो लगाया था वो भी पलटे नहीं है, पर छोटे मोटे एनवायरनमेंट में चेंजेस आ गए, उसको कंट्रोल करना है। क्लियर है? तो कौन सा करेंगे? Strategic momentum control. समझ में आया क्या? बहुत अच्छे से। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको तीन चीजें करनी है। सबसे पहले आपको सेंटर्स खोलने हैं, जिसको हम बोलते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी कंट्रोल सेंटर्स। सेंटर्स को नहीं, डिपार्टमेंट है। चार डिपार्टमेंट खोलने हैं, कौन कौन से? सबसे पहले रेवेन्यू, पैसा आया, पैसे के बाद एक्सपेंस निकाला, उसका प्रॉफिट निकाला और उसको इन्वेस्ट कर दिया। पैसा आया, एक्सपेंस कट किया, प्रॉफिट निकाला, इन्वेस्ट कर दिया। रेवेन्यू आया, एक्सपेंस कट किया, प्रॉफिट निकाला, इन्वेस्ट कर दिया। ये चार डिपार्टमेंट आप खोलोगे, इसको हम बोलेंगे रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स।
पहला। दूसरा, अब आप कंपनी के कुछ अंडरलाइंग सक्सेस फैक्टर्स देखो, देखोगे जिसपे कंपनी भयंकर ही मतलब मचा रही है, ठीक है, राइट। बेसिकली ऐसे फैक्टर्स जो कंपनी की स्ट्रेंथ्स है, अंडरलाइंग सक्सेस फैक्टर्स, वो हमने ढूंढ लिए, स्ट्रेंथ ढूंढ ली, ठीक है। अब स्ट्रेंथ ढूंढ ली, सेंटर्स मतलब डिपार्टमेंट भी बना लिए, रेवेन्यू, प्रॉफिट, एक्सपेंस और इन्वेस्टमेंट के। अब हम कुछ ऐसी जेनेरिक स्ट्रैटेजी ढूंढेंगे जो ओवरऑल हमारे ही मार्केट में सक्सेसफुली चल रही है। तो जेनरिक स्ट्रैटेजी अडॉप्ट करेंगे, हमारी स्ट्रेंथ को यूटिलाइज करेंगे और रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स में रेवेन्यू लाकर प्रॉफिट से इन्वेस्टमेंट करते जाएँगे। समझ में आया सबको? ठीक है। तो तीन चीजें करोगे मोमेंटम कंट्रोल में। पहली बात तो मोमेंटम कंट्रोल कब होता है, कब यूज होता है? एनवायरनमेंट कैसा है? स्टेबल। एनवायरनमेंट कैसा है? स्टेबल। आपके अजम्पशंस लॉन्ग टर्म में वैलिड है, कोई ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, छोटे मोटे चेंजेस है, तो हम जो कंट्रोल है वो भी छोटा मोटा करेंगे। अखिले अखिलेश, ठीक है। सबसे पहला रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स बना लिए, रेवेन्यू, एक्सपेंस, प्रॉफिट और इन्वेस्टमेंट, चार सेंटर्स बना लिए हमने। हमारे अंडरलाइंग सक्सेस फैक्टर्स ढूंढ लिए, हमारी स्ट्रेंथ क्या है और हमारे मार्केट में जो जेनरिक स्ट्रेटजी बेस्ट है उसको फॉलो कर ली। समझ में आया? यस, बढ़े आगे। अब आता है strategic leap control. Strategic leap control कब यूज होता है? जब बहुत ही टर्ब्यूलेंट अनस्टेबल एनवायरनमेंट में कंपनी काम कर रही है। किसमें? टर्बुलेंट अनस्टेबल एनवायरनमेंट में। कंपनी का एनवायरनमेंट ही एकदम अनस्टेबल है, तो ऐसे में हम कौन सा यूज करेंगे टेक्निक? Strategic leap control. समझ में आया सबको? यस। अब स्ट्रैटेजिक लीप कंट्रोल में आपको कोप अप करना पड़ेगा आपके करंट एनवायरनमेंट से, क्योंकि एनवायरनमेंट बहुत टर्बुलेंट है। तो आप इसमें क्या करोगे? तीन चीजें करोगे, strategic issue management, strategic field analysis and systems modelling. ठीक है, देखो गुस्सा नहीं, ठीक है। इश्यू मैनेजमेंट में आपको क्या करना है, आपको ढूंढने हमारी स्ट्रैटेजिक इश्यूज क्या है, हमारे स्ट्रैटेजी में क्या इश्यूज हैं। देखो एनवायरनमेंट तो अनस्टेबल है, ठीक है, पर अभी भी हम हमारी स्ट्रैटेजी से उस अनस्टेबल एनवायरनमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो फर्स्ट वील फाइंड हमारी स्ट्रैटेजी में इश्यूज क्या है, प्रॉब्लम्स क्या है, उसको आइडेंटिफाई किया और उसका इम्पैक्ट देखा हमारे एनवायरनमेंट पर, that how is our strategy affecting our business environment. समझ में आया सबको? ठीक है, तो हमने क्या कर लिया, स्ट्रैटेजिक इश्यूज आइडेंटिफाई कर लिए और उसका इम्पैक्ट को कम करने की कोशिश करी। समझ में आया सबको? यस। दूसरा, अब हम करेंगे फील्ड एनालिसिस। फील्ड एनालिसिस में बेसिकली क्या करते हैं, हम डिसाइड करते हैं कि हमारे जो चेंजिंग एनवायरनमेंट है उसमें हमें अपने अंदर की स्ट्रेंथ, सिनर्जी इकट्ठी करके उसको फेस करना है। हमारे एनवायरनमेंट में चेंजेस हैं, एनवायरनमेंट कैसा है? अनस्टेबल, टर्बुलेंट। तो हम क्या करेंगे, हम सारी हमारी स्ट्रेंथ, जितनी पॉसिबल स्ट्रेंथ है उसको इकट्ठी कर लेंगे एंड then हम पूरा पैसा या पूरी एनर्जी उस एनवायरनमेंट को फेस करने में लगा देंगे। तो पहले तो हमने स्ट्रैटेजी में इश्यूज ढूंढ लिए और उस इश्यू से एनवायरनमेंट को फेस कर लिया, ठीक है। दूसरा, हमने सारी हमारी स्ट्रेंथ इकट्ठी कर ली और उसके बेसिस पे हमने एनवायरनमेंट को फेस कर लिया। और तीसरा तरीका है कि हम पहले से ही उस एनवायरनमेंट चेंज के लिए तैयार रहे। If you remember, if you remember, हम लोगों ने फायर की मॉक ड्रिल के बारे में डिस्कस किया था। मैं एक बार वापस बताती हूँ। हम लोगों ने यहाँ पे फायर एक्सटिंग्विशर लगा रखा है। मैंने आप लोगों को ट्रेन कर दिया है कि इनकेस कोई आग लगती है, और रियल वाली, अपनी वाली नहीं, रियल वाली जो आग लगती है उस केस में आपको क्या करना है, आपको कैसे भागना है, कैसे एक्सटिंग्विशर यूज करना है, ये सारी चीजें मैंने पहले ट्रेन कर दी। और फिर मैंने एक फेक फायर अलार्म बजाया और आपको मैंने चेक किया कि now how are you behaving, so that जब रियल में आग लगेगी तो आप कैसे बिहेव करोगे। उसको हम बोलते हैं सिस्टम्स मॉडलिंग। समझ में आया सबको? यस, ठीक है। मॉक ड्रिल CSEET में होता है ना मॉक टेस्ट, ठीक है, जो मेन टेस्ट जो होती है वैसी ही मॉक टेस्ट हो जाती है। ये जनरली डिफेंस में भी कि भाई कोई अटैक प्लान कर रहे होते हैं उसके पहले एक बार मॉक ड्रिल कर लेते हैं। समझ में आया कि सबको? यस, ठीक है। तो उसको हम क्या बोलते हैं? सिस्टम्स मॉडलिंग, बिकॉज हमारा एनवायरनमेंट ही बहुत अनस्टेबल है, हमको ये करना पड़ेगा। तो तीन चीजें करेंगे, strategic issue management, field analysis या फील्ड एनालिसिस, एंड लास्ट में मॉडलिंग, सिस्टम्स मॉडलिंग। समझ में आया सबको? पहला हमने पढ़ा प्रीमाइस कंट्रोल, फिर हमने पढ़ा momentum control and strategic leap control. समझ में आया सबको? मोमेंटम कंट्रोल कौन से एनवायरनमेंट में? स्टेबल एनवायरनमेंट में, और लीप कंट्रोल अनस्टेबल एनवायरनमेंट में। जब स्टेबल uh, एनवायरनमेंट होता है तो हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स खोलते हैं, सक्सेस फैक्टर्स ढूंढते हैं और जेनरिक स्ट्रैटेजीज अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन जब एनवायरनमेंट अनस्टेबल होता है तो फिर ऐसे केस में हम पहले इशू मैनेजमेंट करेंगे, फाइल एनालिसिस करेंगे और सिस्टम मॉडलिंग करेंगे। समझ में आया सबको? Yes, done. अब होता है इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल। इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल का मतलब क्या? ऐसे कुछ इवेंट्स हमारे सामने हो, सामने आके अनफोल्ड हो गए जिनके बारे में हमने कभी सोचा ही नहीं था। एक तो होते हैं प्रीमाइसेस जिनके बारे में हमने सोचा पर हमने उसका कुछ एक अंदाजा लगा लिया कि ये तो ऐसे ही रहेगा।
ठीक है। We thought about it but then we made some assumption about it and it failed, तो प्रीमाइस कंट्रोल। लेकिन कुछ चीजें ऐसी होती है जिसके बारे में हमने तो कभी सोचा ही नहीं था कि और ऐसा भी हो सकता है। जैसे Covid, if a company would have planned something about year 2020, अब कुछ कोविड आ गया तो ऐसे इवेंट्स आ गए ना जो एकदम अनफोल्ड हो गए। समझ में आया सबको? यस। सो अगर कुछ ऐसे इवेंट्स अनफोल्ड हो जाते हैं और आपकी स्ट्रेटजी फेल होने की कगार पर आती है तो कंट्रोल तो करना पड़ेगा। अब आप कैसे करोगे? आप स्ट्रैटेजी थ्रस्ट मॉनिटर करोगे। बेसिकली आप पूरी स्ट्रैटेजी को छोटे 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 डिपार्टमेंट में डिवाइड कर दोगे। डिपार्टमेंट ऐसे छोटे छोटे प्लान्स में डिवाइड कर दोगे। समझ में आया सबको? बड़ी सी स्ट्रैटेजी को छोटे छोटे प्लान्स में आपने डिवाइड कर दिया, उन प्लान्स को हम क्या बोलते हैं? थ्रस्ट। ठीक है, राइट। और अब एक थ्रस्ट दू-, दूसरे थ्रस्ट के लिए बेस बनेगा, दूसरा थ्रस्ट तीसरे थ्रस्ट के लिए बेस बनेगा, तीसरा थ्रस्ट चौथे थ्रस्ट के लिए बेस बनेगा। टंग ट्विस्टर हो गया। समझ में आया सबको? बेसिकली हम एक सारे थ्रस्ट में लिंक क्रिएट कर देंगे। ठीक है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, चौथे के बाद पांचवा। तो ऐसा हम थ्रस्ट को छोटे छोटे पार्ट्स में करेंगे। समझ में आया सबको? जैसे मेरे पास श्रद्धा है, श्रद्धा वाला मैम ईबीसीएल नहीं हो रहा, मैं एक काम कर, आज सिर्फ कंपटीशन एक्ट पढ़, कंपटीशन एक्ट जैसे ही खत्म हुए मेरे पास आ जाना। फिर वो आई, मैंने बोला एक काम कर, अब कंज्यूमर प्रोटेक्शन कर, कंज्यूमर, कंज्यूमर प्रोटेक्शन जैसे खत्म हुआ मेरे, मेरे पास आई, मतलब अब एक काम कर मनी लॉन्ड्रिंग कर। तो बड़े से चा-, सब्जेक्ट को छोटे छोटे थ्रस्ट में डिवाइड कर दिया, प्रॉब्लम बिकम्स इजी। बहुत बार हम छोटी सी प्रॉब्लम को एकदम बड़ा पिक्चर बना के देखते हैं, बहुत बड़ा कर देते हैं, जबकि प्रॉब्लम छोटा ही होता है, बस वो हमें हमारी लाइफ में बड़ा लग रहा है। आ रही बात समझ में? अब अगर कंपनी के साथ ऐसा कुछ हो गया तो कंपनी को बड़ी सी प्रॉब्लम को छोटे-छोटे थ्रस्ट में डिवाइड करना है और उसको मॉनिटर करना है, पहला। दूसरा, माइलस्टोन रिव्यू। माइलस्टोन रिव्यू में हम क्या करेंगे, हम, हम सिर्फ जो मेजर क्रूशियल इवेंट्स है, जहां पर रिसोर्स एलोकेशन में प्रॉब्लम आ रही है, जहां पर बहुत ज्यादा टाइम और कॉस्ट लग रहा है, उसके बेसिस पे जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स है ना, हम सिर्फ अब उस पे फोकस करेंगे। बेसिकली सीपीएम में अपन ने क्रिटिकल फैक्टर्स नहीं पढ़े थे, वही। सो माइलस्टोन रिव्यू का मतलब क्या, जो भी आपके क्रिटिकल इश्यूज हैं, जिसमें रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा इन्वेस्टेड हैं, जिसमें टाइम और कॉस्ट के बेसिस पे आपको लगता है कि इस पे सबसे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, आप अब सिर्फ उस पे करोगे। समझ में आया? देखो, some events have unfolded randomly, Covid आ गया, हाँ, रैंडम अनफोल्डिंग ऑफ इवेंट्स हो चुका है। अब क्या करें, हाथ पे हाथ रख के तो नहीं बैठ सकते, तो पहले तो हमने बड़ी सी प्रॉब्लम को छोटे छोटे थ्रस्ट में डिवाइड कर दिया। उसके बाद थ्रस्ट में डिवाइड करने के बाद हमें पता चला कि ये मेजर प्रॉब्लम है जिसको हमें फेस करना चाहिए, या ये बड़ा प्रॉब्लम है जिसको हमें सॉल्व करना चाहिए, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा रिसोर्स एलोकेटेड है, सबसे ज्यादा पैसा इसमें डला हुआ है, बाकी सब छोड़ दो, बाकी सब भले ही लॉस हो गया, पर इसमें सबसे ज्यादा पैसा डला हुआ है, तो आप उस पर फोकस करोगे। समझ में आया क्या? बहुत अच्छे से। This is implementation control. बढ़े आगे। Next is strategic surveillance. Strategic surveillance का मतलब क्या है? आप जनरली बस ऊपर से, लाइक अ सीसीटीवी कैमरा, आप ऊपर ऊपर से नजर रख रहे हो, दैट इज स्ट्रैटेजिक सर्वेलेंस। आ रही बात समझ में? यस। स्ट्रैटेजिक सर्वेलेंस क्या होता है? आप बहुत ही जनरल मॉनिटरिंग कर रहे हो, क्लियर है? आप स्पेसिफिकली किसी चीज पर मॉनिटरिंग नहीं कर रहे हो। मैंने एग्जाम्पल दिया तो मैं वापस दे रही हूँ, ये सीसीटीवी कैमरा है, ये जनरली सारी चीजें रिकॉर्ड करेगा कि आप लोग इधर पढ़ रहे हो, नहीं पढ़ रहे हो, बात कर रहे हो, नहीं कर रहे हो, एटसेट्रा। लेकिन अगर आप बुक की तरफ देख रहे हो, बुक में कुछ ऐसा एक्ट कर रहे हो कि आप लिख रहे हो, बुक में क्या लिख रहे हो उतना बारीकी से नहीं दिखेगा। दैट इज सर्वेलेंस कंट्रोल, कि बहुत ज्यादा स्पेसिफिकली आप चीजों को कंट्रोल नहीं कर सकते, आप जनरली ओवरऑल एक जनरल कंट्रोल रख सकते हो by surveillance control. Monitoring broad range of events inside and outside the organisation, सब पर ऊपर ऊपर से नजर रखना, क्लियर है? इनसाइड एज वेल एज। आखिरी स्पेशल अलर्ट। स्पेशल अलर्ट मतलब ऐसा कोई मेजर उथल पुथल हो जाए, ठीक है, कि मतलब कंपनी बंद होने पर आ जाए, तो फिर आपको स्पेशल अलर्ट कंट्रोल करना पड़ता है। तो स्पेशल अलर्ट कंट्रोल पे आपका फिर पूरा का पूरा का पूरा फोकस फिर उस पर चला जाता है। जैसे कोई मेजर टेक्नोलॉजी इन्वेंशन हो गया, रीजनल डिस्टर्बेंसेस हो गए, वॉर हो गया, बॉम्ब ब्लास्ट हो गया, क्या करोगे? Special alert. समझ में आया सबको? यस, ठीक है, हाँ बोलो। माइलस्टोन रिव्यू में आप बस अपनी प्रॉब्लम में जो क्रिटिकल फैक्टर है जिसमें आपने बहुत ज़्यादा पैसा डाल रखा है, आप उस पर उसको फोकस बना देते हो। So there is a thing called, there is a process या अप्रोच बोल सकते हैं called management by exception. Management by exception क्या होता है? जिसमें हम सिर्फ क्रिटिकल चीज़ों पर फोकस करते हैं, that is milestone review, right? And special alert मतलब ऐसा कुछ हो गया है जो कंपनी को लार्जली इंपैक्ट करेगा कि हमें कोई बहुत बड़ा डिसीजन लेना पड़ेगा, that is what special alert control. समझ में आया सबको? तो प्रीमाइस कंट्रोल क्या होता है? अजम्पशन थे वो फेल हो गए, तीन चीजें करोगे, आइडेंटिफाई करोगे की premises, people who are connected to it information के लिए, एंड ट्रिगर पॉइंट्स, ठीक है, प्रीमाइस कंट्रोल। दूसरा एनवायरनमेंट कैसा है? स्टेबल है, स्टेबल स्टेबल है, ठीक है, अपने प्रीमाइसेस भी लॉन्ग टाइम के लिए वैलिड चल रहे हैं, तो कौन सा यूज करोगे?
मोमेंटम कंट्रोल। अब मोमेंटम कंट्रोल के लिए आप क्या करोगे? सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर्स बनाओगे, अंडरलाइंग सक्सेस फैक्टर्स देखोगे और जेनरिक स्ट्रेटजी को कॉपी कर लोगे। क्लियर है? लीप कंट्रोल मतलब एनवायरनमेंट कैसा है? अनस्टेबल, डिस्टर्बिंग। तो सबसे पहले क्या करोगे? स्ट्रेटेजिक इश्यू मैनेजमेंट, इश्यूज निकालो क्या है, ठीक है, इश्यूज को मॉनिटर करो, ठीक है। उसके बाद फाइल एनालिसिस, इसमें आप क्या करोगे? हमारे अंदर की सिनर्जीज इकट्ठी करोगे और उससे हमारी प्रॉब्लम को फेस करोगे, और आखिरी में सिस्टम मॉडलिंग कर लो, ठीक है। उसके बाद इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल कब? जब हमारे कुछ इवेंट्स अनफोल्ड होके आए जिसके बारे में हमने सोचा ही नहीं था, तो फिर ऐसे केस में क्या करोगे? पहले तो बड़े से प्रॉब्लम को छोटे-छोटे थ्रस्ट में डिवाइड करोगे और फिर उसके बाद थ्रस्ट में डिवाइड हो गए, अब जो क्रिटिकल चीजें हैं सिर्फ उस पर फोकस करोगे on the base of time and cost. Clear है? सर्वेलेंस में ब्रॉड रेंज ऑफ एक्टिविटीज पे जनरल कंट्रोल रखते हो, स्पेसिफिक कंट्रोल नहीं रखते हो, but it is done on inside as well as outside the organisation. आखिरी में स्पेशल अलर्ट, कोई मेजर बड़ा चेंज हो जाए, इसके कारण कंपनी डूबने पर आ जाए, तो स्पेशल अलर्ट कंट्रोल करते हैं, like technology change, war, regional disturbance, bomb blast, ठीक है, गवर्नमेंट ने लाइसेंस रिवोक कर लिया, मतलब आपकी प्रोडक्ट को बैन कर दिया, प्रोहिबिट कर दिया, स्पेशल अलर्ट कंट्रोल। समझ में आया? यस। ऑनलाइन लाइव वाली जनता, वर्षा क्लियर है? अच्छा गाइज, एक चीज ऑनलाइन लाइव वालों को भी और आप लोगों को भी बोल रही हूँ, सिंस हमारे पास एक लिमिटेड समय है, कोई भी आ, अगर आपको टॉपिक में कोई भी परेशानी आती है तो आप एक बार लेक्चर में जाकर उसको वापस देख लेना, फिर भी प्रॉब्लम आता है तो फिर आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है, right. Although I try to solve most of your doubts, but अगर फिर भी प्रॉब्लम आता है, कोई ऐसा टॉपिक जो आपने कभी जिंदगी में पढ़ा ही नहीं है उसमें प्रॉब्लम आ रहा है, तो ऑफकोर्स revision से इतना फास्ट फास्ट तो नहीं समझ में आएगा, so it will be better that you go through the lecture that part again. And online live वाली जनता, अगर आपके लिए पॉसिबल हो please put time stamps in the comment section, आप आपका और जिंदगी में लोगों का भला जरूर करोगे। यस, टाइम स्टैम्प समझते हो ना? यस, बैलेंस स्कोर कार्ड पे आएंगे। हाँ, balance score card, what is balance score card? Balance score card is a wider version of control. Control, control में क्या करते हैं हम? Standard performance, actual performance, deviation, corrective measure. Balance score card में भी ये करते हैं, पर इसमें चार बड़े पर्सपेक्टिव्स होते हैं। बैलेंस स्कोर कार्ड में हम हमारा financial perspective, customer perspective, business process perspective और लर्निंग एंड ग्रोथ पर्सपेक्टिव, दो, ये चारों पर्सपेक्टिव्स के साथ किसी की परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं, ठीक है। एक सिंपल एग्जांपल दूं, आपका रिपोर्ट कार्ड आपने देखा है, ठीक है, बहुत बार देखा है, लेट्स से आपको अकाउंट्स ट्वेल्थ की बात करें, ठीक है, अकाउंट्स, बिजनेस स्टडीज या जो भी आपका वो ऑर्गेनाइजेशन जो भी था वो, ठीक है, ये उसके बाद आपका इकोनॉमिक्स, मैथ्स, ये सब में जो आपको इंडिविजुअल मार्क्स आ रहे हैं हंड्रेड में से, ये सब क्या है गाइस, आवाज नहीं करना, हंड्रेड में से जो भी आपको मार्क्स आ रहे हैं ये सब क्या है, स्ट्रेटेजिक कंट्रोल, इंडिविजुअल है, छोटी छोटी परफॉर्मेंस का वैल्यूएशन। लेकिन ये प्लस आपका बिहेवियर कैसा था, plus how good you were as a student, plus आपका इंटरनल इवैल्यूएशन कैसा था, प्लस आपने प्रेजेंटेशन कैसा दिया, प्लस आपका वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिलता है ना एक कैरेक्टर सर्टिफिकेट, प्लस आपके अटेंडेंस कैसा था, ये सब का जो इवैल्यूएशन है बैलेंस स्कोर कार्ड हो गया, जिसमें आपने एक छोटी सी चीज नहीं, सारा सारे फैक्टर्स कवर कर लिए, बैलेंस स्कोर कार्ड। मैथ्स में कितने आए तो सौ में से तीस आए, ठीक है, बुरा मानने की जरूरत नहीं है, थर्टी फाइव है, हमारे टाइम में फोर्टी होता था, ठीक है, हाँ, बस एकदम ऐसा है कि यहाँ कुआँ है और मैं एकदम बिल्कुल कॉर्नर पे खड़ी हूँ, ये गलत बातें नहीं करनी मेरे साथ, ठीक है। चलो सुनो, अरे गाइज सुनो, सो uh, क्या बात कर रही थी मैं, हाँ, so the point is control is basically जब हम इंडिविजुअल परफॉर्मेंस का इवैल्यूएशन करते हैं, standard performance, actual performance, deviation, but balance score card is overall, it's a management technique. ये पूरी मैनेजमेंट की टेक्निक है जिसमें मैनेजमेंट क्या करता है, पूरी ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस को मेजर करता है फ्रॉम फोर डिफरेंट पर्सपेक्टिव। समझ में आया कि सबको? यस, ठीक है। अब देखो, ये एक ऐसा टूल होता है जिससे कम्युनिकेशन फीडबैक इंप्रूव होता है बिटवीन एम्प्लॉय और मैनेजमेंट। किसमें इंप्रूव होता है? एम्प्लॉय और मैनेजमेंट के बीच का कम्युनिकेशन इंप्रूव होता है, फीडबैक प्रोसेस अच्छा है। It's a management tool. Control, strategic control जो होता है वो एक स्ट्रेटेजिक लीडर का टूल होता है, एक लीडर यूज करता है, पूरा मैनेजमेंट यूज नहीं करता। क्या? कंट्रोल। लेकिन बैलेंस स्कोर कार्ड एक ओवरऑल मैनेजमेंट का टूल है to check the overall organisational progress. समझ में आया सबको? यस, ठीक है। So it was developed not only to evaluate financial performance but also customer, business process and other things. देखो, आपको बैलेंस स्कोर कार्ड में सिर्फ क्या पढ़ना है, फोर पर्सपेक्टिव्स।
सबसे पहला पर्सपेक्टिव है फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव। आप देखो आपने जितना पैसा, मनी, रोकड़ा डाला उससे आपको आरओआई कितना मिला, that is a financial perspective. ये नया कॉन्सेप्ट है, ये सब चीजें पहले नहीं सोचते थे लोग। पहले लोग बस सोचते थे प्रॉफिट कितना है, प्रॉफिट कितना है। अरे भाई प्रॉफिट में तुमने दूसरी कॉस्ट देखी, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट देखी, संक कॉस्ट देखी, नहीं देखी। आप देखो आपने इतना पैसा डाला, आपको ओवरऑल रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना मिला। समझ में आया सबको? तो financial perspective is checking ROI of the amount invested, पहला क्लियर है। दूसरा कस्टमर पर्सपेक्टिव, इसमें आप देखते हो कितना आपका कस्टमर सेटिस्फाइड है, ठीक है, you check the satisfaction level of the customer. तीसरा बिजनेस प्रोसेस पर्सपेक्टिव, इसमें आप देखते हो कितना कॉस्ट लगा रहे हो, आप कितनी क्वालिटी मेंटेन कर पा रहे हो आपकी बिजनेस प्रोसेस से, ठीक है। How are you running, how are you running the business, जिससे आपका कॉस्ट और क्वालिटी मेंटेन्ड है। बहुत ज्यादा कॉस्ट भी नहीं लग रहा है पर बहुत लो क्वालिटी भी नहीं है। बहुत बार कॉस्ट कम करने के चक्कर में ऑफकोर्स क्या गिरती है, क्वालिटी। आ रही क्या बात समझ में? सो ये हो गया business process perspective. And last में लर्निंग एंड ग्रोथ पर्सपेक्टिव, जिसमें आप एम्प्लॉय रिटेंशन और एम्प्लॉय डेवलपमेंट पे आते हो। तो लर्निंग एंड ग्रोथ में एम्प्लॉय पे आ गए, बिजनेस प्रोसेस में हम हमारी cost quality of the product पर आ गए, कस्टमर पर्सपेक्टिव में हम कस्टमर सेटिस्फैक्शन पर आ गए और फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव में हमने भी इन्वेस्टमेंट पर रिटर्न कमा लिया। तो चारों ही चीजें कवर हो गई ना, ठीक है। रिटर्न भी आ गया फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव, एम्प्लॉय भी रिटेन्ड है learning and growth perspective, cost quality पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, कॉस्ट भी बहुत ज्यादा नहीं, क्वालिटी भी बहुत कम नहीं है, बिजनेस प्रोसेस पर्सपेक्टिव, और कस्टमर भी सेटिस्फाइड है, कस्टमर पर्सपेक्टिव। चारों चीजें अगर सही है, अप टू द मार्क है, तो आपका बैलेंस स्कोर कार्ड बढ़िया। समझ में आया क्या सबको? यस, ठीक है। बैलेंस स्कोर कार्ड में, ठीक है, जब ये चार पर्सपेक्टिव जब हम बनाते हैं या चेक करते हैं तो हमें चार चीजें देखनी है कि हमारी particular balance score card, uh, score card का ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है। हमारा ऑब्जेक्टिव प्रॉफिटेबिलिटी है या मार्केट शेयर है, पहला, ठीक है। दूसरा देखो, मार्केट शेयर के लिए आपको हो सकता है प्रॉफिट पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़े, how will you attract new customers, ठीक है, राइट। तो हो सकता है आपको किस पे कॉम्प्रोमाइज करना पड़े, प्रॉफिटेबिलिटी पे। तो मार्केट शेयर है, profitability, you have to check your objective. Second, objective के बेसिस पर आप देखोगे आप मेजर्स क्या अडॉप्ट करोगे टू अचीव दैट ऑब्जेक्टिव। तीसरा, इसके बेसिस पर आप अपने टारगेट सेट करोगे चारों पर्सपेक्टिव के, ठीक है, कि हमारे टारगेट्स क्या होंगे चारों पर्सपेक्टिव के अलग अलग, and then accordingly you will finally take initiatives to accomplish those objectives. तो पहले हमने ऑब्जेक्टिव सेट किया, प्रॉफिट या मार्केट शेयर, उसके बाद हमने उसके लिए मेजर्स लिए कुछ कुछ, उसके बाद हमने टारगेट सेट किए कि इवेंचुअली ये टारगेट है हमारा और उसको अचीव करने के लिए इनिशिएटिव लिया। तो objective, measure, target, initiative, O M T I, objective, measure, target, initiative. समझ में आया सबको?
अब ये हमारा why is this a tool for Strategic Management? देखो प्रॉब्लम ये है कि कभी-कभी कंपनीज अपने ऑब्जेक्टिव को ही नहीं समझ पाती और उसको फॉलो नहीं कर पाती है, ये प्रॉब्लम है। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है that you break down your objective, पूरे बड़े से ऑब्जेक्टिव को छोटे-छोटे, बात वही है बार-बार, बड़े से ऑब्जेक्टिव को आपने छोटी-छोटी पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, एम्प्लॉयज को समझाया, उनको टारगेट सेट करके दिए एंड इनिशिएटिव लिया। That's how balance scorecard is a tool for strategic management. बड़ी सी प्रॉब्लम को क्या किया, छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स में डिव-, छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट, बड़े से ऑब्जेक्टिव को छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव्स में डिवाइड किया। Then you make them understood about the problem and then eventually उन्होंने इनिशिएटिव लेके काम करना शुरू कर दिया। समझ में आया सबको? यस, बढ़े आगे। Why do we need balance scorecard? Focus, सबसे पहला फोकस, परफॉर्मेंस इंप्रूव होती है, जो मैं मार्क कर रही हूँ मार्क करते चलो। फोकस, ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस, वर्कफोर्स जो है वो सब लोग एक ही काम के लिए अलाइंड हो रहे हैं, ठीक है, because now they are working for one common goal, ठीक है। उसके बाद आप टारगेट कर सकते हो कि फ्यूचर परफॉर्मेंस के लिए हमें किस चीज को टारगेट करना है। You can target that these are the main things जिसके कारण हम आगे बढ़ सकते हैं। जैसे मैंने आपको ईबीसीएल में बोला, टारगेट करो कि क्या स्ट्रेंथ है, वही चीज हम इसमें कर रहे हैं। उसके बाद कम्युनिकेशन इंप्रूव करने में मदद करता है and it helps us in prioritise our projects, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कम इंपॉर्टेंट है। तो फोकस, परफॉर्मेंस इंप्रूव करेगा, वर्कफोर्स को अलाइन करेगा, फ्यूचर परफॉर्मेंस के लिए की ड्राइवर्स को टारगेट करने में मदद करेगा, कम्युनिकेशन इंप्रूव करेगा and it will help us to prioritise our projects. समझ में आया क्या सबको? यस। इसमें कोई डाउट, समस्या, आपत्ति? यस, बताइए। धर्मी, क्लियर? Uh, अरे thank you so much, very nice, very nice. Ma'am आप दिन भर पढ़ाते हो क्या? नहीं यार, नहीं। चलो, दिन में कितने घंटे? डिपेंड्स, मतलब डिपेंड्स। अभी जैसे आप लोगों का मैराथन हो जाएगा फिर आई थिंक तीन चार घंटे, चार घंटे। अभी मैराथन में तो सुबह दस बजे से। अच्छा, when did I start teaching? It's been seven, seven years, सात साल हो गए। अर्ली एज, तुम भी कर लो अर्ली एज में कंप्लीट CS. हाँ, जल्दी कंप्लीट करोगे तो ट्रायल एंड एरर का स्कोप रहेगा, है ना?
क्या बोले?
मैं, मैं, मैं उसको जानती हूँ, इट्स बीन टू बैचेस। क्या अन, क्या क्या बाहर जाऊं?
बोलिए।
हाँ क्वेश्चन क्या है? मैं रिश्तेदार लगती हूँ ऐसा?
जबरदस्ती के रिश्ते बढ़ा रहे हैं।
मैं कौन सी एज में CS बनी? मैं बनी थी, so I cleared, uh, my professional at twenty and half, ऐसा
क्या हो रहा है?
एकदम गलत है पहली बात तो। और दूसरा, uh, फिर आर्टिकलशिप करते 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 हो गया था छः आठ महीने, फिर डिग्री मिली, फिर, uh, तुम लोग ये क्या एल आर एल आर खेल रहे हो मेरे साथ? <laughs> हाँ बताओ कितनी उम्र होगी मैम की, बताओ ना। एकदम गलत है, एकदम गलत है। मैम आपका ये लास्ट बैच क्यों है? अभी तो दो attempt और है ओल्ड attempt के, तो मतलब मैं शायद ही ले पाऊंगी अब और, ठीक है। और, अ, चलो अब थोड़ा ना ले पाऊंगी मैं इसे, मतलब ले पाऊंगी एज इन अब पॉसिबल नहीं होगा लेना, but marathons and, uh, these, uh, things would be available, तो हमेशा ही रहेगा वो। और अब अमेंडमेंट भी नहीं आएंगे तो कोई स्ट्रेस भी नहीं है, ठीक है। और, uh, चलो यार क्वेश्चंस कर लें, यूनिट 15 के क्वेश्चंस कर लेते हैं एंड, uh, यूनिट 16 गाइस लड़के बैठ जा, यूनिट 16 उसके क्वेश्चंस और केस स्टडीज कल करेंगे, ठीक है। अभी यूनिट 15 के क्वेश्चंस करते हैं and then we'll wind up for today, okay. ए तुम लोग क्या कर रहे हो रे पगलो, ऑनलाइन लाइव? हाँ तुम पढ़ लो पढ़ लो। Dash is a process through which a strategy is put into action. क्या भाई?
दो मिनट।
तुम पागल हो क्या? समझा समझा। लड़की रिद्धि कोनी मार देना मैंने इसको अभी। हाँ मार दो मार दो। चलो चलो। सर्विस यूपी, क्या तुम लोगों ने, क्या हो गया? अच्छा, क्या तुम लोगों ने मेरे सुनना बंद कर दिया है अब? अब तुम लोगों को मुझसे कोई रिश्ता नाता नहीं रहा, तो पढ़ो। बेशर्मो, शर्म नहीं आ रही है? स्ट्रेस नहीं तुम लोगों को? मैं दूं अभी स्ट्रेस? अठारह दिन में एग्जाम है। Dash is a process through which a strategy is put into action. Implementation. The major task of dash strategy is to create a fit between goals and other activities. Implementation में हम क्या करते हैं? Goals और strategy के बीच में एक fit create करते हैं। Strategy dash has backward linkage with implementation.
Implementation.
Implementation has backward linkage with implementation. Formulation. अरे बचा ही क्या इसमें लिंकेज में? फॉर्मुलेशन ना। समझ में आया? अथर्व बिगड़ गया लड़का। Linkage is between formulation and implementation. Which one is not a supporting factor of strategic implementation? Action planning, half year business plan, annual business plan, organizational structure. Half year business plan, क्योंकि ये तो कुछ होता ही नहीं है, है ना? बढ़े आगे। नेहा, नेहा नहीं, Riddhi. Which one, which one is not an issue in strategic implementation? Organizational policy. Project पढ़ा है, प्रोसीजरल पढ़ा है, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर पढ़ा है। याद आ रहा है क्या सबको? Strategy dash also requires executing the strategy based on rules, regulation, procedure formulated by government. जो पॉलिसी फॉर्मुलेट, जो गवर्नमेंट ने रूल्स बनाए हैं उसका भी आपको ध्यान रखना है किसमें? इंप्लीमेंटेशन में। ठीक है, यस। यहां पर क्यों बोला है इंप्लीमेंटेशन? क्योंकि आपको बोला जा रहा है जब आप अपनी स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट करो ना, एग्जीक्यूट मतलब इंप्लीमेंट करो ना, उस समय आप ध्यान दो कि गवर्नमेंट के रूल्स रेगुलेशंस भी फॉलो करने चाहिए। तो ये हमें कब ध्यान देना है? इंप्लीमेंटेशन में। बढ़े आगे।
Dash is the key factor for developing, maintaining right culture and climate in the organization. Right culture कौन मेंटेन करता है? लीडरशिप। ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कैसे कल्चर बनाएगा? कल्चर तो ऑप्शन में ही नहीं है ना। Which one of the following is not in 7S model? Supervision. Dash is the basic framework to designate responsibilities and functions. किसमें हम responsibilities बांटते हैं? किसमें बांटते हैं भाई? Structure. Dash means organization and individual capabilities. Individual capability किसमें होती है? Skills में। Dash is an ability or proficiency to per-, per-, perform a particular task. Strategy कहाँ से ability to perform? Skill है, skill है, skill, skill है, skill, skill, skill. ठीक करो उसको, skill है। Dash stands for pattern of behavior and managerial style of top management. बताया था मैंने अभी. Style. Dash are the targets for effective utilization of resource and organization so as to achieve set objective. ऐसे कौन से टारगेट्स होते हैं जिससे हम इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज कर सकते हैं? Resource mobilisation. रिसोर्स मोबिलाइजेशन ऐसे टारगेट्स होते हैं जिससे हम रिसोर्सेज को इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं। समझ में आ रहा है? क्वेश्चंस बन रहे हैं सब लोगों से? An organization capacity to mobilize resources has direct relationship with the strategy. Inverse relationship. देखो समझो, एक और ऑर्गेनाइजेशन, मेरे को पता है, मैं जानती हूँ, organization capacity to mobilize resources has inverse relationship with the strategy. एक ऑर्गेनाइजेशन जो है अगर वो बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज इजीली अरेंज कर सकती है, ठीक है, सो उसके लिए ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम होता है रिसोर्स मोबिलाइजेशन का। समझ में आ रही बात? और अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है जो अपनी स्ट्रैटेजी के लिए लिमिटेड रिसोर्सेज अरेंज करके उसके लिए उसको एक प्लान तरीके से रिसोर्स को मोबिलाइज करती है तो उसके लिए ज़्यादा आसान रहता है। तो बिगर द ऑर्गेनाइजेशन, देखो देखो देखो, organisations capacity to mobilise resources. अपन एग्जाम्पल लेते हैं रिलायंस का। क्या रिलायंस अच्छे से रिसोर्सेज अरेंज कर सकता है? यस। अब अगर रिलायंस अच्छे से रिसोर्सेज को मोबिलाइज करेगा, अरेंज करेगा, तो पावर प्ले का पास्ट कमिटमेंट, ज्यादा ना रिसोर्स एलोकेशन के तीन problems, power play, commitments of the past, ये सारी प्रॉब्लम्स आएगी, तो उसके कारण रिलेशन, अ, स्ट्रैटेजी में और ज्यादा बड़ी प्रॉब्लम्स होंगी। समझ में आ रही है बात? अगर छोटी ऑर्गेनाइजेशन होगी, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन होगी, लेट्स से दवे काका, उनका कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, उनके लिए स्ट्रैटेजी में रिसोर्स एलोकेशन करना ज्यादा आसान है। समझ में आ रहा है सबको? वापस एक बार बता रही हूं मैं, मैं रिसोर्स एलोकेशन वाली जो प्रॉब्लम होती है, हमने पढ़े हैं power play, commitments of the past, ठीक है, ये वाली जो प्रॉब्लम्स है ये सिर्फ बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में आती है, जिसके कारण रिसोर्स एलोकेशन प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो इवेंचुअली उल्टा हो रहा है, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन रिसोर्स एलोकेशन और मुश्किल हो गया, तो रिलेशनशिप कैसा हो गया? इनवर्स। समझ में आया सबको? हाँ। In dash structure activities are grouped on the base of functions. इसमें अगर फंक्शनल होगा तो आप क्या मार्क करोगे? फंक्शनल। अभी इसमें दो ऑप्शन सेम है, डिविजनल डिविजनल। फंक्शनल होगा तो फंक्शनल मार्क करेंगे। समझ में आया ना सबको? Activities are group together on the on the base of type of products और मार्केट टेरिटरीज। बताओ, टाइप ऑफ प्रोडक्ट और मार्केट टेरिटरीज। डिविजनल, डिविजनल के थ्री टाइप्स पढ़े थे हमने, product divisionalisation, territory divisionalisation and SBU. याद आ रहा है सबको? ऐसा कोई स्ट्रक्चर जिसमें प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट दोनों स्ट्रेटेजिक है, मैट्रिक्स। समझ में आया ना सबको? प्रोजेक्ट और प्रोडक्ट दोनों स्ट्रेटजी हो गए। Which one of the following, Riddhi, is not an advantage of matrix organization structure? Matrix का कौन सा एडवांटेज नहीं है? कॉन्फ्लिक्ट कंफ्यूजन वैसे भी किसी का एडवांटेज नहीं हो सकता, तो उसमें याद करने वाला है ही नहीं, इसमें तो दिमाग लगाना है। आ रही क्या? बाकी सब तो एडवांटेज ही है, है ना? Which one of the following is not an element of strategic leadership? It deals with vision and mission. Vision mission के साथ डील करता है. Does not motivate people, external then internal transformation. B, does not motivate people. ये उसका, uh, फैक्टर नहीं है. Which one is not a role of strategic control? Planning system, measurement of organizational progress, feedback, linking performance. Ma'am पर हमने प्लानिंग सिस्टम तो पढ़ा था. Planning system is role of organization in strategic control.
ऑर्गेनाइजेशन का कंट्रोल में क्या रोल है, ऑर्गेनाइजेशन कंट्रोल को कैसे सपोर्ट कर रहा है, उसमें हमने information system, planning system, appraisal system, development system, ये सारे पढ़े थे, मोटिवेशनल सिस्टम ये पढ़े थे। सवाल है स्ट्रैटेजिक कंट्रोल की कौन से रोल है, तो स्ट्रैटेजिक के तीन ही है, measurement of progress, organisation progress, linking performance and reward, feedback for future actions. Role of organisation system in control क्या होंगे? Information, development, motivation, all of the. और कौन कौन से इसमें? प्लानिंग और अप्रेजल। याद आ रहा है क्या अभी सबको? Which of these is an is an action stage that requires, हाँ, which of these is an action stage that requires implementation of change strategy? Institutionalization. ऐसा कोई एक्शन, एक्शन मतलब एक्टिवेशन हमें करना है जिससे हम चेंज स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करना शुरू कर सकते हैं। तो उसके पहले हम एक्टिवेशन करते हैं ना, और एक्टिवेशन में सबसे पहले हम क्या करते हैं? इंस्टीट्यूशनलाइज। इंस्टीट्यूशनलाइज में हम दो चीजें करते हैं, पहला स्ट्रेटजी, ऐसे चौपेट पड़ेगी ना अभी, कम्युनिकेशन, फिर स्ट्रेटजी एक्सेप्टेंस। याद आ रहा है सबको? गुस्सा मत दिलाओ, गुस्सा आ जाएगा अभी। Which of these is not a type of strategic control? Premise, strategic, special alert, processing. Processing control. Which of these deal with impact of formulation on implementation? वापस पढ़ो, वापस पढ़ो, वापस पढ़ो।
ये बैक में
फॉर्मुलेशन किसका इंपैक्ट बोल रहे हैं? Impact of formulation on implementation. तो डोमिनेटिंग क्या हुआ? फॉरवर्ड फॉर्मुलेशन। तो फॉर्मुलेशन मतलब फॉरवर्ड। एफ फॉर फॉर्मुलेशन, उसको गुस्सा आ गया। एफ फॉर, उसने बैकवर्ड बोला था, को नहीं मार दो, ठीक है। F for forward, F for formulation. समझ में आया है सबको सौरभ? उसके बाद UP. Now, which is based on certain assumption about complex and turbulent environment. Complex turbulent environment किसमें होता है कंट्रोल?
लीप कंट्रोल में होता है वैसे तो, लेकिन वो सवाल क्या पूछ रहे हैं अजम्पशंस के बारे में। समझ में आया सबको? यस। वैसे तो गाइस ध्यान से सुनना, वैसे तो कॉम्प्लेक्स टर्बुलेंट एनवायरनमेंट में हम क्या यूज करते हैं? लीप कंट्रोल। पर वो पूछ रहे हैं अबाउट सर्टन अजम्पशंस, तो हम क्या बोलेंगे? Premise. Which helps the manager to determine whether the overall strategy <coughs> is progressing as desired या फिर need for readjustment. Special alert control. Special alert ही एक ऐसा होता है जिसमें हम एक्चुअली स्ट्रैटेजी को पूरा बदलने जाते हैं क्योंकि कुछ बहुत चेंज हो गया है। समझ में आया सबको? Which of this has impact of implementation on formulation? Backward linkage. समझ में आया ना अभी सबको? Impact of implementation on formulation. The dominating क्या है? इंप्लीमेंटेशन। इंप्लीमेंटेशन के बेसिस पर हम पीछे जा रहे हैं, बैकवर्ड। इसमें एक्चुअली कुछ कुछ यूनिट 16 के क्वेश्चंस हैं। Hmm. Which of these involves general monitoring of various sources to uncover unanticipated information? बताओ, जनरल मॉनिटरिंग हम किसमें करते हैं? सर्वेलेंस। सर्वेलेंस में करते हैं ना। It is essential that dash managers be involved in as much as possible in the strategy formulation. कौन से मैनेजर्स को ज्यादा से ज्यादा फॉर्मुलेशन में होना चाहिए? इंप्लीमेंटेशन के मैनेजर्स को फॉर्मुलेशन में होना चाहिए। फॉर्मुलेशन के तो होते ही है ना, किसके होने चाहिए? इंप्लीमेंटेशन के मैनेजर्स को फॉर्मुलेशन में होना चाहिए। हाँ, यस सर, ऑफ कोर्स। कुछ कुछ क्वेश्चंस एक्चुअली इसमें रिपीट हो रहे हैं। हाँ, dash is directed towards guys assessing the need for overall strategy in light of unfolding events. Unfolding events, implementation control. Events unfold हो गए, हमने नहीं सोचा था। माइलस्टोन रिव्यू याद आ रहा है सबको?
डन। अच्छा, अब कल हम लोग मिलेंगे पाँच बजे, ठीक है? क्यों, क्या ये बोलते ना ट्रू रिद्धि? अरे अरे सुन तो लो रे, ए सुन लो, पाँच बजे मिलेंगे, फाइव पी एम, फाइव थर्टी। एक सेकेंड, मैंने आपसे पूछा ही नहीं, आप लोग क्यों बता रहे हो? मैंने पूछा सुबह, मैं फ्री बैठी हूँ सुबह, चुप रहो, सुनो, अरे चुप रहो यार। पाँच बजे मिलेंगे कल शाम में, और कल हम एसएम को अलविदा बोलेंगे मेरी तरफ से। कल हम लोग अमेंडमेंट्स, जो भी छोटे मोटे अमेंडमेंट्स बाकी है, केस स्टडीज, और आ, कल हम लोग यूनिट सिक्सटीन कंप्लीट करेंगे, ठीक है? यस, दो ढाई घंटे में हमारा हो जाएगा। ऑल राइट, देखते हैं, प्लान करते हैं, ठीक है। ऑल्सो आप लोगों को कुछ भी डाउट हो तो आप लोग मुझे कांटेक्ट कर सकते हो नंबर पे, एंड या फिर आप मुझे मैसेज कर सकते हो वेरेवर, इंस्टाग्राम या कहीं पर भी, ठीक है। ओके, ऑनलाइन लाइव वाली जनता, थैंक यू सो मच। सर्वेश, इनको बोलना ना आने के लिए, चाबी लेने आ जाओ, चाबी लेना।
मैम
ऑनलाइन लाइव वाली जनता, यस <laughs>
ये देखो मैम आपको माँ बोल रहे हैं। आराध्या अनिल जाधव।
डन,
विजय डुमके डुमके डुमकेवाड़ा।
तुम केवाड़ा।
नहीं उठा रहा है वो। विजय भाई नहीं उठा रहे फोन, सो रहे हो।
चलो ठीक है, मैं किसी और को फोन करती हूँ।
देखो ये
आई शपथ आईफोन।
मैडम ने दिया मैम कडे नाही।
इस बार एफ एम एस एम में एग्जाम्पशन पक्का है। अरे मचा दो, मैं कह रही हूँ मचा दो।
बोल मैडम का पी है।
गाना पकड़ लो।
रिप्लाई कर दिया करो। मैं यार पूरी को ए, मैं करती हूँ यार रिप्लाई, ऐसा मत कर यार रेखा।
हेलो अरे गौतम भाई किधर है?
चलो डन
बरं ऐक ना, लॉक लावले ना इकडं।
इस बार, चलो डन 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 डन। चलो वाइंड अप करेंगे, वाइंड अप वाइंड अप।
वाइंड अप।
इसका लॉन्ग रेंज बोला था आंसर का, इसका शॉर्ट रेंज क्या
हम्म,
इसका आंसर लॉन्ग रेंज बोला था।
एक सेकेंड, इसको कर दूं मैं।